Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से सेशन में। हम कर रहे हैं one shot revisionary series of income tax और आज इसका थर्ड सेशन है। The topics that we gonna cover today are income from other sources, clubbing of income, set off and carry forward and deductions from gross total income. तो बहुत ही बढ़िया बढ़िया चैप्टर्स हम लोग यहाँ पर आज कवर करने वाले हैं। अगर आप लोगों को इसके नोट्स चाहिए, ऑफ कोर्स चाहिए होंगे, तो फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहां से नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो। ये हम लोगों का आगे का रिविजनरी शेड्यूल है, इसको आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हो, जिससे अगर आप लोगों को आगे की कुछ प्लानिंग करनी हो कि पहले से रिवाइज वगैरह करके आना हो तो आप लोग उसके हिसाब से अपना शेड्यूल बना सकते हो। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट आपके जूनियर्स के लिए। अगर आप किसी जूनियर को जानते हो जो CA Foundation दिसंबर 24 की तैयारी करने वाला है, तो एकाग्रता दो दो बैचेस लेकर आ रहा है। फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से CA Foundation दिसंबर 24 के बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। अगर आप लाइव ज्वाइन करना चाहते हैं तो you'll get it at 9,999 in which you'll get access to all the educators, right? और अगर आप offline face to face Indore में करना चाहते हो तो the price is 24,999। बाकी डिटेल्स आप लोगों के सामने है। ये अगर आपके कोई भी दूर के रिश्तेदार और छोटे-छोटे भाई बहन या छोटे-छोटे दोस्त या छोटे-छोटे क्रशेस होंगे जिनको आप बताना चाहो तो आप उनके सामने बता सकते हो। ये सारी डिटेल्स आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। Let's get started.
चलिए सर शुरू किया जाए अपना मुद्दा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस का। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट यहां पर ये चैप्टर होने वाला है। वैसे तो बहुत छोटा सा चैप्टर है, लेकिन इससे रिलेटेड जो अमेंडमेंट आया है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक गाइडेंस नोट इशू किया है, वो गाइडेंस नोट, उस गाइडेंस नोट में से पक्का पक्का क्वेश्चन आने वाला है आपके एग्जाम में। तो मान के चलो आप लोग के फोर मार्क्स का क्वेश्चन, कम से कम चार नंबर का क्वेश्चन तो आपका उस गाइडेंस नोट में से आएगा जो अभी मैं आप लोगों को इस वाले सेशन में कराऊंगा। ठीक है, तो हम लोग आराम से डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे यहाँ पर। तो आ, सबसे पहले सेक्शन 56 आपका होता है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज का। ठीक है, तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में कौन कौन सी इनकम चार्जेबल होती हैं, टैक्सेबल होती हैं, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो देखो डिविडेंड इनकम, तो जो भी आपको डिविडेंड मिलता है वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होता है। कैजुअल इनकम, कैजुअल इनकम का मतलब winnings from lotteries, crossword puzzles, race horses. अब यहां पर ऑनलाइन गेमिंग भी इंक्लूड कर दिया गया है। ठीक है, पहले ऑनलाइन गेमिंग नहीं होता था, लेकिन अब ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर भी रूल्स आ गए, उसके बारे में अभी हम लोग पढ़ेंगे। तो ऑनलाइन गेमिंग से रिलेटेड भी एक अच्छा खासा अमेंडमेंट आप लोगों का यहाँ पर है। ठीक है, तो वो यहाँ पर टैक्सेबल हो जाता है। Consideration received in excess of FMV of the shares of a closely held company where such shares are issued at a premium. इसका मतलब क्या हो गया, अगर कोई एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, अगर कोई एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, उसके शेयर का फेस वैल्यू सपोज सौ रुपए है, ठीक है, और वो एक सौ दस रुपए पर शेयर को इश्यू करता है, तो सौ रुपए की फेस वैल्यू इश्यू किया एक सौ दस पर, क्या प्रीमियम पर इश्यू किया? हाँ, लेकिन अगर फेयर मार्केट वैल्यू इसकी एक सौ आठ रुपए है, अगर इसकी फेयर मार्केट वैल्यू एक सौ आठ रुपए है, तो आपने जो दो रुपए एक्स्ट्रा लिया शेयर इश्यू करने पर, ठीक है, आपने आपने प्रीमियम पर तो इश्यू किया, एक सौ दस पर आपने इश्यू किया, लेकिन आपने फेयर मार्केट वैल्यू से भी ऊपर इश्यू कर दिया, तो जितना भी आपने एक्स्ट्रा लिया उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा, वो चार्जेबल हो जाएगा under the head income from other sources.
इंटरेस्ट रिसीव्ड ऑन कॉम्पनसेशन या एनहांस्ड कॉम्पनसेशन, अगर आपका कोई कंपलसरी एक्विजिशन हो जाता है कैपिटल एसेट का, ठीक है, आपके किसी कैपिटल एसेट का कंपलसरी एक्विजिशन हो जाता है और सरकार की तरफ से आपको कॉम्पनसेशन मिलता है या फिर एनहांस्ड कॉम्पनसेशन मिलता है, और वो डिले होने की वजह से उस पर सरकार की तरफ से आपको इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है। तो ऑल्दो ये वाली चीज हम लोगों ने पिछले वाले सेशन में बात की थी जब हमने कैपिटल गेन्स का रिवीजन किया था, तब भी हम लोगों ने इसके बारे में बात की थी कि इंटरेस्ट ऑन कॉम्पनसेशन या एनहांस्ड कॉम्पनसेशन भी टैक्सेबल हो जाता है under the head income from other sources. Advance forfeited due to failure of negotiations for transfer of a capital asset, इसके बारे में भी हमने बात की थी कि अगर आप कैपिटल एसेट ट्रांसफर करने के लिए की आपकी डील चल रही है और आपको कुछ एडवांस मनी मिला, वो आपने अगर फर्स्ट अप्रैल 2014 या उसके बाद कभी भी फोरफीट किया तो वो टैक्सेबल हो जाता है under the head income from other sources. Sum of money और प्रॉपर्टी रिसीव्ड बाय एनी पर्सन, इसके बारे में तो हमारा पूरा लंबा अच्छा खासा डिस्कशन होने वाला है, बा, बात करेंगे उसके बारे में। कॉम्पनसेशन और any other payment received in connection with termination of his employment, तो एम्प्लॉयमेंट के टर्मिनेशन के, के टाइम पर अगर कुछ भी पैसा मिलता है तो वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होता है। And finally this is a very very important thing, sum received including the amount allocated by way of bonus under a life insurance policy other than a ULIP and keyman insurance policy which is not exempt under section 10(10D), ठीक है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हमारी होने वाली है आज के डिस्कशन में। हम लोग देखेंगे होता क्या है, मैं आपको बता देता हूं। तो आप लोगों को याद होगा कि अगर लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी आप लेते हो और आप उस पर प्रीमियम पे करते हो, तो जितना प्रीमियम आप उस पर पे करते हो वो तो उसका आपको डिडक्शन मिलता है under section 80C, right. Of course depending upon कि वो प्रीमियम आपका सम अश्योर्ड के 10% से ज्यादा नहीं होना चाहिए या 15% से ज्यादा नहीं होना चाहिए या 20% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, और इसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे जब हम डिडक्शंस वाला चैप्टर करेंगे, ठीक है। लेकिन यहां पर क्या बात थी, यहां पर यह बात थी कि अगर मान लो मैंने लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली और मैं उसका प्रीमियम पे कर रहा हूं, तो जितना प्रीमियम मैं पे कर रहा हूं उसका डिडक्शन मुझे मिलता था अंडर सेक्शन 80C, और मैच्योरिटी के टाइम पर जितना भी पैसा मुझे मिलता था वो कंप्लीटली एग्जेम्प्ट होता था under section 10(10D), again subject to the conditions कि मेरा जो एनुअल प्रीमियम है वो कभी भी 10% ऑफ the sum assured से ज्यादा ना रहा हो, ठीक है। लेकिन अब यहां पर इसमें एक अमेंडमेंट आया है, और अमेंडमेंट यह आया है कि अगर फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद आप कोई लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हो, बहुत ध्यान से सुनना, अगर फर्स्ट अप्रैल 2023 या उसके बाद आप कोई भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हो और आपका प्रीमियम, आपका जो एनुअल प्रीमियम है वो किसी भी साल 5 लाख से ज्यादा होता है, ठीक है। Now the restriction related to a certain percentage on the sum assured वो तो है ही, लेकिन अब एक कंडीशन और डाल दी गई है। एक कंडीशन क्या डाल दी गई है कि अगर आपने लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली और आपका जो एनुअल प्रीमियम है वो किसी भी साल अगर 5 लाख से ज्यादा हो गया, Even if it is less than 10% of the sum assured, ठीक है, मान लो, मान लो मैं एग्जांपल दे रहा हूं, मान लो आपने 60 लाख रुपीस की सम अश्योर्ड की पॉलिसी ली, ठीक है, अब 60 लाख रुपीस का 10% कितना आता है, 6 लाख रुपीस आता है। आपका एनुअल प्रीमियम है suppose 5,50,000 rupees, I hope you are with me on this, ठीक है। आपने 60 लाख रुपीस के सम अश्योर्ड की पॉलिसी ली, उसका 10% आता है 6 लाख रुपीस, आपका एनुअल प्रीमियम है 5,50,000 रुपीस। क्या 550 is less than 10% of the sum assured? Yes. तो क्या पुराने रूल्स के हिसाब से इसकी मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा 10-10D में एग्जेम्प्ट होना चाहिए था? यस। लेकिन नए रूल्स के हिसाब से अब क्योंकि ये आपका जो एनुअल प्रीमियम है वो 5,50,000 रुपीस हो चुका है, यानी 5 लाख क्रॉस कर चुका है, तो जितना भी पैसा आपको मैच्योरिटी पर मिलेगा वो 10-10D में एग्जेम्प्ट नहीं होगा, और अगर वो एग्जेम्प्ट नहीं होगा तो वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा, ठीक है। मैंने आपको एक छोटी सी जस्ट बताई, इसके बारे में हम लोग डिटेल डिस्कशन करने जा रहे हैं, ठीक है। आओ एक एक करके चीजों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले डिविडेंड इनकम के बारे में बात करते हैं। तो जो डिविडेंड इनकम होती है वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होती है। अब सेक्शन 222 डीम्ड डिविडेंड के बारे में बात करता है, जहां पर पांच चीजों के बारे में बात हुई भी है। 222 ए कहता है कि अगर कोई कंपनी अपने एसेट्स का डिस्ट्रीब्यूशन करती है तो to the extent of accumulated profits, to the extent of accumulated profits of the company, वो पैसा, वो जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो डीम्ड डिविडेंड माना जाता है, तो शेयर होल्डर के हाथ में वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होता है। सिमिलरली बी भी है, कुछ है, उसको अभी देखने की कोई जरूरत नहीं है। जो 222C है, इसके बारे में हम लोगों ने कैपिटल गेन्स के रिवीजन करते समय बात की थी कि जब भी लिक्विडेशन होता है कंपनी का, जब भी कंपनी का लिक्विडेशन होता है और कंपनी आपको कुछ पैसा देती है या आपको अपने कुछ एसेट्स देती है, तो to the extent of accumulated profits वो वाला पैसा, वो वाले एसेट्स आपके हाथ में डीम्ड डिविडेंड की तरह से टैक्सेबल होते हैं, ठीक है। ओके, उसके बाद डी, अभी ये रिडक्शन ऑफ कैपिटल वगैरह ये सब आप फाइनल में पढ़ोगे। इंपॉर्टेंट जो है आपके लिए वो है 222E। यहां पर ये बात हो रही है कि अगर कोई एक closely held company, closely held company का मतलब क्या हो गया, कोई private limited company, not a public limited company, it's only applicable to a private limited company. तो अगर कोई भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी अपने किसी शेयर होल्डर को जिसके पास उस कंपनी के 10% या उससे ज्यादा इक्विटी शेयर्स हैं, अगर कोई कंपनी अपने किसी 10% से ज्यादा होल्डिंग रखने वाले शेयर होल्डर को लोन या एडवांस देती है तो to the extent of accumulated profits of the company इस लोन या एडवांस को इस शेयर होल्डर के हाथ में डिविडेंड की तरह से ट्रीट किया जाता है, ठीक है। मान लो कंपनी डायरेक्टली इस शेयर होल्डर को नहीं देती, लेकिन किसी दूसरी कंसर्न को दे देती है जिस कंसर्न में इस शेयर होल्डर का सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है। सब्सटैंशियल इंटरेस्ट मतलब ये शेयर होल्डर इस कंसर्न में 20% या उससे ज्यादा की शेयर होल्डिंग रखता है या फिर प्रॉफिट शेयरिंग रखता है। तो अगर किसी क्लोजली हेल्ड कंपनी ने किसी एक ऐसी कंसर्न को कोई लोन या एडवांस दिया तो again to the extent of accumulated profits वो लोन या एडवांस इसी शेयर होल्डर के हाथ में डीम्ड डिविडेंड की तरह से टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। एक और चीज, अगर अगर इस शेयर होल्डर को ना देकर, इस कंसर्न को पैसा ना देकर ये किसी दूसरे पर्सन को दे देती है जिससे इसी शेयर होल्डर का बेनिफिट होता है, अगर किसी तीसरे बंदे को लोन या एडवांस दिया जिससे इसी शेयर होल्डर का बेनिफिट है, तो भी to the extent of accumulated profits इस शेयर होल्डर के हाथ में उसको डीम्ड डिविडेंड की तरह से टैक्सेबल कर दिया जाता है। ठीक है, डिविडेंड आपके हाथ में कौन से रेट से टैक्सेबल होता है? नॉर्मल रेट से टैक्सेबल होता है। क्या डिविडेंड के अगेंस्ट कोई रिडक्शन अलाउ होता है? यस। अगर आप शेयर्स में पैसा इन्वेस्ट करने के लिए कहीं से लोन ले रहे हो तो उस लोन पर जो भी आपने इंटरेस्ट पे किया उस इंटरेस्ट का डिडक्शन आपको मिल जाता है फ्रॉम द डिविडेंड इनकम, लेकिन ये मिलता है only up to 20% of the grossed up value. Now what do you mean by the grossed up value? तो जब भी कोई कंपनी आपको डिविडेंड देती है तो the company is obligated to deduct tax at source. Company को आपके डिविडेंड के ऊपर टीडीएस काटना होता है, राइट? तो टीडीएस काटने वो उसकी कुछ कंडीशंस है, वो अभी हम लोग यहाँ पर देखेंगे। ये देखो यहाँ पर कंडीशंस देखेंगे। तो अगर कंपनी आपको टीडीएस काट के दे रही है, ठीक है, अगर कंपनी आपको डिविडेंड टीडीएस काट के दे रही है, सपोज आपका सौ रुपए का डिविडेंड बनता है, कंपनी ने दस परसेंट टीडीएस काटा, आपको नब्बे रुपए मिले, तो आपको डिडक्शन कितने का मिलेगा? ट्वेंटी परसेंट ऑफ सौ रुपए। ग्रॉस अप वैल्यू करोगे, ग्रॉस वैल्यू क्या हो गई? सौ रुपए। टीडीएस कटने के बाद नेट वैल्यू क्या हो गई? नब्बे रुपए। आपको डिडक्शन कितने का मिलेगा? ट्वेंटी परसेंट ऑफ हंड्रेड रुपीज का आपको डिडक्शन मिल जाएगा। ठीक है, आओ टीडीएस इंप्लीकेशंस के बारे में बात करते हैं। तो कंपनीज अगर आपको डिविडेंड देती हैं तो कंपनीज को टीडीएस काटना होता है कब? अगर पेमेंट एक इंडिविजुअल शेयर होल्डर को दिया जा रहा है। दूसरा, दूसरी कंडीशन, ये डिविडेंड दिया जा रहा है in any mode other than cash, in any mode other than cash. और तीसरी कंडीशन है, तीसरी कंडीशन है, अ, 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 एक मिनट, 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 एक minute, TDS is not required to be deducted होना चाहिए यहां पर। ठीक है, TDS is not required to be deducted. ठीक है, ये तीन कंडीशंस अगर फुलफिल हो जाती हैं तो कंपनी को टीडीएस काटने की कोई जरूरत नहीं होती है। ठीक है, क्या payment is made to an individual share holder, cash के अलावा पेमेंट किया गया है और जो एग्रीगेट डिविडेंड है वो पांच हजार या उससे कम है। ठीक है, अगर पांच हजार या उससे कम है तो फिर टीडीएस काटने की जरूरत नहीं है। कुल मिलाकर एक बात मैं अगर बोलूं, अगर कंपनी एक शेयर होल्डर को पांच हजार से ज्यादा का डिविडेंड दे रही है तो उसको टीडीएस काटना होगा, दस परसेंट के रेट से टीडीएस कटता है। ठीक है, म्यूचुअल फंड्स, अगर हम म्यूचुअल फंड्स के बारे में बात करें तो म्यूचुअल फंड्स को भी टीडीएस तभी काटना होता है अगर वो अपने यूनिट होल्डर को पांच हजार से ज्यादा का पैसा पे करता है तो। ठीक है, तो ये तो बातें हो गई डिविडेंड को लेकर। अब आओ कुछ कैजुअल इनकम्स वगैरह को लेकर बातें करते हैं। ठीक है, तो हमारे पास एक होता है सेक्शन एक सौ पंद्रह बीबी। ठीक है, एक होता है सेक्शन एक सौ पंद्रह बीबी जो कि बात करता है winnings from lotteries, crossword puzzles, races including horse races, card games and other games, gambling, betting etcetera other than winning from any online game. क्योंकि ऑनलाइन गेम्स को लेकर ये एक नया सेक्शन यहां पर आया हुआ है एक सौ पंद्रह बीबीजे।
ठीक है, ऑनलाइन गेम्स, अगर आप ऑनलाइन गेम्स खेलते हो और वहां पर आप कुछ जीतते हो, ऑनलाइन गेम्स का मतलब क्या हो गया, जैसे ड्रीम इलेवन वगैरह, ठीक है, तो ड्रीम इलेवन में आपने ऑनलाइन गेम खेला, वहां से आपकी अर्निंग्स हुई, तो उन अर्निंग्स के ऊपर भी टैक्स लगेगा और उन अर्निंग्स को भी कैजुअल इनकम में ही रखा गया है, उन अर्निंग्स को भी कैजुअल इनकम में ही रखा गया है, क्योंकि वो भी एक तरह से बेसिकली इसी कैटेगरी में आता है, ठीक है, इसी कैटेगरी में आता है, तो वो विनिंग्स फ्रॉम ऑनलाइन गेम्स भी आपका इसी, इसी कैटेगरी में टैक्सेबल हो जाता है। ठीक है, अब टैक्स रेट्स क्या क्या है देखो, 115 बीबी में 30% ऑफ सच विनिंग्स, 30% ऑफ सच विनिंग्स, इसमें सरचार्ज भी ऐड होगा अगर एप्लीकेबल होगा, और 4% का हेल्थ एंड एजुकेशन सेस भी आपका इसमें आ जाएगा। ठीक है, सिमिलरली ऑनलाइन गेम्स में अगर आप पैसा जीतते हो तो एग्जैक्टली सेम रेट से आपका टैक्सेबल होता है, 30% ऑफ नेट विनिंग्स। अब सुनना मेरी बात, 30% of net winnings from online game. ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक गाइडेंस नोट इस पर भी दिया था कि नेट विनिंग्स किस तरह से कैलकुलेट की जाती है। ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेट विनिंग्स कैलकुलेट करने पर भी एक गाइडेंस नोट दिया था, लेकिन आईसीएआई ने उस गाइडेंस नोट को अपने स्टैट्यूटरी अपडेट में नहीं रखा है। इसका मतलब ये वाला जो गाइडेंस नोट है वो आपको मेरी बुक में मिलेगा, लेकिन आप उसको इग्नोर कर सकते हो। ठीक है, तो मेरी जो डायरेक्ट टैक्स की बुक है उसमें आपको इससे रिलेटेड एक गाइडेंस नोट मिल जाएगा कि नेट विनिंग्स किस तरह से कैलकुलेट की जाती है, वो पूरा मैंने बोल्ड में लिखा हुआ है, तो आप उसको इग्नोर कर देना। क्यों? क्योंकि वो आपके मई 24 के syllabus में है ही नहीं। ठीक है, क्योंकि आईसीएआई ने उसको अपने स्टैट्यूटरी अपडेट में नहीं डाला है, नहीं डाला है तो नहीं आएगा। ठीक है, बस सिंपली है, आपको, आपको एग्जाम में ये दे दिया रहेगा कि नेट विनिंग्स इतनी है तो उस पर टैक्स लायबिलिटी कितनी आएगी, तो आपको पता रहेगा कि 30% ऑफ द नेट विनिंग्स आएगी, प्लस सरचार्ज अगर एप्लीकेबल होगा तो, plus health and education cess, plus आपका हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। ठीक है, आओ उसके बाद हमारे पास ये भी आते हैं unexplained cash credits, investments, money, bullion, jewellery, expenditure वगैरह वगैरह। तो इस पर मैक्सिमम मार्जिनल रेट से आपका टैक्स लग जाता है। एक्चुअली मैक्सिमम मार्जिनल रेट नहीं, मैक्सिमम मार्जिनल से भी ऊपर। मतलब क्या हो गया कि अगर आपके बैंक अकाउंट में कुछ कैश डिपॉजिट हुआ है, असेसिंग ऑफिसर आपसे पूछ रहा है कि भाई साहब ये कैश कहां से आया, और आप पता ही नहीं पा रहे हो, आपको नहीं पता ये, ये कैश कहां से आया, तो इसको बोलते हैं अनएक्सप्लेन्ड कैश क्रेडिट्स। ठीक है, आपके पास कोई ज्वेलरी निकल कर आ गई, असेसिंग ऑफिसर पूछा ये ज्वेलरी तुम्ही ने खरीदी थी, तुम कह रहे हो हाँ खरीदी तो थी। असेसिंग ऑफिसर कह रहा है बिल कहाँ है, मतलब बिल तो नहीं है मेरे पास, तो अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट्स आ गए। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजों पर हाईएस्ट रेट से टैक्स लगेगा और बहुत ज्यादा रेट से टैक्स लगेगा। सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट लगेगा टैक्स, प्लस पच्चीस परसेंट और प्लस चार परसेंट, तो टोटल आपका इफेक्टिव रेट 78% आ जाता है। इन तीनों ही इनकम्स के अगेंस्ट आपको कोई डिडक्शन या कोई एक्सपेंडिचर का डिडक्शन नहीं मिलेगा। चैप्टर 6 ए के डिडक्शंस भी आप नहीं क्लेम कर सकते और अनएग्जॉस्टेड बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट का भी बेनिफिट आप इसके अंदर नहीं क्लेम कर सकते हो। सेट ऑफ ऑफ लॉसेस भी इसके अगेंस्ट परमिसिबल नहीं है। ठीक है, टीडीएस आपका यहां पर अ, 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 ये मैंने लिखा क्यों नहीं है, ठीक है, टीडीएस यहां पर आपका कट जाता है, टीडीएस आपका इसी रेट से कटता है, इस पर तो टीडीएस नहीं कटता है, इस पर तो टीडीएस नहीं कटता है, इस पर आप लोग अभी लिख सकते हो, इस पर आप लोग टीडीएस आपका 30% के रेट से यहां पर भी टीडीएस कटता है और 30% के रेट से आपका यहां पर भी टीडीएस कट जाता है, ठीक है। 30% के रेट से यहां पर भी टीडीएस कटेगा, 30% के रेट से यहां पर भी टीडीएस कटेगा। तो 30% आपको यहां पर भी मिलेगा और 30% आपको टीडीएस यहां पर भी कटेगा, ठीक है। यहां पर थ्रेशोल्ड लिमिट भी है 10,000 की, मतलब एग्रीगेट अमाउंट, अगर एग्रीगेट विनिंग्स आपकी 10,000 से ऊपर है तभी आपका 30% का टीडीएस कटेगा, अदरवाइज टीडीएस नहीं कटेगा। लेकिन ये जो ऑनलाइन गेमिंग वाला है यहाँ पर कोई थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं है, ठीक है। तो जो भी आपकी नेट विनिंग्स होंगी उस पर 30% का टीडीएस आपका कटता हुआ चलेगा, ठीक है। मैंने इसको नोट्स में सही कर दिया है, आप लोग जब नोट्स डाउनलोड करोगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको नोट्स का लिंक मिलेगा, तो नोट्स में ये सब करेक्टेड मिलेगा, ठीक है। चलो आगे आते हैं, एफएमवी, क्लोजली हेल्ड कंपनी वाली, इस पे भी मैंने, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया कि अगर कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी अपने शेयर्स को प्रीमियम पे इशू करती है, मतलब फेस वैल्यू से ऊपर इशू करती है, और वो जो ऊपर वाली वैल्यू है वो एफएमवी से भी ज्यादा है, तो the issue price minus the FMV price, issue price minus the FMV is equal to, uh, the income under section 56 to 7B, ठीक है। आओ एग्जांपल्स देखते हैं यहाँ पर। अगर फेस वैल्यू 100 है, इशू प्राइस 130 है, तो क्या प्रीमियम पर इशू हुआ है? हाँ। एफएमवी कितना है? 120, तो 130 माइनस 120, 130 माइनस 120 ये आपकी टैक्सेबल वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। 130 माइनस 120 ये आपकी टैक्सेबल वैल्यू हो जाएगी। अगर फेस वैल्यू 100 रुपीस है, इशू प्राइस 110 है, क्या प्रीमियम पर इशू हुआ है? हाँ, लेकिन एफएमवी से कम है, तो फिर कोई इनकम यहां पर टैक्सेबल नहीं होगी। अगर फेस वैल्यू 100 रुपीस है, इशू प्राइस 98 रुपीस है, क्या प्रीमियम पर इशू हुआ है? नहीं, प्रीमियम पर इशू ही नहीं हुआ है। Even though this is greater than the fair market value, लेकिन ये 56 टू 7 बी के स्कोप से ही बाहर है, क्योंकि ये शेयर प्रीमियम पर इशू नहीं हुआ है, ठीक है। हमें दो चीजें देखनी है, प्रीमियम पर इशू होना चाहिए और दूसरी चीज वो जो प्रीमियम है, वो जो भी इशू प्राइस है वो एफएमवी से भी ज्यादा होना चाहिए। यहां इशू प्राइस भले ही एफएमवी से ज्यादा है, लेकिन ये शेयर प्रीमियम पर इशू ही नहीं हुआ है, ठीक है। इधर फेस वैल्यू 100 रुपीस है, इशू प्राइस 110 रुपीस है, एफएमवी 90 रुपीस है। डेफिनेटली जो भी इसका डिफरेंस होगा वो आपका टैक्सेबल हो जाएगा। आगे चलते हैं, ये जो 10,000 और ये 40,000 है इसको इग्नोर कर दो आप लोग, ये वाली चीजें आपके नोट्स में आपको ये वाली चीज सही मिलेगी, ठीक है। आओ इधर देखो, interest received on compensation enhanced compensation, इसके बारे में भी हम लोगों ने बात की। अगर कोई भी इंटरेस्ट होगा तो वो आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, और लेकिन इस पर फ्लैट 50% का आपको रिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 57, ठीक है। एडवांस मनी फोरफीटेड, ये, ये भी आपका टैक्सेबल हो जाता है फर्स्ट अप्रैल 2014 या उसके बाद अगर आपने कोई भी एडवांस मनी लेकर फोरफीट कर लिया है तो वो आपका टैक्सेबल हो जाएगा under the head fifty, under the head income from other sources under section 56 to 9, ठीक है।
अब आओ इसके बारे में बात करते हैं। सम ऑफ मनी और property received by any person 56 to 10, जो कि हमारा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज का एक तरह से मेन सेक्शन है, ठीक है। तो अगर आपको मनी मिल रहा है पचास हजार से ज्यादा, एग्रीगेट अमाउंट अगर आपको पचास हजार से ज्यादा मिलेगा तो वो आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा under the head income from other sources. Movable property के बारे में अगर हम लोग बात करें तो अगर मूवेबल प्रॉपर्टी आपको फ्री में मिल रही है, विदाउट कंसिडरेशन मिल रही है, और जितनी भी मूवेबल प्रॉपर्टी मिली उसकी एग्रीगेट वैल्यू अगर पचास हजार से ज्यादा है तो पूरी की पूरी वैल्यू टैक्सेबल हो जाएगी। यहां एक चीज का ध्यान रखना, अगर सपोज आपको मूवेबल प्रॉपर्टी की फेयर मार्केट वैल्यू सिक्सटी थाउजेंड की मिलती है तो फिफ्टी से ज्यादा हो गया, लेकिन सिर्फ दस टैक्सेबल नहीं होगा, पूरा का पूरा सिक्सटी थाउजेंड रुपीज टैक्सेबल हो जाएगा। सेम यहां पर भी मनी में भी था कि अगर आपको पचास हजार से ज्यादा रुपया मिलता है, सपोज आपको फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज मिल जाता है, कहीं से भी गिफ्ट में मिल जाता है, तो taxable value will be the entire fifty five thousand rupees, not just five thousand rupees, ठीक है। ओके, अगर आपको मूवेबल प्रॉपर्टी इनएडिक्वेट कंसिडरेशन के लिए मिलती है तो जो भी आपको डिस्काउंट है, इनएडिक्वेट कंसिडरेशन मतलब क्या हुआ, मुझे डिस्काउंट पर मिल गई एक मूवेबल प्रॉपर्टी जिसकी वैल्यू सौ रुपए थी, मेरे को वो अस्सी रुपए में मिल गई, तो मुझे बीस रुपए का डिस्काउंट मिल गया। तो मुझे देखना है कि डिस्काउंट वाली जो वैल्यू है, क्या वो डिस्काउंट वाली वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड रुपीज से ज्यादा है? अगर नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर डिस्काउंट वाली वैल्यू फिफ्टी, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज से ज्यादा है तो जितनी भी डिस्काउंट वाली वैल्यू है वो सारी मेरे हाथ में टैक्सेबल हो जाएगी under the head income from other sources, ठीक है। मूवेबल प्रॉपर्टी का यहां पर मतलब है नौ आइटम्स, जेडीपी साउब, jewellery, drawing, jewellery, jewellery, sorry, S S JDP साउब, ठीक है, S S JDP साउब। जेडीपी साउब तो वो मूवेबल पर्सनल इफेक्ट्स के एक्सेप्शंस थे कैपिटल गेन्स में, ठीक है, तो वो तो है ही, और यहां उसके अलावा तीन और चीजें जोड़ दी गई हैं, शेयर्स, सिक्योरिटीज और बुलियन, राइट। तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में मूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में नौ चीजें आती हैं, छह चीजें वो कैपिटल गेन्स में जो मूवेबल पर्सनल इफेक्ट्स के एक्सेप्शंस पड़े थे वो, प्लस तीन और चीजें शेयर्स, सिक्योरिटीज और बुलियन। तो ये हो जाता है एसएस जेडीपी साउब, ठीक है। Shares, securities, jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art और बुलियन, राइट। इमूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में अगर हम लोग बात करें तो देखो, जब हमने मनी और मूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में बात की थी ना, तो मनी और मूवेबल प्रॉपर्टी में मैंने एग्रीगेट के बारे में बात की थी कि साल भर में अगर एग्रीगेट मनी आपको पचास से ज्यादा का मिल गया, साल भर में अगर एग्रीगेट डिस्काउंट मूवेबल प्रॉपर्टी पर आपको पचास से ज्यादा का मिल गया, एंड सो ऑन। लेकिन इमूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में जब हम लोग बात करेंगे तो हम पर प्रॉपर्टी देखेंगे। तो अगर आपको कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी विदाउट कंसिडरेशन मिल गई, यानी फ्री में मिल गई, तो आप देखो क्या उसकी स्टैंप ड्यूटी वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा है? अगर हाँ, तो उसकी पूरी की पूरी स्टैंप ड्यूटी वैल्यू आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगी। अगर मूवेबल, अगर आपको कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी डिस्काउंट पर मिलती है तो फिर दो कंडीशंस अगर फुलफिल होंगी तभी उस इमूवेबल प्रॉपर्टी की जो भी डिस्काउंटेड वैल्यू होगी वो आपके हाथ में टैक्सेबल होगी, ठीक है। कौन सी दो कंडीशंस? पहली, the difference between the stamp duty value and the money that you paid is greater than fifty thousand rupees.
बेसिकली डिस्काउंट पचास हजार से ज्यादा होना चाहिए। और दूसरी चीज, the stamp duty value should be greater than 110% of the consideration. ठीक है, the stamp duty value should be greater than 110% of the consideration. अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड है तभी जितना भी आपको डिस्काउंट मिला है, अ, इमूवेबल प्रॉपर्टी पे, वो आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगा अंडर द सेक्शन 56 टू 10। ठीक है, अब इधर देखो, जिस बंदे को गिफ्ट मिली, जिस बंदे को गिफ्ट मिली उसके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या मानी जाएगी और डेट ऑफ एक्विजिशन क्या मानी जाएगी। ठीक है, अगर उसने आईएफओएस में टैक्स पे कर दिया, ठीक है, मान लो मुझे इमूवेबल प्रॉपर्टी मिलती है और आईएफओएस में टैक्सेबिलिटी की कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है, मतलब stamp duty value minus consideration is greater than 50,000 rupees and stamp duty value is greater than 110% of the consideration, तो मैंने तो इसमें सरकार को टैक्स पे कर दिया। अब अगर मैंने सरकार को टैक्स पे कर दिया तो मेरे लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मान ली जाएगी the stamp duty value and date of acquisition मान ली जाएगी जिस दिन मुझे गिफ्ट मिली, डेट ऑफ एक्विजिशन मान लिया जाएगा जिस दिन मुझे गिफ्ट मिली। मान लो मैं, मैं इसको पे नहीं करता हूं, मान लो मैंने पे नहीं किया, पे कैसे नहीं कर सकते, अभी हम लोग आगे इसके एक्सेप्शंस भी पढ़ेंगे कि मान लो मेरे पापा ने मेरे को इमूवेबल प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दी, अब वो चाहे करोड़ों की भी इमूवेबल प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दें उस पर टैक्स नहीं लगेगा, उस पर मेरे हाथ में टैक्स नहीं लगेगा क्योंकि वो मेरे रिलेटिव है। तो रिलेटिव से कितने भी अमाउंट का गिफ्ट मिल जाए वो कंप्लीटली टैक्स फ्री हो जाता है। लेकिन उस केस में क्या होगा, मेरे लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी, जो पापा की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन थी। मेरा पीरियड ऑफ होल्डिंग कहां से काउंट किया जाएगा, जिस दिन पापा ने उसको खरीदा था वहां से। ठीक है, ये बात हो गई। अब 56 टू 10 कई सारे केसेस में नहीं लगता है, 56 टू 10 कई सारे केसेस में नहीं लगता। पहली चीज, अगर आपको रिलेटिव से कोई भी ये तीन, तीन चीजों में से मिलती है, तीन ही चीजें, मनी, मूवेबल प्रॉपर्टी और इमूवेबल प्रॉपर्टी, तो अगर मान लो मुझे अपने रिलेटिव से मिलता है तो फिर वो मेरे हाथ में कंप्लीटली टैक्स फ्री हो जाता है, आईएफओएस में टैक्सेबिलिटी नहीं आती है। अब मेरे लिए रिलेटिव कौन होगा, अगर ये हूं मैं, ठीक है, तो मेरे भाई बहन, उनके पति पत्नी, मेरे मम्मी पापा, मेरे मम्मी पापा के भाई बहन, मतलब मेरे बुआ फूफा चाचा चाची ताऊ ताई मौसी मौसा मामा मामी, ठीक है, और उनके लीनियल असेंडेंट्स दादा दादी नाना नानी, ठीक है, मेरी वाइफ, मेरी वाइफ के भाई बहन और उनके पति पत्नी, मेरी वाइफ के मम्मी पापा, अब ध्यान देना मेरी वाइफ के मम्मी पापा के भाई बहन नहीं है यहां पर, ठीक है, मेरे मम्मी पापा के भाई बहन है लेकिन मेरी वाइफ के मम्मी पापा के भाई बहन मेरे रिलेटिव्स नहीं है, और मेरी वाइफ के लीनियल असेंडेंट्स एंड उनके वाइफ, उनके, अ, स्पाउस, मतलब मेरी वाइफ के दादा दादी नाना नानी। और कल को अगर हमारा कोई चुन्नू मुन्नू हो जाता है और तो वो भी हमारा रिलेटिव हो जाएगा, और अगर उसकी शादी वादी हो जाती है तो उसके साथ जो भी वो बाहर का बंदा लेके आता है या बंदी लेके आता है तो वो भी हमारा, अ, रिलेटिव हो जाता है, ठीक है।
अगर मैरिज के ओकेजन पर मिलता है तो कितना भी अमाउंट का गिफ्ट मिल जाए वो कंप्लीटली, अ, आईएफओएस के स्कोप से बाहर हो जाता है। अगर किसी विल के थ्रू मिलता है या इनहेरिटेंस के थ्रू मिलता है तो वो भी एग्जेम्प्ट हो जाता है। अगर डेथ की कॉन्टेम्पलेशन में मिलता है, मतलब कोई इंसान ऐसा लग रहा है कि वो मरने वाला है और मरते मरते उसने बोल दिया, आखिरी सांस गिनते गिनते उसने बोल दिया कि भाई मेरी ये वाली प्रॉपर्टी इसको दे दो, तो जिस बंदे को वो प्रॉपर्टी मिलेगी उसके हाथ में वो टैक्स फ्री हो जाएगी। From any local authority, any fund, foundation, university, educational institution, trust institution registered under section 12A, ये चैरिटेबल ट्रस्ट वगैरह वाली चीजें हो जाती हैं। उसके बाद कोई भी और university other than educational institution, ठीक है, by way of transaction not regarded as transfer, section 47 जो हम लोगों ने लास्ट वाले रिवीजन सेशन में पढ़ा था कि, अ, इन, अ, ट्रांजैक्शंस को, अ, ट्रांसफर नहीं माना जाता, तो अगर उससे मुझे कुछ मिला है तो भी वो मेरे हाथ में आईएफओएस के स्कोप से बाहर चला जाता है। फिर अगर मुझे किसी ट्रस्ट की वजह से कुछ मिलता है जो ट्रस्ट सोनली मेरे ही बेनिफिट के लिए बनाया गया है तो वो भी बाहर हो जाता है। कोविड नाइनटीन, अगर कोविड नाइनटीन में जितना भी खर्चा मैंने किया उस खर्चे की भरपाई किसी ने भी कर दी, ठीक है, उस खर्चे की भरपाई किसी ने भी कर दी, मेरे, मैं या मेरी फैमिली में, अ, कोई भी बीमार था कोविड की वजह से और जितना भी खर्चा हुआ उस खर्चे को किसी ने कॉम्पनसेट कर दिया तो ये कंप्लीटली टैक्स फ्री हो जाएगा। मान लो किसी एक इंसान की कोविड नाइनटीन में डेथ हो जाती है, ठीक है, किसी एक, अ, आदमी की कोविड नाइनटीन में डेथ हो जाती है, तो उसको अब उसके एम्प्लॉयर से अगर पैसा मिलता है तो वो उसके हाथ में कंप्लीटली टैक्स फ्री हो जाता है, कितने का भी, कितना भी पैसा मिल जाए कंप्लीटली टैक्स फ्री है। और एम्प्लॉयर के अलावा अगर किसी और से मिलता है तो 10 लाख तक जितना भी पैसा मिलेगा वो आपका कंप्लीटली टैक्स फ्री हो जाता है। कुछ और भी अगर कुछ लोग हैं जो सरकार प्रिस्क्राइब कर देती है तो उनसे भी अगर आपको पैसा मिलेगा तो वो कंप्लीटली टैक्स फ्री हो जाएगा, ठीक है। ये हो गई सारी की सारी गिफ्ट वाली बात। अब आ जाओ इस पर आते हैं। Sum received including the amount allocated by way of bonus under a life insurance policy other than a ULIP and Keyman insurance policy which is not exempt under section 1010D. एक ऐसा पैसा जो कि 1010D में एग्जेम्प्ट नहीं है, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का मैच्योरिटी पर मिलने वाला ऐसा पैसा जो कि 1010D में एग्जेम्प्ट नहीं है वो आईएफओएस में टैक्सेबल होगा, ठीक है। आओ देखो इसके बारे में बात करते हैं। अगर आपने फर्स्ट अप्रैल 2023 से पहले पॉलिसी ली है, ठीक है, अगर आपने फर्स्ट अप्रैल 2023 से पहले पॉलिसी ली है तो इसमें यहां पर क्या-क्या चीजें थी। अगर आपने फर्स्ट अप्रैल 2012 से पहले पॉलिसी ली हुई होगी तो आपको क्या देखना होगा कि भाई 20% ऑफ the sum assured से ज्यादा प्रीमियम तो नहीं है, ठीक है, ध्यान से सुनना। अगर फर्स्ट अप्रैल 2012 से पहले आपने लिए, यानी 31 मार्च 2012 तक अगर आपने कोई भी पॉलिसी ली हुई है तो हमें यह देखना होता है कि भैया जितना भी आप प्रीमियम पे कर रहे हो क्या वो सम अश्योर्ड के 20% से ज्यादा तो नहीं है। अगर ज्यादा नहीं है तो मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा 1010D में एग्जेम्प्ट हो जाता है, ठीक है। अगर फर्स्ट अप्रैल 2012 से लेकर 31 मार्च 2013 तक हम देखें तो फिर ये वाली जो 20% वाला अमाउंट है, मतलब फर्स्ट अप्रैल 2012 के बाद ये वाला जो 20% का प्रीमियम वाला अमाउंट है इसको रिड्यूस करके 10% कर दिया गया था। लेकिन फर्स्ट अप्रैल 2013 से जो 80U में डिसेबिलिटी वाले लोग हैं, जो हैंडीकैप्ड हैं, फिजिकली डिसेबल्ड लोग हैं, उनके लिए ये प्रीमियम अश्योर्ड की वैल्यू 10% से बढ़ाकर 15% कर दी थी। मतलब अगर प्रीमियम पेड 15% भी है सम अश्योर्ड का तो भी आपको टेन टेन डी का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। कुल मिलाकर अगर मैं एक लाइन में बोलूं इसको, अगर आपने फर्स्ट अप्रैल 2012 के बाद, फर्स्ट अप्रैल 2012 या उसके बाद आपने पॉलिसी ली है तो प्रीमियम जितना भी आप एनुअल प्रीमियम दे रहे हो वो 10% या उससे कम होना चाहिए, ठीक है, ऑफ the sum assured. अगर 10% या उससे कम है तो मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अगर आपने पॉलिसी 31 मार्च 2012 तक कभी भी ली है तो फिर आपका जो प्रीमियम है that should not exceed 20% of the sum assured. अगर वो एक्सीड नहीं कर रहा है तो मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट होगा, अदरवाइज वो टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। तो देखो, does the premium exceed 10%, 15% या 20%? यस, तो ये टैक्सेबल हो जाएगा under the head income from other sources. No, तो ये एग्जेम्प्ट हो जाएगा अंडर सेक्शन टेन टेन डी। अब सुनो अमेंडमेंट जो आया है, अगर पॉलिसी आपने ली है फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद, अगर आपने पॉलिसी ली है फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद, तो एक कंडीशन यहां पर और जोड़ दी गई है कि जो भी आपका एनुअल प्रीमियम है वो 5 लाख रुपीस से ज्यादा का नहीं होना चाहिए, ठीक है। मान लो आपका एनुअल प्रीमियम 5 लाख रुपीस से ज्यादा हो जाता है तो मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा पूरा का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। फिर आप चिल्लाते रहो कि अरे मेरा एनुअल प्रीमियम तो 10% ऑफ the sum assured से कम था, it doesn't matter, ठीक है। तभी मैंने स्टार्टिंग में एग्जांपल लिया था कि अगर आपका सम अश्योर्ड 60 लाख रुपीस है तो उसका 10% कितना आता है, 6 लाख रुपीस उसका 10% आता है। नाउ अगर आपका एनुअल प्रीमियम 5,50,000 रुपीस है तो even though this is less than 10%, फिर भी इस पॉलिसी से मिलने वाला पैसा, मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट नहीं होगा और ये पूरा का पूरा आपका टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। तो if the premium does not exceed 5 lakh rupees in any previous year, ठीक है, तब तो आप इधर ही आ जाओ, तब आप देख लो कि अच्छा प्रीमियम पेड 10%, 15% या 20% से ज्यादा तो नहीं है वगैरह वगैरह। लेकिन if the premium और aggregate of premium exceed 5 lakh rupees in any previous year during the term of the policy, अगर 5 लाख रुपए एक्सीड करता है तो क्या आपके पास सिंगल लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी थी या मल्टीपल लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज थी? अगर आपके पास simple life single life insurance policy थी तो such LIP will be taxable as income from other sources. Income कितना आएगा? Maturity proceeds minus aggregate of premium paid during the term of the policy. अब इसका भी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ठीक है, इसका एग्जांपल दूंगा, बाकी हम लोग गाइडेंस नोट के बारे, गाइडेंस नोट को तो पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्या हुआ कि मान लो मैंने 10 साल की पॉलिसी ली, मैंने 10 साल की पॉलिसी ली, सम अश्योर्ड कितना था? सम अश्योर्ड था let's say 60 lakh rupees. मेरा प्रीमियम कितना था? मेरा प्रीमियम था let's say 5,50,000 rupees, ठीक है, 5,50,000 रुपीस। अब ये 10 साल तक मैं 5,50,000 रुपीस पे कर रहा हूं, तो मैंने 10 साल में कितना पे किया? 55 लाख रुपीस।
ठीक है, five lakh fifty thousand rupees into ten, ये मैंने दस साल में पे किया फिफ्टी फाइव लाख रुपीज। ठीक है, दस साल बाद जब पॉलिसी मैच्योर होती है तो मुझे पैसा मिलता है let's say seventy lakh rupees, let's say seventy lakh rupees. अब मुझे एक बात बताओ, सिक्स लाख, सिक्सटी लाख रुपीस की का सम अश्योर्ड था, even though my premium was less than ten percent of the sum assured, but since it was greater than five lakh rupees, तो मैच्योरिटी पर मिलने वाला सम क्या मेरे हाथ में टैक्सेबल होगा? हाँ। <coughs> कितना पोर्शन टैक्सेबल होगा? seventy lakh minus fifty five lakhs, seventy lakhs minus fifty five lakhs, पंद्रह लाख रुपए टैक्सेबल होगा। ठीक है, तो मैच्योरिटी के टाइम पर जितना भी मिला वो माइनस जितना भी मैंने अभी तक प्रीमियम पे किया वो, तो seventy lakhs minus fifty five lakhs, fifteen lakh rupees मेरा टैक्सेबल होगा। ठीक है, अगर मेरे पास मल्टीपल पॉलिसीज है, अगर मान लो मेरे पास मल्टीपल पॉलिसीज है, तो exemption can be claimed in respect of those life insurance policies at the option of the assessees whose aggregate premium payable does not exceed five lakh rupees and where the premium does not exceed ten percent of the sum assured. ठीक है, तो आपके पास हो सकता है मल्टीपल लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज हो। अगेन इससे रिलेटेड एग्जांपल्स अभी हम लोग देखेंगे, मैं आपको बस अभी ऊपर ऊपर से पढ़ के बता रहा हूं, उससे रिलेटेड एग्जांपल्स, इससे रिलेटेड एग्जांपल्स हम लोग सारे के सारे देखेंगे। ठीक है, तो अगर आपके पास मल्टीपल पॉलिसीज है, हो सकता है कुछ पॉलिसीज में आपका जो, अ, प्रीमियम पे कर रहे हो वो पांच लाख से कम हो, हो सकता है कुछ पॉलिसीज में प्रीमियम पांच लाख से ज्यादा हो, लेकिन एग्रीगेट तो पांच लाख से ज्यादा हो गया ना। मान लो आपने मल्टीपल पॉलिसीज ले ली, सारी की सारी पॉलिसीज का जो प्रीमियम है वो पांच लाख से कम है, लेकिन टोटल तो पांच लाख से ज्यादा हो गया ना। तो फिर आप अपनी मर्जी से चूज कर सकते हो कि आपको कौन सी वाली पॉलिसी की मैच्योरिटी प्रोसीड्स का एग्जेम्पशन लेना है। ठीक है, मैं ये वाली लाइन रिपीट कर रहा हूं। अगर आपने सपोज चार पॉलिसीज ली, ठीक है, आपने चार पॉलिसीज ली, चारों का जो प्रीमियम है वो पांच पांच लाख से कम है, लेकिन चारों का मिलाकर पांच लाख से ज्यादा हो जाता है, तो टैक्सेबिलिटी तो आ गई। तो यहां पर बोला जाएगा कि आप ये देख लो कि कौन कौन सी वाली का आपको एग्जेम्पशन लेना है, आपको किस किस का एग्जेम्पशन लेना है। इसका अभी हम लोग एग्जाम्पल करेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आएगा। Remaining LIPs would be taxable as income from other sources. ठीक है, आओ तो इससे रिलेटेड गाइडेंस नोट है, इसके बारे में अभी हम लोग थोड़ी देर में बात करेंगे। दो पॉइंट्स और रह गए हैं इसमें, उसको कंप्लीट करते हैं। एक तो डिडक्शंस अलाउेबल, सेक्शन 57, सेक्शन 57 कहता है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में कौन कौन से डिडक्शंस अलाउेबल है। डिविडेंड इनकम के बारे में हम लोगों ने बात की, ठीक है, 20% of grossed up income. Interest on securities में जितना भी आपने any reasonable sum, uh, by way of commission और remuneration to the bank और बाय एनी पर्सन, ये हो गया। Recovery from employees as contribution to any provident fund, superannuation fund, etc. तो amount of contribution remitted before the due date under the respective acts, ये भी आपको इसका मिल जाता है। Income from letting on hire of machinery, plant and machinery, uh, plant and machinery with or without building.
फैमिली पेंशन अगर आपको मिलती है तो वो भी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होती है, उसमें से कितना एग्जेम्प्ट होता है, कितना डिडक्शन अलाउड होता है, thirty three one by three percent of such income या फिर fifteen thousand rupees whichever is less, और इंटरेस्ट ऑन कॉम्पनसेशन या एनहांस्ड कॉम्पनसेशन में fifty percent of such interest income. ठीक है, कौन कौन से डिडक्शंस अलाउड नहीं है इनको आप लोग अपने आप से पढ़ सकते हो, इसमें कोई मेरे पढ़ाने का कुछ नहीं है। ठीक है, आओ ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इनको आप लोग जरूर से कर लीजिएगा। ये है इंस्टीट्यूट के द्वारा इशू किया हुआ स्टैट्यूटरी अपडेट। ठीक है, हमने सैलरीज में जो जो चेंजेस थे उनका, उनका डिस्कशन हम लोगों ने कर लिया। पीजीबीपी में एज सच कोई खास डिस्कशंस नहीं थे। ठीक है, सैलरीज में आप लोगों को याद होगा ना, काफी बवाल था नोटिफिकेशन 65/2023 का, तो मैंने आप लोगों को सैलरीज के रिवीजन वाले सेशन में भी बताया था, मैंने एग्जाम्पल लेकर भी बताया था कि इंस्टीट्यूट की थोड़ी सी उसमें गलती भी हो गई थी, वो डेट मेंशन होने से रह गई थी, फिर मैंने मेल किया था, फिर उसने करेक्ट भी कर दिया था, वगैरह वगैरह सब कुछ हो गया था। अभी हम बात करते हैं यहाँ पर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के बारे में। ठीक है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के बारे में ये दोनों चीजें हैं, इन दोनों चीजों के बारे में हम लोग यहां पर अभी बात करने जा रहे हैं। <clears throat> ठीक है, आओ सर, ये है आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। मैं आप लोगों को लाइन बाय लाइन पूरा पढ़ाऊंगा, ठीक है, because this is something that we are doing for the first time. ठीक है, this is something that we are doing for the first time, तो मैं आप लोगों को लाइन बाय लाइन पूरा पढ़ाऊंगा। ठीक है, कायदे से पूरा एकदम डिटेल में इसका डिस्कशन चलेगा। ठीक, <coughs> तो the discussion may take some time, but after the discussion you'll be able to understand everything very very clearly. आओ देखते हैं। Section 10(10D provides for exemption of the sum received under a life insurance policy, including the sum allocated by way of bonus on such policy, subject to the condition that the annual premium does not exceed 10% of the actual capital sum assured. This is something that we all know. ठीक है? With effect from assessment year 24-25, यानी previous year 23-24, section 10(10D amended by Finance Act 2023 to provide that. क्या provide हुआ है? देखो, in case when an assessee has a single life insurance policy issued on or after 1st April 2023, exemption under section 10(10D would not be available with respect to any life insurance policy issued on or after 1st April 2023 if the amount of premium payable exceeds 5 lakh rupees for any of the previous years during the term of such life insurance policy. ठीक है, तो आपको 10(10D का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा अगर प्रीमियम कभी भी 5 लाख से एक्सीड हो जाता है तो। In case where an assessee has multiple life insurance policy other than ULIPs issued on or after 1st April 2023, तो देखो, in a case where premium is payable by the person for more than one life insurance policies issued on or after 1st April 23 and the aggregate of premium payable on such life insurance policies exceed 5 lakh rupees for any of the previous years during the term of any LIPs, exemption under section 10(10D would be available in respect of any of those LIPs at the option of the assessee whose aggregate premium payable does not exceed 5 lakh rupees for any of the previous years during their term. However, to get the exemption, the condition of annual premium not exceeding 10% of the total actual capital sum assured also needs to be satisfied. ये तो आपकी कंडीशन है ही, इसमें कोई रियायत नहीं मिली है कि हाँ ठीक है 5 लाख से ऊपर है तो सॉरी 5 लाख से कम है तो इवन if 10% से ऊपर है तब भी आपको इसका टेन टेन डी का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। नो, ठीक है, इट्स सिंपली कि टेन टेन डी का एग्जेम्पशन अगर आपको लेना है तो जो 10% के जो आपका प्रीमियम है वो एक्चुअल कैपिटल सम अश्योर्ड के 10% से एक्सीड तो नहीं ही हो सकता और 5 लाख से भी एक्सीड नहीं हो सकता। तो this is an additional condition, not a not a replacement of the original condition. Exemption in case of death. In case any sum is received on the death of a person, exemption under section 10(10D would be available irrespective of the annual premium payable by the LIP. Death के केस में completely exempt. ठीक है। Guidelines issued by CBDT. अब देखो, in case any difficulty arises in giving effect to the provisions of this clause, the CBDT may issue guidelines for the purpose of removing the difficulty with the previous approval of the central government. ठीक है। Accordingly, the CBDT has, with the approval of the central government, vide the circular issued the following guidelines in respect of LIPs other than ULIPs. बहुत ध्यान से मेरी बात सुनते रहना और वीडियो को कर दो लाइक, ठीक है। The point is कि जिस भी अटेम्प्ट के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऐसा कोई गाइडेंस नोट इशू करती है और आईसीएआई उस गाइडेंस नोट को अपने स्टैट्यूटरी अपडेट में लेकर आता है, तो इस गाइडेंस नोट से डायरेक्टली क्वेश्चंस उठकर आपके एग्जाम में आते हैं। ठीक है, ऐसा हम लोगों ने पहले भी देखा हुआ है। मई 2023 के अटेम्प्ट से पहले भी एक गाइडेंस नोट इश्यू हुआ था, ठीक है, उसमें टीडीएस से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था और वो क्वेश्चन एज इट इज उठकर आपके एग्जाम में आ गया था, मई 23 वाले एग्जाम में आ गया था। ठीक है, तो इसीलिए अब इस गाइडेंस नोट को बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि इससे डायरेक्टली उठकर आएंगे और 3 या 4 नंबर का क्वेश्चन पक्का पक्का आपको इस वाले गाइडेंस नोट से मिलने वाला है। ठीक है, आओ देखो पहली सिचुएशन, अलग-अलग केसेस में बातें की हुई हैं। No sum of any nature including bonus is received by assessee on any LIP which are issued on or after 1st April 2023. अब देखो यहां पर ये लोग क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि कोई भी ऐसी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी जो कि 1 अप्रैल 2023 के बाद आपने ली है, उस लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी को हम एलिजिबल एलआईपी बोलेंगे। ठीक है, हम बस उसका नामकरण कर रहे हैं। ठीक है, हम बस उसका नामकरण कर रहे हैं कि कोई भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी जो आपने 1 अप्रैल 2023 के बाद ली है, मतलब ऑन और आफ्टर 1 अप्रैल 2023 ली है, उस लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी को हम नाम देंगे एलिजिबल एलआईपी। ठीक है, अग्रीड है। और उससे मिलने वाले किसी भी तरह के पैसे को उससे मिलने वाले किसी भी तरह के पैसे को हम नाम देंगे कंसिडरेशन। उससे मिलने वाले किसी भी तरह के पैसे को हम नाम देंगे कंसिडरेशन, ठीक है। अब यहां पर बोला गया है कि मैच्योरिटी से पहले हम यहां पर क्या बात करें, सिचुएशन वन में, सिचुएशन वन में बात करें कि सपोज मैंने प्रीवियस ईयर 23-24 में लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली। बहुत ध्यान से सुनना, बहुत आराम आराम से धीरे धीरे मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। सपोज प्रीवियस ईयर 23-24 में आपने कोई लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी की मैच्योरिटी होगी आज से 10 साल बाद, 10 साल बाद यानी प्रीवियस ईयर 33-34, ठीक है, प्रीवियस ईयर 33-34। यहां यह बोला जा रहा है कि 33-34 से पहले इस 10 साल के स्पैन में आपको इस लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी की वजह से कुछ पैसा नहीं मिला है, कोई बोनस नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, सीधा मैच्योरिटी हुई 33-34 में, वहीं से आपको पैसा मिला, ठीक है। इस, इस सिचुएशन को लेकर हम लोग यहां पर बात करने जा रहे हैं। आओ देखो, फिर से देखो, no sum, <clears throat> no sum of any nature including bonus such sum received, uh, इसके बाद से कंसिडरेशन बोलेंगे, is received by the assessee on any LIPs which are issued on or after 1st April 2023. Such LIPs hereinafter referred as eligible LIPs during any previous year preceding the current previous year, being the previous year in which consideration is received and its taxability being examined, <coughs> or consideration has been received on such eligible LIPs in an earlier previous year but has not been claimed exempt. In such a situation, exemption under section 1010D would be determined as under. क्या? If the amount of premium payable on such eligible LIPs does not exceed 5 lakh rupees for any of the previous years during the preceding, uh, during the term of such eligible LIP and the annual premium does not exceed 10%, ठीक है, ना तो 5 लाख से ज्यादा का प्रीमियम दिया और ना तो प्रीमियम जो है वो 10% ऑफ the sum assured से ज्यादा हुआ, तब तो कंप्लीटली एग्जेम्प्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, ठीक है। लेकिन if the amount of premium payable on such LIP is greater than 5 lakh rupees for any of the previous years, तो फिर आपका ये जो मैच्योरिटी पर पैसा मिलेगा वो टैक्सेबल हो जाएगा। बहुत बातें होंगी इस बारे में, आपको ये थ्योरी पूरी याद हो चुकी होगी, इसलिए बार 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 रिपीट कर रहा हूं। अब आ जाओ क्वेश्चंस पर आते हैं, ठीक है। हम बात करेंगे एलआईपी ए के बारे में, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ए के बारे में। इसको इश्यू किया गया फर्स्ट अप्रैल 2013, फर्स्ट अप्रैल 2013, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2013, यानी प्रीमियम पेबल 10% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। आओ देखो, एनुअल प्रीमियम कितना हुआ, 6 लाख रुपए। सम अश्योर्ड कितना हो गया, 60 लाख रुपए। क्या 60 लाख रुपीस का 10% कितना होता है, 60 लाख रुपीस का 10% होता है 6 लाख रुपीस। क्या एनुअल प्रीमियम 6 लाख रुपीस से ज्यादा जा रहा है? नहीं। मैच्योरिटी पर कितना मिला, मैच्योरिटी पर मिला 70 लाख रुपीस। क्या पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा? यस, पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अरे सर लेकिन प्रीमियम तो 5 लाख से ज्यादा हो गया। हाँ, लेकिन ये पॉलिसी कब इशू हुई थी? ये पॉलिसी इशू हुई थी फर्स्ट अप्रैल 2013 को।
ठीक है, ये जो एलिजिबल एलआईपी है वो क्या है? वो तब है जब पॉलिसी इश्यू हुई हो फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद। ठीक है, ये फर्स्ट अप्रैल 2013 की पॉलिसी है, तो यहां पर वो 5 लाख से ऊपर प्रीमियम वाली कंडीशन नहीं जाएगी। यहां पर कंडीशन वही रहेगी कि सम अश्योर्ड के 10% से ऊपर प्रीमियम नहीं होना चाहिए। सम अश्योर्ड कितना? 60 लाख, 10% कितना? 6 लाख, प्रीमियम कितना? 6 लाख, 10% को क्रॉस तो नहीं किया? नहीं, तो मैच्योरिटी पर जितना भी पैसा मिलेगा वो टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ठीक है, वो टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट हो जाएगा। आओ इधर देखो, date of issue first April 2023, first April 2023। अब ये हो गई एलिजिबल एलआईपी। ठीक है, now this is an eligible LIP. Annual premium 5 lakh rupees, ठीक, सम अश्योर्ड 50 लाख रुपीस। अब मुझे एक बात बताओ, मैच्योरिटी पर 2033 में पैसा मिला 52 लाख रुपीस, 2033, आज से 10 साल बाद, ठीक है, तो 2033 में मैच्योरिटी पर पैसा मिला 52 लाख रुपीस। अब आप मुझे बताओ, क्या प्रीमियम 10% से ऊपर है? नहीं, सम अश्योर्ड 50 लाख का है, प्रीमियम 10% है, ठीक है, कोई बात नहीं। क्या ये जो प्रीमियम है वो 5 लाख से ऊपर है? नहीं, एग्जैक्टली 5 लाख रुपए। तो प्रीमियम जो आप पे कर रहे हो वो 10% से ऊपर भी नहीं जा रहा है, और जो आप प्रीमियम पे कर रहे हो 5 लाख से भी ऊपर नहीं जा रहा है, तो दोनों ही कंडीशंस फुलफिल हो गई, तो आपको टेन टेन डी का एग्जेम्पशन बहुत आराम से मिल जाएगा। ठीक है, आपको बहुत आराम से टेन टेन डी का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। ठीक है, तो consideration received would be exempt under section ten ten D. आओ एग्जाम्पल 3 पर आते हैं। डेट ऑफ इशू क्या है? फर्स्ट अप्रैल 2023। ठीक है, क्या ये एलिजिबल एलआईपी है? हाँ, ये एलिजिबल एलआईपी है। एनुअल प्रीमियम कितना हुआ? 6 लाख रुपीस का हो गया। सम अश्योर्ड कितना हो गया? 60 लाख रुपीस का हो गया। क्या annual premium 10% of the sum assured से ज्यादा है? नहीं। लेकिन क्या एनुअल प्रीमियम 5 लाख रुपीस से ज्यादा है? हाँ। और क्योंकि एनुअल प्रीमियम 5 लाख रुपीस से ज्यादा है, तो इसीलिए अब इसकी मैच्योरिटी पर जब 2033 में 70 लाख रुपीस मिलेगा, तो क्या ये एग्जेम्प्ट होगा? नहीं, ये आपका टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, the consideration received would not be exempt. ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2023 के फर्स्ट अप्रैल 2023 को पॉलिसी इशू हुई। Even if annual, even though the annual premium does not exceed 10%, but since the annual premium exceeds 5 lakh rupees, the, the sum received on maturity will not be exempt. ठीक है, आओ देखो, इधर देखो, where the assessee has received consideration during the current previous year under more than one LIP. ठीक है, अगर आपके पास एक से ज्यादा लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज हैं तो क्या होगा? ठीक है, इसको बाद में देखते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं, इसको एग्जाम्पल्स के थ्रू ही समझते हैं सीधा। ठीक है, अब आपके पास दो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज हैं, ए और बी। ठीक है, दोनों आपने फर्स्ट अप्रैल 2023 को इश्यू की थी, दोनों फर्स्ट अप्रैल 2023 को इश्यू की थी। ठीक है, क्या दोनों ही एलिजिबल एलआईपीज हैं? बिल्कुल। एनुअल प्रीमियम इसका 3 लाख रुपए का है, इसका 2 लाख रुपए का है। क्या एग्रीगेट एनुअल प्रीमियम 5 लाख क्रॉस कर रहा है? नहीं।
एग्रीगेट एनुअल प्रीमियम 5 लाख क्रॉस नहीं कर रहा है। सम अश्योर्ड इसका 30 लाख है, इसका 20 लाख है। अगर आप लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ए को देखो तो क्या इसका एनुअल प्रीमियम इसके सम अश्योर्ड के 10% से ज्यादा है? नहीं। तो मैच्योरिटी पर जितना पैसा मिलेगा पूरा एग्जेम्प्ट होगा, हाँ, ठीक है। लाइफ इंश्योरेंस ए को अगर हम लोग देखते हैं, sum assured is 30 lakh rupees, annual premium does not exceed 10% of 30 lakh rupees, तो whatever amount will be received at maturity will be completely exempt under section 10(10D। ठीक है। फर्स्ट अप्रैल 2023 को 20 लाख रुपए की पॉलिसी आपने ली, सम अश्योर्ड इज 20 लाख रुपए और एनुअल प्रीमियम आप दे रहे हो 2 लाख रुपए का। क्या ये 10% क्रॉस कर रहा है? नहीं। क्या 5 लाख क्रॉस कर रहा है? नहीं। तो जितना भी पैसा मैच्योरिटी पर मिलेगा कंप्लीटली आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ठीक है। तो in this case the aggregate of annual premium payable for LIP and LIPB does not exceed 5 lakh rupees during the term of these policies. Further, annual premium payable in respect of LIPA and LIPB does not exceed 10% of the actual capital sum assured. Therefore, the consideration received for LIPA and LIPB would be exempt under section 10(10D. ठीक है, एग्जाम्पल 5 पर आओ। एग्जाम्पल 5 पर आओ। देखो, दोनों LIPs फर्स्ट अप्रैल 2023 को इशू की गई। ठीक है, इसका सम अश्योर्ड 45 लाख, इसका 55 लाख, इसका प्रीमियम कितना? 4,50,000 रुपीस। क्या ये 10% से एक्सीड कर रहा है? नहीं। क्या ये 5 लाख से एक्सीड कर रहा है? नहीं। क्या इसकी मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा कंप्लीटली एग्जेम्प्ट होगा? हाँ। ठीक है, इधर देखो, इसका एनुअल प्रीमियम 5,50,000 रुपीस, क्या ये 10% से एक्सीड कर रहा है? हाँ, नहीं, सॉरी, नहीं कर रहा है। ठीक है, 55 लाख रुपए का है ये। क्या ये 10% से एक्सीड कर रहा है? नहीं। लेकिन क्या ये 5 लाख से एक्सीड कर रहा है? हाँ। तो इसकी मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा एग्जेम्प्ट नहीं, एग्जेम्प्ट बिल्कुल भी नहीं होगा। ठीक है, यहां पर आप देखो टोटल आपका 5 लाख से ऊपर है, लेकिन आपके ऑप्शन पर ऑप्शन ए एलआईपी ए, मतलब आपके ऑप्शन क्या है यहां पर, तो एलआईपी ए का ही आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, एलआईपी, एलआईपी बी का आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। In this case, aggregate of the annual premium payable for LIP A, LIP B exceeds 5 lakh rupees. However, the consideration received under LIP A would be exempt since its annual premium payable does not exceed 5 lakh rupees for the previous year. ठीक है, consequently, consider, uh, uh, and also does not exceed 10% of the actual capital sum assured. Consequently, consideration received under section, uh, under LIPB alone would not be exempt. ठीक है, तो LIPB से जो consideration मिलेगी वो taxable हो जाएगी। आओ इधर देखो, example 6, let's see, I hope समझ में आ रहा होगा, मजा आ रहा होगा। ठीक है, और वीडियो को लाइक कर दिया होगा। तीन LIPs के बारे में यहां पर बात होगी। Date of issue 1 April 23, 1 April 23, 1 April 23। ठीक है, सम अश्योर्ड 10 लाख, 35 लाख, 60 लाख। एनुअल प्रीमियम LIP A का 1 लाख रुपए। क्या 10% क्रॉस हुआ? नहीं। क्या 5 लाख क्रॉस हुआ? नहीं। मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा एग्जेम्प्ट होगा? हाँ। 35 लाख रुपीस का सम अश्योर्ड है, एनुअल प्रीमियम 3,50,000 रुपीस। क्या 10% क्रॉस हुआ? नहीं। क्या 5 लाख क्रॉस हुआ? नहीं। मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा एग्जेम्प्ट।
साठ लाख रुपए इसका सम अश्योर्ड है और एनुअल प्रीमियम है सिक्स लाख रुपीस। क्या दस परसेंट क्रॉस हुआ? नहीं। क्या पांच लाख क्रॉस हुआ? हाँ। मेच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा टैक्सेबल, ठीक है, मेच्योरिटी पर मिलने वाला टैक्सेबल। तो सी से जो पैसा मिलेगा that would not be exempt under section ten ten D, ठीक है। ए और बी से जो मिलेगा वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा under section ten ten D. I hope simple लग रहा होगा सबको अभी, ठीक है। आओ इधर देखते हैं, चार एलआईपीज के बारे में बात हो रही है यहां पर, ठीक है। डेट ऑफ इशू है फर्स्ट अप्रैल 22, फर्स्ट अप्रैल 22। तो फर्स्ट अप्रैल 22 को जब इशू किया है तो is this an eligible LIP? No, this is not an eligible LIP. ये first April 23, 23, 23, these three are eligible LIPs, ठीक। सम अश्योर्ड पचपन लाख, एक्स के बारे में बात करते हैं, सम अश्योर्ड पचपन लाख। यहां पर एनुअल प्रीमियम आपने दिया फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। क्या दस परसेंट क्रॉस कर रहा है? नहीं। क्या पांच लाख क्रॉस कर रहा है? हाँ। लेकिन क्या पांच लाख क्रॉस करने वाली लिमिट को हम लोगों का यहां पर देखना है? नहीं, because this is not an eligible LIP. ये फर्स्ट अप्रैल 23 से पहले इशू हुई है, ठीक है। तो यहां पर फर्स्ट अप्रैल 23 से पहले इशू होने वाली पॉलिसीज में हम सिर्फ इतना देखते हैं कि जो एनुअल प्रीमियम है वो ten percent of the sum assured से ज्यादा नहीं होना चाहिए। इस वाले केस में ज्यादा नहीं है, तो एक्स के मैच्योरिटी पर जितना भी पैसा मिलेगा कंप्लीटली एग्जेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। तो the consideration received under LIP X would be exempt under section ten ten D, ठीक। ए के बारे में बात करते हैं, दस लाख रुपए सम अश्योर्ड है, एनुअल प्रीमियम एक लाख रुपए, क्या दस परसेंट क्रॉस हुआ? नहीं। क्या पांच लाख क्रॉस हुआ? नहीं। तो मैच्योरिटी पर जितना पैसा मिलेगा कंप्लीटली एग्जेम्प्ट, ठीक है, कंप्लीटली एग्जेम्प्ट, राइट, ओके। उसके बाद आप इधर देखो, बी को देखो, पैंतीस लाख रुपए, साढ़े तीन लाख रुपए, पैंतीस लाख रुपए और साढ़े तीन लाख रुपए, ठीक है। अब ये साढ़े तीन लाख रुपए क्या दस परसेंट क्रॉस कर रहा है? नहीं। क्या पांच लाख क्रॉस कर रहा है? नहीं, ठीक है। तो मैच्योरिटी पर मिलने वाला पूरा पैसा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। सी को देखो, साठ लाख रुपए और छह लाख रुपए, क्या दस परसेंट क्रॉस कर रहा है? नहीं। क्या पांच लाख क्रॉस कर रहा है? हाँ। मैच्योरिटी पर मिलने वाला पैसा टैक्सेबल होगा, एग्जेम्प्ट नहीं होगा, ठीक। तो consequently consideration received under LIP C alone would not be exempt, ठीक है। बाकी जो भी एक्सप्लेनेशन है उसको आप लोग देख लीजिएगा, आपको उस एक्सप्लेनेशन को वैसे ही लिखना होगा, ठीक है। एक्सप्लेनेशन आप लोगों को वैसे ही लिखना होगा जैसे यहां पर दिया हुआ है। चलो, सिचुएशन टू जो है वो ऐसी है कि आपके पास, आपके पास एक से ज्यादा एलिजिबल एलआईपीज थी, ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना इसको। आपके पास एक से ज्यादा एलिजिबल एलआईपीज थी, राइट, और उन सभी एलिजिबल एलआईपीज का जो प्रीमियम है वो पांच लाख रुपए से ज्यादा जा रहा था, मिलाकर मिलाकर सबका पांच लाख रुपए से ज्यादा जा रहा था। हो सकता है इंडिविजुअली किसी का पांच लाख से ज्यादा ना जा रहा हो, राइट। और किसी एक साल, किसी एक साल आपको किसी एक पॉलिसी से मैच्योरिटी में पैसा मिला और आपने उसका टेन टेन डी में एग्जेम्पशन क्लेम कर लिया, ठीक है, आपने इसका टेन टेन डी में एग्जेम्पशन क्लेम कर लिया। अब मैं ये ऐसे बता रहा हूं ना तो आपको उतना समझ में नहीं आएगा, एग्जाम्पल्स देखेंगे तो आपको और क्लैरिटी के साथ समझ में आएगा। तो एक बार मैं इसको पढ़ता हूं, ठीक है, पढ़वाता हूं, उसके बाद मैं एग्जाम्पल समझाता हूं। देखो, consideration has been received by the assessee under any one or more eligible LIPs, ठीक है, मतलब फर्स्ट अप्रैल 23 के बाद इशू हुई हुई LIPs को एलिजिबल LIPs बोल रहे हैं, during any previous year preceding the current previous year. Current previous year से पहले किसी एक प्रीवियस ईयर में उससे कुछ पैसा मिल चुका था and it has been claimed to be exempt under section ten ten D. और किसी दूसरी पॉलिसी से जो भी पैसा मिला था, सपोज मेरे पास दो पॉलिसीज हैं, ठीक है, दोनों एलिजिबल LIPs हैं, राइट। अब प्रीवियस ईयर पहले, मतलब अभी uh, मान लो थर्टी थ्री थर्टी फोर के बारे में बात कर रहे हैं, नॉट twenty three twenty four, thirty three thirty four के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। मान लो थर्टी टू थर्टी थ्री में कोई एक पॉलिसी मैच्योर हो गई थी, उससे मिला हुआ पैसा मैंने एग्जेम्पशन क्लेम कर लिया था, ठीक है। तो अब थर्टी थ्री थर्टी फोर में जो दूसरी पॉलिसी मिलेगी उसका क्या होगा, ठीक है। तो आपके दिमाग में आ रहा होगा सर इन दोनों का आपस में कनेक्शन ही क्या हुआ, अभी देखेंगे, अभी एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा। Such eligible LIPs are referred to as earlier exempt eligible LIPs, यानी ट्रिपल ई LIPs, ठीक है। तो अभी तक हम लोग बात कर रहे थे क्या, एलिजिबल LIPs। एलिजिबल LIPs वो सारी LIPs जो फर्स्ट अप्रैल 23 के बाद इशू हुई हैं। लेकिन अगर कोई ऐसी एलिजिबल LIPs हैं जो कि फर्स्ट अप्रैल 23 के बाद इशू हुई हैं और उनमें हम पहले कभी एग्जेम्पशन ले चुके हैं, तो उसको अर्लियर एग्जेम्प्ट एलिजिबल LIPs बोलेंगे, ट्रिपल ई LIPs, ठीक है। आओ अब देखो, <clears throat> where the assessee has received consideration during the current previous year under one eligible LIP only, ठीक है। अगर सिर्फ एक, इसको छोड़ो, एग्जाम्पल से आपको समझाता हूं, ठीक है। एग्जाम्पल से मैं आपको समझाऊंगा, उसके बाद ये सारी चीजें आप दोबारा पढ़ लोगे। जितना हम लोग अभी इसको वन और टू को पढ़ेंगे ना, उतना ज्यादा हम कंफ्यूज होंगे, ठीक है। तो लेट्स लुक एट एग्जाम्पल्स। तीन एग्जाम्पल्स हैं, बहुत तगड़े एग्जाम्पल्स हैं, सब कुछ एकदम क्लियर हो जाएगा। आओ देखो, we have X A B C, चार एलिजिबल LIPs हैं, ठीक है, चार लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज हैं, फर्स्ट अप्रैल 23, फर्स्ट अप्रैल 24, 24, 24, ठीक है। अब आप इधर देखो, 45 lakhs, 10 lakhs, 15 lakhs, 60 lakhs, ठीक है। इसका प्रीमियम 4,50,000, इसका 1 लाख, इसका 150 और इसका 6 लाख। हम देख सकते हैं कि चारों में से किसी भी पॉलिसी का जो प्रीमियम है वो उसके सम अश्योर्ड के 10% से ऊपर तो नहीं ही है। एक पंगा यहां पर तो क्लियर हुआ। चार LIPs हैं, चारों में से किसी भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का जो एनुअल प्रीमियम है वो उसके सम अश्योर्ड के 10% से ऊपर तो नहीं है, ठीक। अब आओ देखो, फर्स्ट नवंबर 2033 को, फर्स्ट नवंबर 2033 को पॉलिसी मैच्योर हुई एक्स, और इससे हमें पैसा मिला कितना? 50 लाख रुपए इससे हमें पैसा मिला। अब आप इधर देखो, क्या ये 50 लाख रुपए एग्जेम्प्ट होगा या टैक्सेबल होगा अंडर सेक्शन 10(10D? बहुत ध्यान से सुनना। 45 लाख रुपीस का सम अश्योर्ड था, 4,50,000 रुपीस का आपने, अ, प्रीमियम दिया था। क्या प्रीमियम 10% क्रॉस कर रहा था? नहीं। क्या प्रीमियम 5 लाख क्रॉस कर रहा था? नहीं। तो क्या 10(10D का एग्जेम्पशन मिलेगा? यस, 10(10D का एग्जेम्पशन मिल जाएगा, 10(10D का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। ठीक, अब फर्स्ट नवंबर 2034 को, 34 को ये क्या हो गया? ये 33 को मिल गया, यानी previous year 33-34, this happened in previous year 33-34। ठीक है, now we are in previous year 34-35, now we are in previous year 34-35। Previous year 34-35 में पॉलिसी ए से मुझे 12 लाख रुपए मिले, पॉलिसी ए से मुझे 12 लाख रुपए मिले। अब आप में से कई सारे लोगों के मन में आ रहा होगा कि सर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, देखो 10 लाख रुपए की पॉलिसी थी, ठीक है, 1 लाख रुपए का प्रीमियम था। इंडिविजुअली कंसिडर करते हैं, इंडिविजुअली कंसिडर करेंगे, क्या पॉलिसी का प्रीमियम 5 लाख रुपीस को क्रॉस कर, किया है? नहीं किया है। क्या पॉलिसी का प्रीमियम 10% ऑफ the sum assured को क्रॉस किया है? नहीं किया है। तो पॉलिसी ए से मिलने वाला ये जो 12 लाख रुपए है, ये कंप्लीटली एग्जेम्प्ट हो जाएगा, ऐसा आप लोगों को लग रहा होगा। But my point is, my point is, let's think about एक बार प्रीवियस ईयर 30-31, एक बार प्रीवियस ईयर 30-31 के बारे में बात करते हैं, ठीक है। एक बार हम प्रीवियस ईयर 30-31 के बारे में बात करते हैं। क्या प्रीवियस ईयर 30-31 में एक्स का 4,50,000 रुपीस पे किया गया होगा? हाँ, ठीक है, क्योंकि ये 23 को ले ली गई थी और 33 को मैच्योर हुई है, तो 30-31 में तो ये थी। 30-31 में क्या इसका 4,50,000 रुपीस पे किया गया होगा? हाँ। क्या ए का 1 लाख रुपए पे किया गया होगा? क्या ए का 1 लाख रुपए पे किया गया होगा? हाँ। ये 24-25 में इशू कर ली गई थी और ये 34-35 में मैच्योर हो रही है, तो 30-31 में तो ये थी ना, ठीक है, तो 30-31 में इसका भी 1 लाख रुपया पे किया गया होगा, इसका 1 लाख रुपया पे किया गया होगा, ठीक है। मजे की बात देखो, 30-31 में जो आपने एग्रीगेट प्रीमियम पे किया एक्स और ए का मिलाकर, वो 5 लाख क्रॉस कर गया, ठीक है। 30-31 में, प्रीवियस ईयर 30-31 में जो आपने एग्रीगेट प्रीमियम पे किया एक्स और ए का मिलाकर, वो 5 लाख क्रॉस कर गया।
राइट, वो आपका 5 लाख रुपीस क्रॉस कर गया है। And the same happened in previous year 24 25, 25 26, 26 27, 28 29, 30, 29 30, 30 31, 32 33, ठीक है, 30, इवन इन 33 34, 33 34 में भी आपने थोड़ा बहुत प्रीमियम पे किया होगा, ठीक है। तो जिन सालों में एक्स और ए दोनों थी, जितने भी सालों में एक्स और ए दोनों थी, इन दोनों का प्रीमियम मिलाकर 5 लाख रुपीस क्रॉस कर गया। यस, 5 लाख रुपीस क्रॉस कर गया। अब सुनना मेरी बात बहुत ध्यान से, इन दोनों का मिलाकर 5 लाख रुपीस क्रॉस कर गया और इसमें से आपने एक्स का एग्जेम्पशन ले लिया under section 10(10D in the previous year 33-34, ठीक है। इसमें से आपने 10(10D का एग्जेम्पशन ले लिया, इसमें से आपने 10(10D का एग्जेम्पशन ले लिया इन द प्रीवियस ईयर 33-34। तो एक एलिजिबल एलआईपी, चार एलिजिबल एलआईपीज हैं, जिनमें से एक एलिजिबल एलआईपी का आप अर्लियर एग्जेम्पशन ले चुके हो। तो ये क्या हो गई, ये हो गई अर्लियर एग्जेम्प्टेड एलिजिबल एलआईपी, ये हो गई अर्लियर एग्जेम्प्टेड एलिजिबल एलआईपी, ठीक है। अब क्या आपको ए का एग्जेम्पशन मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं। क्या आपको बी का एग्जेम्पशन मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं। आप एक सेकंड के लिए ए को हटा दो पिक्चर से, अगर ए को हटा दो, आप सिर्फ बी को देखो तो भाई साहब बी का प्रीमियम और एक्स का प्रीमियम मिलाकर भी 5 लाख क्रॉस कर रहा है। बी का प्रीमियम और एक्स का प्रीमियम मिलाकर भी 5 लाख क्रॉस कर रहा है और आप ऑलरेडी एक्स का बेनिफिट ले चुके हो, आप ऑलरेडी एक्स का एग्जेम्पशन ले चुके हो। अगर आप ऑलरेडी एक्स का एग्जेम्पशन ले चुके हो तो बी का भी जितना भी आपको पैसा मिलेगा वो एलिजिबल नहीं होगा फॉर एग्जेम्पशन, वो एग्जेम्प्ट नहीं होगा। सी के बारे में बात करें तो सी तो पहले से ही एग्जेम्प्ट नहीं था क्योंकि इसका जो एनुअल प्रीमियम है वो 5 लाख रुपीस क्रॉस कर रहा था, ठीक है। सी वैसे ही एग्जेम्प्ट नहीं होगा क्योंकि इसका जो एनुअल प्रीमियम है वो 5 लाख रुपीस क्रॉस कर रहा था। मैं एक बार ये वाला एग्जांपल आपको फिर से समझा रहा हूं, ठीक है, एक बार ये वाला एग्जांपल फिर से समझा रहा हूं, बाकी चिंता करने की बात नहीं है क्योंकि आगे इस टाइप के और एग्जांपल्स भी हैं, ठीक। हमारे पास चार एलिजिबल एलआईपीज हैं, हमारे पास चार एलिजिबल एलआईपीज हैं। अभी तक हम जितने भी क्वेश्चंस कर रहे थे उसमें क्या हो रहा था कि सारी की सारी जो एलिजिबल एलआईपीज थी वो एक ही साल में मैच्योर हो रही थी, तो सबका पैसा हमें एक ही साल मिल रहा था। तो जिस साल पैसा मिल रहा था उससे पहले किसी भी साल में कोई एग्जेम्पशन वाला पंगा ही नहीं था, ठीक है। लेकिन इस वाले क्वेश्चन में क्या है कि जिस साल हमें ए, बी और सी का पैसा मिल रहा है उससे एक साल पहले हमें एक्स का पैसा मिला है और हम इसमें 10(10D का एग्जेम्पशन ले चुके हैं, even though aggregate premiums 5 lakh cross कर रहे थे, इवन दो एग्रीगेट प्रीमियम्स 5 लाख क्रॉस कर रहे थे, इंडिविजुअल प्रीमियम्स 5 लाख क्रॉस नहीं कर रहे थे, लेकिन एग्रीगेट प्रीमियम्स 5 लाख क्रॉस कर रहे थे, ठीक। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर आपके पास चार एलिजिबल एलआईपीज हैं, फर्स्ट अप्रैल 23 वाली, 24, 24, 24 वाली, ठीक है, 45, 10, 15 और 60। किसी का भी एनुअल प्रीमियम 10% ऑफ द सम अश्योर्ड से ज्यादा नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, जो पॉलिसी सी है, जो पॉलिसी सी है उसका सम, उसका जो प्रीमियम है वो 5 लाख रुपीस से ज्यादा है, ठीक है। तो ये तो एनीवे टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट नहीं ही होगा, ये तो कभी भी जब भी मिलेगा तो ये टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट नहीं होगा, ठीक। एक्स से हमें पैसा मिला फर्स्ट नवंबर 2023 को, ठीक है। हमने एक्स का बेनिफिट ले लिया टेन टेन डी में, हमने एक्स का बेनिफिट ले लिया टेन टेन डी में। ए का हमें पैसा मिला 34 में, ठीक है, लेकिन क्योंकि ए और एक्स का पैसा मिलाकर, प्रीमियम मिलाकर 5 लाख क्रॉस कर रहा था और मैं एक्स का बेनिफिट ऑलरेडी ले चुका था, मैं एक्स का बेनिफिट ऑलरेडी ले चुका था, तो इसलिए अब मुझे ए का बेनिफिट नहीं मिलेगा, अब मुझे ए का बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। मैं बी के बारे में बात करता हूं, मैं बी के बारे में बात करता हूं, ठीक है। बी और एक्स का मिलाकर, बी और एक्स का मिलाकर भी 5 लाख क्रॉस कर रहा था, 450 प्लस 150, ठीक है, 5 लाख क्रॉस कर रहा था, तो इसीलिए 6 लाख हो गया ना, तो इसलिए, और क्योंकि मैं एक्स का एग्जेम्पशन ऑलरेडी ले चुका हूं, तो अब मुझे बी का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, मुझे बी का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। हाँ, अगर मान लो एक्स का मुझे पैसा मिला होता प्रीवियस ईयर 33 34 में, और मैं एक्स का बेनिफिट टेन टेन डी में नहीं लेता अपनी मर्जी से, मैं एक्स का बेनिफिट टेन टेन डी में अपनी मर्जी से नहीं लेता, तो क्या मैंने अर्लियर इसका एलिजिबल क्लेम किया, अर्लियर मैंने एग्जेम्पशन क्लेम किया? नहीं। तो अब मुझे ए या बी में से चॉइस होती, ठीक है, अब मुझे ए या बी में से चॉइस होती कि अब बताओ भाई ए का बेनिफिट लेना है, ए का एग्जेम्पशन लेना है या बी का एग्जेम्पशन लेना है, ठीक है। अब चॉइस होती कि मुझे ए का एग्जेम्पशन लेना है, बी का एग्जेम्पशन लेना है। आओ एक बार पढ़ते हैं, एक बार फिर से मैं आऊंगा इस पर। ये हो गया eligibility for exemption. The consideration under LIPX would be exempt under section 10(10D in the previous year 33-34 since the annual premium does not exceed 5 lakh rupees and also does not exceed 10% of the actual capital sum assured. Done. In this case, the aggregate of annual premium payable, uh, for LIPA, LIPB and LIPC along with premium LIPX exceeds 5 lakh rupees during the term of these policies. ठीक है? The aggregate of annual premium payable for LIPA and LIPX also exceeds 5 lakh rupees during the term of the policies. Consequently, the consideration received under LIPA, LIPB, LIC, uh, LIPC would not be exempt under section 10(10D for in the assessment year 35-36.
ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अच्छा, मैंने इसमें एक चीज और बताई थी कि मान लो एल आई पी एक्स का बेनिफिट नहीं लिया होता, टेन टेन डी में उसका एग्जेम्पशन नहीं लिया होता तो क्या होता, तो उसको अभी आगे वाले एग्जाम्पल्स में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, आओ एग्जाम्पल 9 पर आओ। देखो फर्स्ट अप्रैल 23, फर्स्ट अप्रैल 24, फर्स्ट अप्रैल 24, फर्स्ट अप्रैल 24। ठीक है, सम अश्योर्ड कितना कितना है, 25, 20, 25, 60। प्रीमियम्स 2.5, 2, 2.5, 6। किसी का भी प्रीमियम 10% ऑफ द सम अश्योर्ड से ज्यादा नहीं है। ठीक है, किसी का भी प्रीमियम 10% ऑफ the sum assured से ज्यादा नहीं है, लेकिन इसका 5 लाख से ज्यादा है, इसका 5 लाख से ज्यादा है, तो इसमें तो टेन टेन डी का बेनिफिट कभी भी नहीं मिलेगा। ठीक है, इसमें तो टेन टेन डी का बेनिफिट कभी भी नहीं मिलेगा। ठीक है, लेकिन एक्स, ए और बी में मिल सकता है। ठीक है, अब एक्स जो है मैच्योर हुई फर्स्ट नवंबर 23, 33 को और इसको 30 लाख रुपया मिला। क्या टेन टेन डी का एग्जेम्पशन मिलेगा? बिल्कुल मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, बिल्कुल टेन टेन डी का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। ठीक है, अच्छा, अब ए मैच्योर हुई है 34 को, ए मैच्योर हुई है 34 को। अब सुनो, क्या एक्स और ए का प्रीमियम मिलाकर 5 लाख रुपीस क्रॉस कर रहा है? सुनना मेरी बात, क्या एक्स और ए का प्रीमियम मिलाकर 5 लाख रुपीस क्रॉस कर रहा है? नहीं। अगर मैं एक सेकंड के लिए ए को हटा दूँ और मैं बी को देखता हूँ, तो क्या एक्स और बी का प्रीमियम मिलाकर 5 लाख रुपीस क्रॉस कर रहा है? नहीं, ये एग्जैक्ट 5 लाख रुपीस आ रहा है, एग्जैक्ट 5 लाख रुपीस आ रहा है। ठीक है, तो जो एग्रीगेट प्रीमियम है वो एग्जैक्ट 5 लाख रुपीस आ रहा है एक्स और बी का, और एग्जैक्ट 5 लाख रुपीस आ रहा है एक्स और ए का। ठीक है, तो अब हमारे पास ऑप्शन है, अब हमारे पास ऑप्शन है, एक्स का बेनिफिट तो मैं टेन टेन डी में पहले ही ले चुका हूं। ठीक है, एक्स का बेनिफिट मैं टेन टेन डी में पहले ही ले चुका हूं। सी का मेरे को टेन टेन डी में कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला है, सी का मुझे टेन टेन डी में कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। अब मेरे पास ऑप्शन है कि मैं ए का बेनिफिट लूँ या मैं बी का बेनिफिट लूँ। ठीक है, अब मेरे पास ऑप्शन है कि मैं ए का बेनिफिट लूँ या मैं बी का बेनिफिट लूँ। क्यों? क्योंकि एक्स और ए दोनों मिलाकर 5 लाख क्रॉस नहीं कर रहा है, और बी भी अगर देखा जाए एक्स और बी दोनों मिलाकर 5 लाख क्रॉस नहीं कर रहा है। तो जाहिर सी बात है मैं किसका बेनिफिट लेना चाहूँगा, मैं बी का बेनिफिट लेना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पर मुझे ज्यादा पैसा मिल रहा है, यहाँ पर मुझे 38 लाख रुपीस मिल रहा है, मैं ऑब्वियसली बी का बेनिफिट लेना चाहूँगा। आओ पढ़ते हैं इसको। Consideration under LIP X would be exempt under section 1010D in the previous year 33-34 since the annual premium does not exceed 5 lakh rupees and also does not exceed 10% of the actual capital sum assured. In this case, aggregate of the annual premium, uh, for LIP A, LIP B, LIC, uh, LIPC along with premium of LIPX exceeds 5 lakh rupees during the term of these policies. However, the consideration received under LIPs A or B, any one, can be claimed as exempt under section 1010D in the previous year 35-36. In the previous year 35, in the sorry, in the assessment year 35-36.
If the consideration received under LIP A is claimed to be exempt as aggregate of the annual premium of LIP X and A does not exceed 5 lakh rupees in any of the previous years, the consideration received under LIP B would not be exempt. ठीक है, अगर आपने मान लो A का एग्जेम्पशन क्लेम किया तो B में एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, अगर आपने B का एग्जेम्पशन क्लेम किया तो A का आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। ठीक है, If the consideration received under LIP B is claimed to be exempt as the aggregate of annual premium payable for LIP X and B did not exceed 5 lakh rupees in any of the previous years, the consideration received under LIP A would not be exempt. ठीक है, exemption for consideration received LIP B is preferred as it is more beneficial to the assessee. ठीक है, एक ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट। अब देखो जो बात अभी मैं आपको एग्जांपल 8 में भी बता रहा था वो चीज यहां पर लिखी हुई है। क्या? If the consideration under LIP X was not claimed to be exempt under 1010D in assessment year 23-24, ठीक है, यहां पर LIP X का अगर मान लो मैं यहां पर 1010D में एग्जेम्पशन नहीं क्लेम करता तो क्या होता? Then the consideration received under LIP A and LIP B would be exempt in under section 1010D in assessment year 35-36, since the aggregate of the annual premium payable for LIPs A and B together did not exceed 5 lakh rupees in any of the previous year during the term of these two policies. However, the most beneficial treatment is to claim LIP X and B as exempt. क्या बोल रहा है? ये बोल रहा है कि अगर मान लो आपको X से मैच्योरिटी पर ये जो 30 लाख रुपया मिला, X की मैच्योरिटी पर ये जो आपको 30 लाख रुपया मिला, आप इसका एग्जेम्पशन नहीं क्लेम करते तो आपको A और B दोनों का एग्जेम्पशन मिल जाता। आपको A और B दोनों का एग्जेम्पशन मिल जाता क्योंकि दोनों का एवरेज प्रीमियम, अगर दोनों का प्रीमियम अगर हम मिला भी दें तब भी वो 5 लाख क्रॉस नहीं कर रहा है। ठीक है, लेकिन फिर उसने बताया कि यार बेनिफिशियल तो देखो X और B ही रहेगा, बेनिफिशियल तो X और B का ही एग्जेम्पशन क्लेम करना रहेगा क्योंकि इसमें 30 लाख मिल रहा है, इसमें 38 लाख मिल रहा है। ठीक है, तो बेनिफिशियल तो यही होगा। आओ एक और एग्जांपल देखते हैं। ठीक है, it may be noted that in every case consideration received from LIP C would not be exempt. ठीक है, ये तो है ही। आओ एग्जांपल 10 देखते हैं, और इंटरेस्टिंग है ये, और इंटरेस्टिंग है। ठीक है, अब इसमें 5 लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज है, 23, 23, 24, 24, 24। Let's see, sum assured 20, 20, 20, 30, 60। Okay, premiums देखते हैं, प्रीमियम्स देखते हैं, 2, 2, 2, 3, 6। मजे की बात है, कोई भी प्रीमियम 10% को क्रॉस नहीं कर रहा है, कोई भी प्रीमियम 10% को क्रॉस नहीं कर रहा है। लेकिन हाँ, सी जो है उसको तो आप हटाई दो क्योंकि इसका प्रीमियम 5 लाख क्रॉस कर गया, तो ये 10 10 डी में कोई एग्जेम्प्ट नहीं होगा। ठीक है, इसको तो हटाई दो, ये तो बेकार है। ठीक है, सबसे पहले 1 जुलाई 2033 को LIP X को हमने सरेंडर किया और 12 लाख रुपए मिले, और 12 लाख रुपए मिले। ठीक है, अब क्या ये 12 लाख रुपए जो मिले ये एग्जेम्प्ट होगा? हाँ, ऑफ कोर्स एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो the consideration under LIP X would be exempt under section 1010D since the annual premium does not exceed 5 lakh rupees and also does not exceed 10% of the actual capital sum assured. ठीक है, Y mature हुई फर्स्ट नवंबर 2034 को और 24 लाख रुपए मिले। अब मुझे एक बात बताओ, क्या X और Y का जो प्रीमियम है वो 5 लाख को क्रॉस कर रहा था? नहीं, वो क्रॉस नहीं कर रहा था। अगर ये 5 लाख को क्रॉस नहीं कर रहा था तो क्या Y की मैच्योरिटी पर मिलने वाला 24 लाख रुपए पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा? बिल्कुल एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ठीक है, Y की मैच्योरिटी पर मिलने वाला 24 लाख रुपए पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। The consideration received under LIP Y would be exempt under section 1010D in assessment year 35-36 since the aggregate of annual premium for LIP X and Y does not exceed 5 lakh rupees and annual premium payable for LIP Y does not exceed 10% of the actual capital sum assured. ठीक है, अब मुझे बताओ A और B मैच्योर हुई है फर्स्ट नवंबर 2035 को, ठीक है, A और B मैच्योर हुई है फर्स्ट नवंबर 2035 को, क्या किसी में भी, क्या A में या B में एग्जेम्पशन का स्कोप है? नहीं। क्यों नहीं स्कोप है? क्योंकि आपने X और Y का एग्जेम्पशन पहले क्लेम कर लिया है, आपने X और Y का एग्जेम्पशन पहले क्लेम कर लिया है। अब अगर आप A का क्लेम करना चाहते हो, अब अगर आप A का क्लेम करना चाहते हो तो देखो इन तीनों का मिलाकर 5 लाख को क्रॉस कर गया, ठीक है। अब अगर आप B का क्लेम करना चाहते हो तो देखो X, Y और B का मिलाकर 5 लाख को क्रॉस कर गया, ठीक है। तो आप ऑलरेडी क्योंकि X और Y का एग्जेम्पशन क्लेम कर चुके हो, इसलिए अब आपको A और B का, अ, वो नहीं मिलेगा, A और B का आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आपने X और Y का पहले क्लेम नहीं किया होता तो A और B का आपको मिल सकता था। ठीक, देखते हैं। The consideration received under LIPs A, ULIP B and ULIP C would not be exempt under section 1010D since aggregate of annual premium for these policies and LIP X and Y exceed 5 lakh rupees. Alternative treatment देखो, alternative treatment देखो। If the consideration or surrender under LIP X was not claimed to be exempt under section 1010D, ठीक है, X वाला हमने 1010D में क्लेम नहीं किया होता, then the consideration received under LIP Y would be exempt and the consideration received under LIP A or LIP B can be exempt under section 1010D in assessment year 36-37। मतलब क्या हुआ, ये कह रहा है कि अगर आपने X, अगर आपने, अगर आपने इसका एग्जेम्पशन नहीं लिया होता, अगर आपने इसका एग्जेम्पशन नहीं लिया होता तो हम इसका तो लेते ही लेते, ठीक है, और इसके साथ साथ A का या B का और ले लेते। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको और इसको जोड़ूं तब भी 5 लाख से ज्यादा नहीं आ रहा, और अगर मैं इसको और इसको जोड़ूं तब भी वो 5 लाख से ज्यादा नहीं आ रहा है। ठीक है, अगर X का मैं बेनिफिट नहीं लेता तो, अगर मैं X का बेनिफिट नहीं लेता तो Y का बेनिफिट लेता, मैं Y का बेनिफिट लेता, और फिर Y और A का बेनिफिट, तो फिर या तो मैं A का बेनिफिट ले सकता था या फिर मैं B का बेनिफिट ले सकता था। ठीक है, क्योंकि जिसका बेनिफिट मैंने लिया उसके साथ मिलाकर हमें प्रीमियम्स देखने होते हैं कि वो 5 लाख से ऊपर तो नहीं जा रहा है। ठीक, If the consideration received under LIP A is claimed to be exempt as aggregate of the annual premium of LIP Y and A did not exceed 5 lakh rupees for any of the previous year, तो LIP B would not be exempt. ठीक, if the consideration received under LIP B is claimed to be exempt, then the consideration LIP A would not be exempt. ठीक है, exemption for consideration received under LIP B is preferred as it is more beneficial to the assessee. तो B वाला जो है, इसमें आपको ज्यादा पैसा मिल रहा है, इसका आपको क्लेम करना चाहिए अगर आपने X का बेनिफिट नहीं लिया है तो। आगे देखो, आगे देखो, if the consideration on surrender of LIP X and maturity of LIP Y were not claimed to be exempt under section 10(10D in assessment year 34, 35, 35, 36 respectively, then the consideration received under both LIP A and LIP B would be exempt under section 30, uh, uh, under, uh, the in the assessment year 36 37। ठीक है, क्या मतलब हुआ इसका? अभी हम लोग क्या कर रहे थे, अभी हम लोग बात कर रहे थे कि X का अगर मैंने एग्जेम्पशन लिया तो Y का एग्जेम्पशन मिलेगा क्या? मिलेगा। X और Y दोनों का ले लिया तो A और B का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। ठीक है, क्योंकि अगर मैं A को देखूं तो इन तीनों को मिला के 5 लाख से ऊपर जा रहा है एंड सो ऑन। अगर मान लो मैंने X का बेनिफिट नहीं लिया, X का एग्जेम्पशन नहीं लिया, Y का एग्जेम्पशन लिया, तो Y के साथ साथ या तो मैं A ले सकता हूं क्योंकि इन दोनों का मिलाकर 5 लाख से कम है, लेकिन हाँ इन तीनों का मिलाया तो 5 से ऊपर चला गया, ठीक है, इसलिए तीनों का नहीं ले सकता। या फिर मैं Y के साथ B का ले सकता हूं क्योंकि इन दोनों का मिलाकर भी 5 लाख से ऊपर नहीं जा रहा है। लेकिन अगर मैं X का भी नहीं लेता हूं, Y का भी नहीं लेता हूं, तो मैं A और B दोनों का ले सकता हूं क्योंकि दोनों का प्रीमियम मिलाकर 5 लाख से ऊपर नहीं जा रहा है। ठीक है, दोनों का प्रीमियम मिलाकर 5 लाख से ऊपर नहीं जा रहा है, तो मैं A और B दोनों का ले सकता हूं। C का बेनिफिट आपको कभी भी नहीं मिलेगा क्योंकि प्रीमियम 5 लाख से ऊपर है। ठीक, It may be noted that in every case consideration received under LIPC would not be exempt under section 10 10D. ठीक है, ये भी हो गया। क्लैरिफिकेशन ऑन GST कंपोनेंट। अब देखो यहां पर और बोला गया है कि जितना भी प्रीमियम आप पे कर रहे हो उस पर GST को हम कंसिडर नहीं करेंगे, मतलब वो एक्सक्लूडिंग ऑफ GST देखेंगे। ठीक है, It is also clarified by CBDT that the premium payable या aggregate premium payable for life insurance policy other than a ULIP issued on or after 1st April 23 for any previous year would be exclusive of the amount of GST payable on such premium. अगर आपको प्रीमियम पे कर, आपको प्रीमियम के साथ साथ कुछ GST भी पे करना है, आपको सपोज 100 रुपए प्रीमियम देना है और 18 रुपए आपका GST है, तो ऐसा नहीं बोल देना कि हम मैंने तो 118 रुपए का प्रीमियम पे किया। ठीक है, प्रीमियम वाला अमाउंट 100 रुपए ही कंसिडर किया जाएगा, प्रीमियम वाला अमाउंट 100 रुपए ही कंसिडर किया जाएगा। आओ इधर देखो, calculation of premium on term life insurance policy. Term life insurance policy क्या होती है? टर्म लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी होती है कि सपोज किसी बंदे ने अपनी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली और वो टर्म लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली, तो उसके नॉमिनी को पैसा मिलेगा जब इस बंदे की डेथ हो जाएगी। तो नॉर्मल लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी क्या होती है? अगर मान लो किसी एक बंदे ने नॉर्मल लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली, वो पॉलिसी मैच्योर हो गई, उस बंदे की डेथ नहीं हुई, तो मैच्योरिटी पर उसको कुछ पैसा मिलेगा, ठीक है। टर्म लाइफ इंश्योरेंस में ये होता है कि इस टर्म के बीच में अगर आपकी डेथ हुई तभी आपके नॉमिनी को पैसा मिलेगा, अदरवाइज कुछ नहीं। अगर इस टर्म के बीच में आपकी डेथ नहीं हुई तो टर्म खत्म होने के बाद आपको कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे में बोला गया है कि जो 5 लाख से ऊपर वाला प्रीमियम है, ठीक है, ये वाली condition term life insurance policy पर अप्लाई नहीं होगी। मतलब टर्म लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी में प्रीमियम 5 लाख से ऊपर हो सकता है, फिर भी टेन टेन डी का एग्जेम्पशन मिल जाएगा अगर वो 10% ऑफ the sum assured से कम है तो। I will repeat this, I will repeat this. दो कंडीशंस देखनी है हमें, प्रीमियम 5 लाख से ऊपर नहीं होना चाहिए और प्रीमियम 10% ऑफ the sum assured से ऊपर नहीं होना चाहिए, ठीक है। पर टर्म लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज में ये जो 5 लाख वाली कंडीशन है ये नहीं है, ठीक है, 5 लाख वाली कंडीशन नहीं है। मतलब टर्म लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के, टर्म लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी में अगर नॉमिनी को एग्जेम्पशन चाहिए तो all you need to see is कि जो प्रीमियम पेड है वो 10% ऑफ the sum assured से ऊपर नहीं होना चाहिए, ठीक। It is further clarified by CBDT that the limit of 5 lakh rupees on amount of premium payable would not be applicable in case of term life insurance policy, that is, where sum under life insurance policy is only paid to the nominee in case of death of a person insured during the term of the policy and no amount is paid to anyone if the insured person survives the policy tenure. Hence, any sum received under a term insurance policy shall continue to be exempt under section 10(10D irrespective of the amount of the premium payable in respect of such policy. Further, the premium paid for such policies would not be counted for checking the limit of 5 lakh rupees on, uh, on amount of premium payable. ठीक। अब यहां पर यह बात हो रही है कि कितना पैसा आपका टैक्सेबल होगा, ये तो यहां पर बात हो गई। अच्छा, इसका मैंने एक एग्जांपल आपको छोटा सा तो दिया ही था, उसी का थोड़ा सा एक्सटेंडेड क्लैरिफिकेशन यहां पर आया है, ठीक है। मैंने भी आपको दिया था ना, थोड़ा सा छोटा सा एग्जांपल मैंने दिया था कि अगर आपको, आपका जो प्रीमियम है वो इस सेशन के स्टार्टिंग में मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि मैच्योरिटी पर जितना भी पैसा मिलेगा क्या वो पूरा का पूरा पैसा टैक्सेबल हो जाएगा? नहीं, वो पैसा minus the aggregate of premiums that you paid, जितनी आपकी अर्निंग है उतना ही टैक्सेबल होगा। तो उसी चीज को लेकर यहां पर एक क्लैरिफिकेशन दिया हुआ है, ठीक है। तो where any sum is received including the amount allocated by way of bonus at any time during the previous year under a life insurance policy other than a sum received under a ULIP received under a Keyman insurance policy which is not exempt under section 10(10D, the sum so received as exceeds the aggregate of the premium paid during the term of such life insurance policy and not claimed as deduction under any other provision of the Act computed in the prescribed manner would be chargeable to tax under the head income from other sources under section 56 to 12, sorry 13. ठीक है, इसका मैं एग्जा-, इसका एग्जाम्पल यहां पर क्लैरिफिकेशन में दिया नहीं है, मैं आपको अपने, अपनी तरफ से एग्जाम्पल बनाकर समझाऊंगा इसका।
ठीक है, accordingly the CBDT has by notification, uh, inserted rule 11 UA CA, ठीक है, to compute the income chargeable to tax under section 56 to 12, where any person receives at any time during any previous year any sum under such LIP, then the income chargeable to tax under section 56 to 12 during the previous year in which such sum is received has to be computed in the following manner. Has to be computed in the following manner. क्या देखो, where the sum is received for the first time under LIP during the previous year, पहली बार मिला है आपको, मैंने कोई पॉलिसी ली थी उससे मेरे को पहली बार पैसा मिला हुआ है, तो A minus B, income क्या होगी, A minus B. A क्या है, the sum और aggregate of sum received under LIP during the first previous year, और B क्या है, aggregate of premium paid during the term of the LIP till the date of receipt of the sum in the first previous year that has not been claimed as deduction under any provision of the act. Example, example देखो, एग्जाम्पल देखो, ठीक है, किसी ने अपनी पॉलिसी ली, किसी ने अपनी पॉलिसी ली, ठीक है, उसको मैच्योरिटी के टाइम पर सपोज मिल रहा है 60 लाख रुपीस, उसको मैच्योरिटी के टाइम पर मिल रहा है सपोज 60 लाख रुपीस, उसने प्रीमियम पे किया, ये 10 साल की पॉलिसी थी, 10 साल की पॉलिसी थी, चलो फर्स्ट अप्रैल 2023 को पॉलिसी ली गई, ठीक है, अब फर्स्ट अप्रैल 2033 को, अच्छा यहां पर मैं लिख देता हूं सम अश्योर्ड था let's say 60 lakh rupees, sum assured था let's say 60 lakh rupees, और एनुअल प्रीमियम कितना था, annual premium let's say annual premium कितना था, आ, 6 लाख रुपीस, ठीक है, एनुअल प्रीमियम कितना था, एनुअल प्रीमियम आपका 6 लाख रुपीस हो गया था। अब आपको फर्स्ट अप्रैल 2033 को कितना पैसा मिला, आपको फर्स्ट अप्रैल 2033 को कितना पैसा मिला, let's say आपको 70 लाख रुपीस मिला, let's say आपको 70 लाख रुपीस मिला। क्या ये पैसा टैक्सेबल होगा? बिल्कुल टैक्सेबल होगा, टेन टेन डी का एग्जेम्पशन तो मिले, नहीं मिलेगा, क्योंकि एनुअल प्रीमियम 6 लाख रुपए है, एनुअल प्रीमियम 5 लाख रुपए से ज्यादा है, एनुअल प्रीमियम 5 लाख रुपए से ज्यादा है। लेकिन एक बात बताओ मुझे, टैक्सेबल अमाउंट कितना होगा? टैक्सेबल अमाउंट होगा 70 लाख माइनस 6 लाख इंटू 10, 60 लाख। आपने 10 साल तक प्रीमियम दिया ना, आपने 10 साल तक प्रीमियम दिया तो उसको हमने माइनस किया यहां पर, 10 लाख रुपए आपका टैक्सेबल अमाउंट आया, 10 लाख रुपए आपका टैक्सेबल अमाउंट आया, ठीक है। अब सुनो एक बात ध्यान से, आपका ये जो प्रीमियम है क्या ये 10% ऑफ the sum assured को क्रॉस कर रहा है? नहीं। तो 80C का बेनिफिट तो मिलेगा ना, 80C का रिडक्शन तो मिलेगा ओल्ड स्कीम में, ठीक है। मान लो इस बंदे ने हर साल एट्टी सी में मान लो इस बंदे ने, मान लो इस बंदे ने हर साल एट्टी सी में डेढ़ लाख रुपए का एग्जेम्पशन लिया। एट्टी सी की लिमिट ही कितनी है? डेढ़ लाख रुपए की लिमिट है, ठीक है। तो टोटल इसने पंद्रह लाख रुपए का एग्जेम्पशन लिया, टोटल इसने पंद्रह लाख रुपए का डिडक्शन लिया। बहुत ध्यान से मेरी बात सुनते रहना। टोटल इसने पंद्रह लाख रुपए का डिडक्शन लिया, यस। अब अगर ये पंद्रह लाख रुपए का डिडक्शन ले चुका है तो इस साल उस पंद्रह लाख रुपए को भी टैक्सेबल कर दिया जाएगा, ठीक है। इस साल उस पंद्रह लाख रुपए को भी टैक्सेबल कर दिया जाएगा। मतलब आप सिक्सटी लाख में से फिफ्टीन लाख रुपीस माइनस कर दोगे, सिक्सटी लाख में से आप फिफ्टी ला-, फिफ्टीन लाख रुपीस माइनस कर दोगे तो मतलब क्या हो जाएगा, ये सेवेंटी माइनस सिक्सटी यानी टेन, और फिर प्लस फिफ्टीन लाख रुपीस हो जाएगा, और जो आपका टैक्सेबल अमाउंट आएगा वो आएगा पच्चीस लाख रुपए, वो आएगा पच्चीस लाख रुपए। देखो अब एक बार फिर से पढ़ो इसको तो आपको समझ में आएगी चीज। टैक्सेबल अमाउंट कितना? Taxable, taxable amount is A minus B. A क्या है? सम और aggregate of sum received under the LIP during the first previous year. पहली बार मेरे को पैसा मिला कितना? सेवेंटी लाख रुपीस मिला। माइनस क्या करूंगा? बी। बी क्या है? Aggregate of the premium paid during the term of the LIP till the date of receipt of the sum in the first previous year. ठीक है, एग्रीगेट ऑफ द प्रीमियम, मैंने साठ लाख रुपए का प्रीमियम पे किया, छह छह लाख रुपए हर साल, दस साल की पॉलिसी, साठ लाख रुपए का मैंने प्रीमियम पे किया। That has not been claimed as deduction under any provision of the act. Minus करने को आपको उतना ही पैसा मिलेगा जितना आपने डिडक्शन क्लेम नहीं किया है। अगर आपने पंद्रह लाख रुपए का डिडक्शन क्लेम कर लिया, अगर आपने पंद्रह लाख रुपए का डिडक्शन क्लेम किया है, हर साल आपने डेढ़ डेढ़ लाख रुपए का डिडक्शन क्लेम किया है, तो आपने पंद्रह लाख रुपए का डिडक्शन क्लेम कर लिया है दस सालों में, तो ये पंद्रह लाख रुपए आपको इसमें से माइनस करने के लिए नहीं मिलेगा। ठीक है, तो सिक्सटी लाख रुपीस में तो ये पंद्रह लाख रुपए इंक्लूडेड है, तो मैंने सिक्सटी में से फिफ्टीन लाख रुपीस को माइनस कर दिया। तो अगर मैं ब्रैकेट ओपन करूंगा तो क्या आ जाएगा? Seventy lakhs minus sixty lakhs plus fifteen lakh rupees, या सिंपली पंद्रह लाख रुपए का रिडक्शन ले चुका हूं तो इधर ऐड कर दो, सिंपल। ठीक है, पंद्रह लाख रुपए का रिडक्शन ले चुका हूं, इधर मैंने कर दिया ऐड। ये बात क्लियर हो गई। ये तो थी पहले साल वाली बात। अब आओ दूसरे साल वाली बात। ठीक है, मेरे को फर्स्ट अप्रैल 2033 को कुछ पैसा मिला। अब मेरे को मान लो फर्स्ट अप्रैल 2034 को भी कुछ पैसा मिला, मुझे फर्स्ट अप्रैल 34 को भी कुछ पैसा मिला। Where sum is received under the LIP during the previous year subsequent to the first previous year. ठीक है, तो फर्स्ट प्रीवियस ईयर कौन सा हो गया? तैंतीस चौंतीस। फर्स्ट प्रीवियस ईयर हो गया तैंतीस चौंतीस। सबसिक्वेंट प्रीवियस ईयर कौन सा हो गया?
चौंतीस पैंतीस, सबसिक्वेंट प्रीवियस ईयर हो गया चौंतीस पैंतीस, इसका भी एग्जैक्टली वैसा सही है। सी माइनस डी, तो सी क्या है, सम और aggregate of the sum received under LIP during the subsequent previous year. तो तैंत-, तो यहां पर चौंतीस पैंतीस में जितना भी पैसा मिला वो सी क्या आ जाएगा, जितना भी पैसा मिला वो माइनस, क्या माइनस करूंगा, aggregate of the premium paid during the term of the LIP till the date of receipt of the sum in subsequent previous year not being premium which, तो जितना भी पैसा, जितना भी प्रीमियम मैंने पे किया उसको सब मैं माइनस करूंगा, लेकिन इसमें से क्या माइनस नहीं होगा, which has been claimed as deduction under any other provision of the act or is included in B or D in any of the previous years. ठीक है, which has been claimed as deduction, तो 80C में मैं डिडक्शन क्लेम कर चुका हूं, तो अब मैं यहां पर डी में इसको माइनस नहीं करूंगा। और दूसरी चीज 60 लाख रुपीस, 60 लाख रुपीस, चलो एक काम करते हैं, थोड़ा सा इसको जरा सा इसको और समझते हैं, ठीक है। 60 लाख रुपीस में से 60 लाख रुपीस में से मैंने 15 लाख रुपीस माइनस किया था ना, तो कितना माइनस किया मैंने यहां से, 60 में से 15 माइनस करके मैंने 70 में माइनस किया, 60 में से मैंने 15 माइनस किया 45, तभी तो ये 25 आया, ठीक है। I hope इसमें तो किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। 70 लाख रुपीस की मेरी मैच्योरिटी थी, मैंने 60 लाख रुपीस का प्रीमियम टोटल पे कर दिया था, 10 साल में 6-6 लाख रुपए मैंने पे कर दिया था, लेकिन क्योंकि मैंने उसमें से 15 लाख रुपए का एग्जेम्पशन, डिडक्शन ले लिया था, तो मैं 60 लाख पूरा माइनस नहीं कर पाऊंगा, मैं उसमें से 15 लाख हटाकर सिर्फ 45 लाख रुपए ही माइनस कर पाऊंगा, मैं सिर्फ 45 लाख रुपए ही माइनस कर पाऊंगा, ठीक। अब 2023-24 में मैंने और सपोज कुछ प्रीमियम पे किया, 2023-24 में मैंने कुछ और प्रीमियम पे किया, let's say मैंने 2023-24 में 6 लाख रुपए का प्रीमियम और पे कर दिया, 23-24 में मैंने 6 लाख रुपए का प्रीमियम और पे कर दिया, इसमें से भी मैंने 1.5 लाख रुपए का एग्जेम्पशन ले लिया, इसमें से भी मैंने 1.5 लाख रुपए का डिडक्शन ले लिया, सॉरी, ठीक है, 80C में इसमें से भी 1.5 लाख रुपए का डिडक्शन ले लिया। और अब ये 33-34 हुआ ना भाई, 33-34 में मैंने 6 लाख रुपए का प्रीमियम पे कर दिया और इसमें से 1.5 लाख रुपए का मैंने डिडक्शन भी ले लिया अंडर सेक्शन 80C, ठीक है। अब क्या हुआ, अब ये हुआ कि मुझे <clears throat> अब क्या हुआ, ओ, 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 हाँ, अब ये हुआ कि 35-36 में फर्स्ट अप्रैल 35 को मुझे और कुछ पैसा मिल गया, ठीक है, let's say मुझे 10 लाख रुपए और मिल गया, let's say मुझे 10 लाख रुपए और मिल गया, तो अब कितना टैक्सेबल होगा, 10 लाख रुपए माइनस, माइनस कितना, माइनस 6 लाख माइनस 1 लाख 50,000, ठीक है, यानी माइनस 4 लाख 50,000, only minus 4 lakh 50,000। I hope this makes perfect sense, ठीक है। हम इस वाले को कंसिडर नहीं करेंगे, जो हम यहां पर ऑलरेडी माइनस कर चुके हैं हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे। सिर्फ इंक्रीमेंटल प्रीमियम जितना मैंने पे किया वो माइनस करने को मिलेगा, ठीक है। इंक्रीमेंटल प्रीमियम भाई 33-34 तक तो मैं ऑलरेडी इतना सारा पे कर चुका था ना, 33-34 तक तो मैं ऑलरेडी 60 लाख का प्रीमियम पे कर चुका था, ठीक है। तो 33-34 तक मैं जितना प्रीमियम पे कर चुका था वो दोबारा थोड़ी माइनस करूंगा। This makes perfect sense ना, ये तो लॉजिकल है। 33-34 तक जो मैं ऑलरेडी प्रीमियम पे कर चुका था उसको दोबारा थोड़ी माइनस करूंगा। तो जितना इंक्रीमेंटल प्रीमियम मैंने पे किया which I have not claimed as a deduction under section 80C, सिर्फ उतना ही माइनस करने को मुझे मिलेगा, बाकी सारी इनकम जो है मेरी वो टैक्सेबल हो जाएगी। I hope अब आप लोगों को ये पूरा का पूरा गाइडेंस नोट कायदे से समझ में आ चुका है, ठीक है। और इसी के साथ हम लोगों का इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज यहां पर आकर कंप्लीट हो जाता है। ये जो भी नोट्स मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ, ये नोट्स आपको इस वीडियो के नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उस, उससे आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो। ये सारे के सारे एक चार्ट फॉर्म में मैंने आप लोगों के लिए income from other persons included in assessee's total income के नोट्स बनाए हुए हैं, उसको आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले ओवरव्यू के बारे में बात कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या चीजें हम लोगों को पढ़नी है। तो हम लोग सबसे पहले सेक्शन 60 पढ़ेंगे इसमें, जो कि होगा transfer of income without transfer of asset, ठीक है। तो अगर आप किसी को किसी एसेट से अराइज होने वाली इनकम को ट्रांसफर कर देते हो लेकिन उस एसेट को ट्रांसफर नहीं करते, तो वो इनकम भी आप ही के हाथ में क्लब होती है, ठीक है। Income arising from revocable transfer of assets, section 61। तो रिवोकेबल ट्रांसफर क्या होता है? रिवोकेबल ट्रांसफर, रिवोकेबल का टेक्निकल मतलब हो जाता है कैंसिलेबल। मतलब अगर मैं आपको कुछ चीज, कोई, कोई एसेट अपना ट्रांसफर कर रहा हूं और मैं कभी भी कह सकता हूं कि हाँ मैं जब मांगूंगा तब आप मुझे वापस दे देना, ठीक है, तो ये, ये तो सिर्फ एक कहने वाला ट्रांसफर हो गया। तो इस टाइप के ट्रांसफर से अगर आपको कोई इनकम होती है तो वो मेरे ही हाथ में क्लब होगी, ठीक है। फिर स्पाउस की इनकम के बारे में बात करेंगे। अब स्पाउस की इनकम तीन तरीके से, तीन तरीके से क्लब हो सकती है। एक तो किसी ऐसी कंसर्न में जिसमें मेरा सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, उस कंसर्न से मेरी स्पाउस को कोई रेम्यूनरेशन मिल रही है, बल्कि उसकी कोई टेक्निकल क्वालिफिकेशन वगैरह कुछ भी नहीं है, फिर भी उसको रेम्यूनरेशन मिल रही है, ठीक है। अगर ऐसा है, अगर इस टाइप का है तो जो भी उसको रेम्यूनरेशन मिल रही है वो मेरे हाथ में क्लब हो जाएगी। दूसरा, from assets transferred without any adequate consideration. मैंने अपनी स्पाउस को कोई ना कोई एसेट अपना ट्रांसफर कर दिया, उससे कुछ पैसा लिया नहीं है, तो उस एसेट से जो भी इनकम अराइज होगी वो मेरे हाथ में क्लब होगी। और तीसरी चीज है transfer of assets for benefit of spouse, ठीक है, कि मैंने कोई ट्रस्ट अगर बना लिया, मैंने उस ट्रस्ट में कोई एसेट ट्रांसफर किया और उस ट्रस्ट से अराइज होने वाली जो भी इनकम होगी वो मेरे स्पाउस के बेनिफिट के लिए होगी, तो जितनी भी इनकम होगी वो मेरे हाथ में टैक्सेबल हो जाएगी।
इसके बाद हम लोग बात करेंगे इनकम ऑफ सन्स वाइफ, ठीक है, कि अगर कोई भी बंदा अपनी बहू को, चाहे वो, अ, चाहे वो ससुर जी, अ, गिफ्ट दे रहे हो, चाहे वो, अ, सासू माँ गिफ्ट दे रही हो, तो अगर अपनी बहू को आप कोई भी गिफ्ट देते हो तो उससे अराइज होने वाली जो भी इनकम होती है वो आप ही के हाथ में क्लब होती है। फिर हम माइनर्स इनकम के बारे में बात करेंगे कि अगर आपका कोई माइनर चाइल्ड है उससे अराइज होने वाली जो भी इनकम है वो कैसे कैसे क्लब होती है। फिर हम बात करेंगे conversion of self acquired property into the property of the HUF, ठीक है, कि मेरे पास कोई प्रॉपर्टी थी, अब उस प्रॉपर्टी को मैंने अपनी एचयूएफ को ट्रांसफर कर दिया विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन, तो अब उसका क्या होगा। और फिर लास्ट में हम क्रॉस ट्रांसफर्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। इस तरह से हमारा फ्लो चलता रहेगा। तो कितने टॉपिक्स हो गए, 1 2 3 4 5 6 7, 7 टॉपिक्स में हमारा ये पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले सेक्शन 60 के बारे में बात करते हैं। तो ये तो खैर बड़ा सिंपल सा है। सेक्शन 60 बड़ी सिंपल सी चीज कहता है कि अगर आपने किसी को किसी एसेट से अराइज होने वाली इनकम ट्रांसफर की और आपने उसको एसेट नहीं ट्रांसफर किया तो वो इनकम आप ही के हाथ में क्लब हो जाएगी, दैट्स इट, ठीक है। आओ आगे चलते हैं। Income arising from revocable transfer of assets, ठीक है। अब ये सेक्शन 61 है, ये आपका सेक्शन 61 है। इसमें सबसे पहले हम लोग सेक्शन 63 देखते हैं, मीनिंग ऑफ रिवोकेबल ट्रांसफर, कि भाई रिवोकेबल ट्रांसफर का मतलब क्या होता है। तो एक ट्रांसफर रिवोकेबल तब होता है अगर उसके अंदर कोई भी ऐसा प्रोविजन होता है कि वो वाली चीज मैंने को, कोई एसेट आपको ट्रांसफर किया, अगर मैंने इस क्लॉज में, इस कॉन्ट्रैक्ट में कोई एक ऐसा क्लॉज डाला है कि मैं कभी भी वो चीज आपसे वापस ले सकता हूं, re transfer of the whole और any part of the income और एसेट्स टू द ट्रांसफरर, तो ये ट्रांसफर रिवोकेबल ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। या फिर दूसरी पावर में रखता हूं कि कि मैं इस वाले एसेट पर फिर से अपनी पावर अज्यूम कर लूंगा। एक तरह से बात वही हो गई, अगर मैंने आपको कोई चीज दी है और मेरे पास अधिकार है कि मैं उस चीज को कभी भी वापस ले सकता हूं या उससे अराइज होने वाली इनकम को कभी भी वापस ले सकता हूं, तो वो रिवोकेबल ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। अगर मैंने किसी को भी कोई भी ट्रांसफर किया और वो एक रिवोकेबल ट्रांसफर है तो उससे अराइज होने वाली जो भी इनकम होगी वो मेरे हाथ में क्लब होगी, ऐसा सेक्शन 61 कहता है। इसके एक्सेप्शंस हैं सेक्शन 62 में, ठीक है। इसमें दो एक्सेप्शंस हैं कि अगर मान लो रिवोकेबल ट्रांसफर है, मान लो रिवोकेबल ट्रांसफर है लेकिन ट्रांसफर है by way of trust which is not revocable during the life time of the beneficiary, ठीक है। मैंने ट्रांसफर एक ट्रस्ट के फॉर्म में किया, उस ट्रस्ट का जो बेनिफिशियरी है जब तक वो बेनिफिशियरी जिंदा है तब तक मैं ये ट्रांसफर वापस नहीं ले सकता। तो even though it is a revocable transfer फिर भी अराइज होने वाली इनकम मेरे हाथ में क्लब नहीं होगी। या कोई और ट्रांसफर है जो कि मैंने ट्रांसफर कर दिया, मैंने ट्रस्ट के नहीं, मैंने आप ही को कोई ट्रांसफर किया, अपना कोई एसेट ट्रांसफर किया और मैंने कहा जब तक आप अलाइव हो तब तक ये चीज मैं वापस नहीं लूंगा, ठीक है, आपकी डेथ के बाद मैं ये वाली चीज वापस ले लूंगा। तो दोनों ही केसेस में, इन दोनों ही केसेस में आप लोग देख रहे हो ट्रांसफर रिवोकेबल हो रहा है। एक केस में बेनिफिशियरी की डेथ तक मैं वापस नहीं ले सकता, उसकी डेथ के बाद मैं वापस ले लूंगा, और दूसरे केस में मैं डायरेक्टली बेनिफिशियरी को एसेट ट्रांसफर कर रहा हूं जो कि उसकी डेथ तक मैं वापस नहीं ले सकता, उसकी डेथ के बाद मैं वापस ले लूंगा।
इसके बाद हम लोग आ जाते हैं स्पाउस की इनकम पर, ठीक है। तो अब स्पाउस की इनकम में तीन तरह से, अ, क्लबिंग होती है। सबसे पहली बात तो अगर मेरा किसी कंसर्न में सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, हाँ जी, तो स्पाउस के इनकम के बारे में अगर हम लोग बात करें तो तीन, इस तीन, तीन पॉइंट्स में हम लोगों को इसको डिस्कस करना है। सबसे पहली बात कि अगर मेरा किसी कंसर्न में सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, राइट, और वो वाली कंसर्न मेरी स्पाउस को कुछ इनकम दे रही है, कोई रेम्यूनरेशन दे रही है, ठीक है, तो ये जो भी रेम्यूनरेशन मेरी स्पाउस को मिल रही है ये मेरे हाथ में क्लब होगी। लेकिन हाँ, अगर मेरी जो स्पाउस है, मेरी जो वाइफ है, वो टेक्निकली क्वालिफाइड है, ठीक है, वो प्रोफेशनली केपेबल है उस काम को करने के लिए जिसके लिए उसको रेम्यूनरेशन मिल रहा है, तो वो उसी के हाथ में टैक्सेबल होती रहेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। दूसरी, from assets transferred without adequate consideration. अगर मैंने अपनी वाइफ को, अगर मैंने अपनी स्पाउस को कोई एसेट ट्रांसफर किया, ठीक है, अब एसेट में भी अगर हमने हाउस प्रॉपर्टी को ट्रांसफर किया, तो अगर मैंने अपनी स्पाउस को हाउस प्रॉपर्टी ट्रांसफर किया विदाउट एनी एडिक्वेट कंसिडरेशन, तब तो मैं उसका डीम्ड ओनर हो जाऊंगा, जो हम लोगों ने हाउस प्रॉपर्टी वाले चैप्टर में रिवाइज किया था सेक्शन 27 के तहत मैं डीम्ड ओनर हो जाऊंगा और क्लबिंग प्रोविजंस अट्रैक्ट नहीं होंगे। अब यहां पर ध्यान रखना, इसके बेसिस पर ना एमसीक्यूज बनते हैं, इसके बेसिस पर एमसीक्यूज बनेंगे। इसके बेसिस पर एमसीक्यूज कैसे बनेंगे कि वहां पर क्वेश्चन आएगा कि a person, let's say Nishant, transferred a house property to Charu, ठीक है, his wife, without adequate consideration, ठीक है, which of the following is correct, which of the following is correct, ठीक है, income derived from that house will be clubbed in the hands of Nishant, wrong answer, wrong answer, ठीक है, income derived from the house will be taxable in the hands of Nishant because he is a deemed owner as per section 27, absolutely correct answer, ठीक है। तो clubbing provisions will not be attracted. Options में आएगा कि income derived from the house will be clubbed in the hands of Nishant by virtue of section 64, wrong, ठीक है, क्योंकि क्लबिंग प्रोविजंस अट्रैक्ट नहीं होंगे। दोनों केसेस में बात वही हो रही है कि टैक्स कौन पे करेगा, टैक्स निशांत पे करेगा, टैक्स चारू नहीं पे करेंगी, लेकिन फिर भी जो आंसर आ रहा है वो रीजन, वो रीजन के बेसिस पर आपको मार्क्स मिलते हैं। तो यहां पर क्या हो गया, Nishant will be the deemed owner of the house property and hence that income will be taxable in the hands of Nishant, clubbing provisions की वजह से नहीं, ठीक है। बाकी एसेट्स के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं कि मैंने कोई और एसेट अपनी स्पाउस के नाम पर ट्रांसफर कर दिया तो उससे जो भी इनकम अराइज होगी वो मेरे हाथ में क्लब हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, यहां पर एक चीज और है, मेरे हाथ में वो इनकम क्लब हो जाएगी, ठीक है, लेकिन मान लो उस इनकम को यूज करके मेरे स्पाउस ने कुछ और इनकम अर्न की, तो क्या इनकम ऑन इनकम, क्या इनकम ऑन इनकम मतलब क्या हुआ, सपोज मैंने पचास हजार रुपए अपनी वाइफ को दिए, उसने उसका फिक्स डिपॉजिट कर दिया, फिक्स डिपॉजिट पर उसको let's say पांच हजार रुपए का इंटरेस्ट मिला, ये पांच हजार रुपए तो मेरे हाथ में क्लब होंगे, इस पांच हजार रुपए पर मैं टैक्स दूंगा, लेकिन इस पांच हजार रुपए को मेरी वाइफ ने सपोज फिर कहीं इन्वेस्ट कर दिया और उससे उसको और पांच सौ रुपए का इंटरेस्ट मिल गया, तो क्या ये जो एडिशनल पांच सौ रुपए का इंटरेस्ट मिला ये भी मेरे हाथ में क्लब होगा? The answer is no, ठीक है। सेकेंड जनरेशन इनकम क्लब नहीं होती है, ठीक।
ओके, अब ये दिस इज इंपॉर्टेंट। यहां पर क्या हुआ कि मान लो मैंने कुछ पैसा दिया, मान लो मैंने कुछ पैसा दिया अपनी वाइफ को, अपने, अपने स्पाउस को मैंने, अपनी स्पाउस को मैंने कुछ पैसा ट्रांसफर किया और इस पैसे को उसने अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर लिया, ठीक है, इस पैसे को उसने अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर लिया। अब उस बिजनेस से जो भी प्रॉफिट आएगा, उस बिजनेस से जो भी प्रॉफिट आएगा वो हम दोनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा। वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लेकर आपको बता देता हूं। सपोज मैंने वन लाख रुपीस दिए, सपोज मैंने वन लाख रुपीस दिए, ठीक है, और मेरे स्पाउस का जो कैपिटल था वो थ्री लाख रुपीस का था, मेरी स्पाउस का जो कैपिटल था वो थ्री लाख रुपीस का था। टोटल कैपिटल हमारा कितना हो गया, टोटल कैपिटल हमारा हो गया फोर लाख रुपीस का, ठीक है। इस पर सपोज प्रॉफिट आया वन लाख रुपीस का, इस पर प्रॉफिट आया सपोज वन लाख रुपीस का, तो वन लाख रुपीस का प्रॉफिट कमाया गया फोर लाख रुपीस के कैपिटल पर, पर इस फोर लाख रुपीस के कैपिटल में से वन लाख रुपीस मेरा था, वन लाख रुपीस मेरे थे और थ्री लाख रुपीस मेरी स्पाउस के थे। तो इस एक लाख रुपए के प्रॉफिट को हम वन is to three के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ठीक है। लेकिन ये डिस्ट्रीब्यूशन तभी होगा अगर मेरे द्वारा गिफ्ट किया हुआ एसेट, अगर मेरे द्वारा गिफ्ट किया हुआ एसेट मेरी स्पाउस के कैपिटल का पार्ट था on the first day of the previous year, ठीक है। मतलब अगर फर्स्ट अप्रैल को, फर्स्ट अप्रैल को इसके कैपिटल में ये एक लाख प्लस तीन लाख था, चार लाख था, तब तो ये प्रोपोर्शन होगा, तब तो वन इज टू थ्री में होगा, ठीक है। मान लो मैंने गिफ्ट किया था लेकिन मेरी वाइफ ने इस एक लाख रुपए को फर्स्ट अप्रैल को अपने बिजनेस में इंक्लूड नहीं किया बल्कि टेंथ अप्रैल को कर दिया, ठीक है। तो टोटल कैपिटल तो अभी भी चार लाख का हो गया, लेकिन क्या फर्स्ट अप्रैल को कैपिटल में मेरा कुछ हिस्सा था? नहीं। तो क्या मेरे हाथ में इस प्रॉफिट का कोई भी हिस्सा क्लब होगा? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। I hope this is clear. <coughs> अच्छा, मैं कोई एसेट अगर अपने स्पाउस के बेनिफिट के लिए ट्रांसफर कर देता हूं तो ऑब्वियसली वो भी मेरे हाथ में क्लब हो जाता है, ठीक है। ये हो गई स्पाउस की इनकम वाली बात। अब अगर मैं अपनी सन की वाइफ को, अगर मैं अपनी बहू को, मैं या मेरी वाइफ, हम लोग, हम दोनों अपने अगर सन की वाइफ को कुछ भी पैसा देंगे या कोई भी किसी भी तरह से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कोई भी उसको एसेट ट्रांसफर करेंगे तो उससे अराइज होने वाली जो भी इनकम होगी वो हमारे हाथ में क्लब होगी। It's as simple as that, ठीक है। माइनर की इनकम के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो माइनर की इनकम के लिए सेक्शन सिक्सटी फोर वन ए है और माइनर की इनकम के लिए यह बोला गया है कि माइनर चाइल्ड की जो भी इनकम होती है वो पेरेंट के हाथ में क्लब होती है। कौन से पेरेंट के हाथ में क्लब होती है? उस पेरेंट के हाथ में क्लब होती है जिस पेरेंट की इनकम क्लबिंग से पहले ज्यादा होती है, ठीक है। मान लो मेरा और चारू मैम का कोई बच्चा है, ठीक है, उसने कुछ इनकम कमाई, कहीं से भी उसके पास कोई इनकम आ गई, तो अब वो किसके हाथ में क्लब होगी? <coughs> मेरे हाथ में या चारू मैम के हाथ में? उसके हाथ में क्लब होगी जिसकी इनकम क्लबिंग से पहले ज्यादा है। मान लो मेरी इनकम साल की दस लाख रुपए, चारू मैम की बारह लाख रुपए, ठीक है, तो फिर माइनर की इनकम चारू मैम के हाथ में क्लब होगी। ये बात क्लियर होगी। जिस भी पेरेंट के हाथ में ये इनकम क्लब होती है उस पेरेंट को सेक्शन टेन सबसेक्शन थर्टी टू के अंदर वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीस का एग्जेम्पशन मिलता है फॉर एवरी चाइल्ड, ठीक है, फॉर एवरी चाइल्ड।
सॉरी, तो हर चाइल्ड के लिए 1500 रुपीस का एग्जेम्पशन मिलता है, लेकिन ये सिर्फ ओल्ड स्कीम में मिलता है, न्यू स्कीम में नहीं मिलता। यहां पर कोई लिमिट भी नहीं है कि मैक्सिमम ऑफ 2 चिल्ड्रन या मैक्सिमम ऑफ 3 चिल्ड्रन। आपके जितने माइनर चाइल्ड हैं, हर माइनर चाइल्ड के लिए 1500 रुपए तक का एग्जेम्पशन आप लोग क्लेम कर सकते हो। ठीक है, एक बात और, सपोज इस प्रीवियस ईयर में चारू मैम के हाथ में, अ, बच्चे की इनकम क्लब हो गई। अब अगले प्रीवियस ईयर में यानी 23-24 में तो क्लब हो गई, सपोज 24-25 में मेरी इनकम ज्यादा हो जाती है, चारू मैम की कम हो जाती है, तो क्या इनकम अब चारू मैम के हाथ में क्लब ना होकर मेरे हाथ में क्लब होगी? The answer is no. Law कहता है, सॉरी यार, <coughs> I don't know क्या तो खांसी वांसी वाला इशू हो रहा है तो उसकी वजह से पॉज करना पड़ रहा है। एनीवे, तो मैं ये कह रहा था कि, अ, सपोज इस साल प्रीवियस ईयर 23-24 में हमारा जो भी बच्चा है उसकी income let's say Charu ma'am के हाथ में क्लब हो गई, क्योंकि चारू मैम की इनकम ज्यादा थी, मेरी इनकम कम थी। अब आगे आने वाले सालों में मान लो 24-25 में मेरी इनकम ज्यादा हो जाती है, तो क्या बच्चे की इनकम मेरे हाथ में क्लब होगी? The answer is no, not at all. बच्चे की इनकम एक बार जिस पेरेंट के हाथ में क्लब होनी शुरू हो गई, हमेशा उसी पेरेंट के हाथ में क्लब होती रहेगी। ठीक है, लेकिन हाँ, अगर एक टाइम के बाद ऐसा हो ही गया कि मेरी ही इनकम ज्यादा हो रही है, तो हम दोनों जाकर असेसिंग ऑफिसर से बात कर सकते हैं कि सर देखो यार कुछ कर दो यार, तो असेसिंग ऑफिसर जब अलाउ कर देगा तो उस बच्चे की जो इनकम है वो फिर मेरे हाथ में क्लब होने लग जाएगी। अगर पेरेंट्स साथ में नहीं रहते हैं, पेरेंट्स का डिवोर्स हो गया है, तो बच्चे की इनकम उस पेरेंट के हाथ में क्लब होगी जो पेरेंट उस बच्चे को उस साल मेंटेन कर रहा है। ठीक है, तो ऐसा हो सकता है किसी साल, अ, अ, मदर मेंटेन करे, किसी साल फादर मेंटेन करे, तो जिस भी साल उस बच्चे को वो जो भी पेरेंट मेंटेन करेगा उस पेरेंट के हाथ में इनकम क्लब होगी। ठीक है, अच्छा, माइनर की इनकम क्लब कब नहीं होती है? माइनर की इनकम 3 केसेस में क्लब नहीं होती है। अगर माइनर ने इनकम कमाई अपने मैनुअल लेबर को यूज करके तो इनकम क्लब नहीं होगी। अगर माइनर ने इनकम कमाई अपने स्किल को, टैलेंट को, स्पेशलाइज्ड नॉलेज को या एक्सपीरियंस को यूज करके तो इनकम क्लब नहीं होगी। और अगर माइनर चाइल्ड 80U में स्पेसिफाइड डिजीज को सफर कर रहा है तो भी माइनर की इनकम पेरेंट्स के हाथ में क्लब नहीं होगी। ठीक है, इन तीनों ही केसेस में माइनर की इनकम पर टैक्स कौन भरेगा? माइनर ही भरेगा। क्रॉस ट्रांसफर्स के बारे में बात करते हैं। <clears throat> तो क्रॉस ट्रांसफर्स बेसिकली ऐसे ट्रांसफर्स होते हैं कि वो, अ, एक ही ट्रांजैक्शन, दो अलग-अलग ट्रांजैक्शंस होते हैं, लेकिन वो होते इस प्रकार के हैं कि वो एक होता है गोल गोल घुमा के दिया जाता है। अभी मैं एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। तो the concept is कि it involves two parties, it involves two parties making mutual gifts और transfers to each other's family members, forming part of a single transaction intended to evade tax. ठीक है, एग्जाम्पल क्या हो गया कि ए ने 50,000 रुपीस गिफ्ट किए, ए ने 50,000 रुपीस गिफ्ट किए, किसको गिफ्ट किए? बी की वाइफ को गिफ्ट किए, बी की वाइफ को गिफ्ट किए हाउस परचेज करने के लिए। ठीक है, ए ने बी की वाइफ को घर परचेज करने के लिए 50,000 रुपए गिफ्ट किए और बी ने क्या किए, 50,000 रुपए के शेयर्स ए के माइनर सन को गिफ्ट कर दिए।
ठीक है, ए के माइनर सन को गिफ्ट कर दिए। इसको आप लोग ऐसे समझो, मैं हूं, मेरा भाई है, ठीक है, मैंने अपनी भाई की वाइफ को पचास हजार रुपए गिफ्ट किए कि तुम अपना घर खरीद लो, ठीक है, मेरे भाई ने, मेरे भाई ने मेरे बच्चे को पचास हजार रुपए के शेयर्स गिफ्ट कर दिए, ठीक है। अब होना क्या चाह रहे थे, मतलब हम लोग करना क्या चाह रहे थे कायदे से, I was suppose to give fifty thousand rupees worth of shares to my son and कायदे से my brother was suppose to give fifty, uh, fifty thousand rupees to his wife, ठीक है। लेकिन हमने किया क्या कि मैं अगर अपने भाई की वाइफ को दूँगा और मेरा भाई अगर मेरे बच्चे को दे देगा तो फिर क्लबिंग वाले प्रोविजंस अट्रैक्ट नहीं होंगे। तो सरकार कहती है हमारे माथे पर कुछ बड़ा बड़ा लिखा नहीं है, ठीक है, ये क्रॉस ट्रांसफर्स हैं। डीम्ड ट्रांसफरर कौन होगा? मैंने अगर अपने भाई की वाइफ को पचास हजार रुपए दिए तो डीम्ड ट्रांसफरर मेरा भाई होगा। अगर मेरे भाई ने मेरे बेटे को, मेरे बच्चे को पचास हजार रुपए के शेयर्स दिए तो डीम्ड ट्रांसफरर मैं हो जाऊँगा। तो शेयर्स से इनकम आएगी मेरे हाथ में टैक्सेबल होगी, उस पचास हजार रुपए से जो इनकम आएगी वो मेरे भाई के हाथ में ट्रांसफर होगी, ठीक है। <clears throat> तो क्लबिंग के क्राइटेरिया क्या है कि transfers are interconnected and form part of a single transaction. Each transfer serves as a consideration for the other, either, either mutual or otherwise. ठीक है, aimed at circumventing tax provisions by transferring to non-spouse and non-minor child. मैंने क्या किया, मैं अपनी स्पाउस को अगर करता या मेरा भाई अगर अपनी स्पाउस को ट्रांसफर करता पचास हजार रुपए तो उसके हाथ में क्लबिंग होती। मैं अगर अपने माइनर चाइल्ड को ट्रांसफर करता तो मेरे हाथ में क्लबिंग होती। तो मैंने क्या किया, अपने भाई की स्पाउस को कर दिया और मेरे भाई ने मेरे माइनर चाइल्ड को कर दिया, ठीक है। लेकिन सरकार कहती है कि ऐसा नहीं, डीम्ड ट्रांसफरर आप ही हो और आपके हाथ में क्लबिंग होगी। तो टैक्स इंप्लीकेशंस ये हो गए। हाउस प्रॉपर्टी जो मिसेस बी की है वो बी के इनकम में क्लब होगी क्योंकि B will be deemed transferor, और जो मेरे बच्चे को डिविडेंड इनकम मिलेगी शेयर से वो मेरे हाथ में क्लब होगी, वो मेरे हाथ में क्लब होगी क्योंकि मैं डीम्ड ट्रांसफरर कहलाऊँगा, ठीक है। लास्ट टॉपिक हमारे पास इसमें आता है conversion of self acquired property into the property of an HUF. अब इसमें क्या हो जाता है कि सपोज मेरे पास कोई प्रॉपर्टी है, ठीक है, और मेरी एचयूएफ है, मैंने अपनी प्रॉपर्टी को अपनी एचयूएफ की प्रॉपर्टी में कन्वर्ट कर दिया विदाउट एडिक्वेट कंसिडरेशन, ठीक है। तो एचयूएफ को जो भी इनकम होगी वो किसके हाथ में क्लब होगी, वो मेरे हाथ में क्लब होगी। मान लो कर, कल को चल के उस, अ, एचयूएफ का पार्टीशन हो जाता है और जो प्रॉपर्टी मैंने एचयूएफ को दी थी उसका थोड़ा सा हिस्सा मेरी स्पाउस को मिल जाता है, तो मेरी स्पाउस को जो भी इनकम डिराइव होगी उस वाले पोर्शन से वो भी मेरे हाथ में क्लब होगी, ठीक है। और इसी के साथ हमारा क्लबिंग वाला चैप्टर भी यहां पर कंप्लीट हो जाता है। Aggregation of income, set off and carry forward of losses. तो दो चीजें हैं, एक तो हम लोगों को पढ़ना होगा एग्रीगेशन ऑफ इनकम। अब आपके आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में ये चीज फर्स्ट चैप्टर में दी हुई है, ठीक है। और बेसिकली हमारे पास कुछ ऐसे सेक्शंस होते हैं जिनको सरकार प्रिवेंशन ऑफ ब्लैक मनी या, अ, अनडिस्क्लोज्ड सोर्सेज ऑफ इनकम जो भी आपके पास होते हैं उनको आपके हाथ में हायर रेट से टैक्स करती है, ठीक है। तो we have some sections like section 68, 69, 69A, 69B, 69C and 69D। तो ये जो, अ, सेक्शंस हैं ये स्पेशल केसेस वाले सेक्शंस हैं, ठीक है।
तो क्या हो गया कि tax authorities may treat certain amounts as income even if not typically considered so. अब ये कौन कौन से हैं ये आप लोगों का होगा। तो ये कुछ स्पेशल सेक्शंस हैं। Assessee may be asked to explain these amounts. अब इन सेक्शंस में क्या क्या चीजें हैं उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो असेसी से कहा जाता है कि भाई बताओ ये सब कहां से आए आपके पास, और अगर असेसी ने कन्विंसिंग, कन्विंसिंग एप्लीकेशन नहीं दिया तो जितने भी अमाउंट्स हैं उसको कंप्लीटली इनकम मान लिया जाता है और आपकी बाकी इनकम के साथ उसको एग्रीगेट कर दिया जाता है, मतलब टोटल कर दिया जाता है। इसमें सबसे पहला जो सेक्शन हमारा आता है वो है सेक्शन 68 which is cash credits. ठीक है, तो कैश क्रेडिट्स का मतलब क्या हो गया, आपके बैंक अकाउंट में कुछ कैश से क्रेडिट किया हुआ है। ठीक है, अब आपने अपने आप से ही अगर कैश में क्रेडिट किया हुआ है, कैश में क्रेडिट करने का मतलब क्या हो गया, मेरे पास सपोज पचास हजार रुपए, मैं गया और अपने बैंक में मैंने डिपॉजिट कर दिया। अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में मैं एंट्री क्या करूंगा, bank account debit to cash. ठीक है, लेकिन मेरे बैंक स्टेटमेंट में वो अमाउंट क्रेडिटेड दिखाई देगा। तो अगर मैंने खुद ने पचास हजार रुपए अपने कैश से निकालकर अपने बैंक में डाल दिया तब तो I have a reasonable explanation. वो लोग पूछेंगे भैया पचास हजार रुपए तुम्हारे पास कहां से आया, मैं बता दूंगा मैंने माल बेच के कमाया। ठीक है, तो ये मेरा रीजनेबल एक्सप्लेनेशन है। लेकिन अगर मान लो बैंक स्टेटमेंट में सपोज एक करोड़ का कैश क्रेडिट दिख रहा है, ठीक है, और उससे असेसिंग ऑफिसर ने आपसे पूछा कि भाई साहब ये एक करोड़ रुपए कहां से आया, आप कह रहे हैं मुझे नहीं पता कहां से आया, कोई मेरे को देगा मैं उसको मना थोड़ी करूंगा। तो असेसिंग ऑफिसर भी बोलेगा कि कोई पागल है कि एक करोड़ रुपए ऐसे ही तुम्हारे बैंक अकाउंट में दे देगा, कुछ ना कुछ तो घोटाला है। ठीक है, या तो तुम इसका रीजनेबल एक्सप्लेनेशन दो, otherwise I am treating this one crore rupees as your income. ठीक है, अब इसमें क्या होता है कि ये वाली जो इनकम है ये आपकी नॉर्मल रेट से टैक्सेबल नहीं होती है, ये बहुत ही हाई रेट से टैक्सेबल होती है। ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। तो applies to loans, borrowings etcetera requiring satisfactory explanation from both the parties. ठीक है, मान लो आपने बोल भी दिया कि एक लाख रुपए का मैंने लोन लिया है, अपने दोस्त से मैंने लोन लिया है, ठीक है, तो अब आपके दोस्त के पास जाएगा वो असेसिंग ऑफिसर और पूछेगा भाई तेरे पास ये एक करोड़ कैश कहां से आया जो तूने अपने दोस्त को लोन ले लिया, ठीक है, तो लोन दे दिया। तो दोनों पार्टीज की तरफ से एक रीजनेबल एक्सप्लेनेशन चाहिए, सेटिस्फैक्टरी एक्सप्लेनेशन चाहिए। Special conditions for closely held companies receiving credits, तो जो शेयर एप्लीकेशन मनी होता है, ठीक है, जैसे कंपनी ने शेयर्स अपने इशू किए, राइट, तो आपको याद है ट्वेल्थ क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था, जो इशू ऑफ शेयर्स वाला, CA Foundation में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा कि कंपनी अकाउंट्स में जब शेयर्स इशू किए जाते हैं तो शेयर एप्लीकेशन मनी आ जाता है बहुत सारा। तो कई बार शेयर एप्लीकेशन मनी पर भी असेसिंग ऑफिसर सवाल उठा सकता है कंपनीज को लेकर कि भाई साहब ये कहां से आया पैसा, तो कंपनी तो बोल देगी अरे यार मुझे क्या पता है, शेयर होल्डर ने दिया है, मुझे क्या करना है, शेयर होल्डर ने अप्लाई किया है तो फिर मैं उसने मेरे को पैसा दिया है। तो असेसिंग ऑफिसर उस शेयर होल्डर के पास जाएगा कि भाई तेरे पास कहां से आया ये वाला पैसा इस कंपनी को देने के लिए। ठीक है, ये उन्हीं केसेस में होता है जहां पर असेसिंग ऑफिसर को शक होता है। ठीक, तो only company's explanation won't be enough, the contributor will also have to explain, जिसने पैसा दिया है वो भी। Exemption for venture capital funds, companies registered with SEBI, इनके लिए एग्जेम्पशन हो जाता है। तो ये हो गया सेक्शन 68।
ठीक है, ये हो गया section 68 cash credits. Section 69 unexplained investments, ठीक है, तो ये उन इन्वेस्टमेंट्स के बारे में बात करता है जो कि आपने फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स में आपने उसको एक्सप्लेन नहीं किया हुआ है, आपने उसको रिकॉर्ड नहीं किया हुआ है। मेरे पास बहुत सारा सोना निकल कर आ गया, मैंने अपनी बैलेंस शीट में गोल्ड इन्वेस्टमेंट दिखाई ही नहीं रखा है, तो वो गोल्ड को मेरी इनकम मान लिया जाएगा, ठीक है। तो concerns, uh, concerns investments made before the assessment year, assessment year से पहले अगर कुछ इन्वेस्टमेंट किया तो उसके बारे में, requires explanation of nature and source of investments, कि ये सोना खरीदा कहां से खरीदा। Section 69A unexplained money etcetera, तो ownership of unrecorded money, gold, jewellery treated as income if unexplained. तो, uh, एक ही टाइप की चीजें हो गई ये सारी की सारी। तो यहाँ पर क्या है, applies to possessions not mentioned in the financial records, requires explanation of nature and source of possessions, ठीक है। फिर amount of investments etcetera not fully disclosed, तो excess amount spent on investments और possessions over recorded amount treated as income if unexplained. इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये है कि सपोज मैंने गोल्ड खरीदा तो पचास हजार रुपए का, ठीक है, लेकिन बुक्स ऑफ अकाउंट्स में दिखा दिया उसको थर्टी थाउजेंड रुपीज का, तो ये जो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज एक्स्ट्रा मैंने खर्च किया है गोल्ड को लेने पर, इसको इनकम मान लिया जाएगा क्योंकि मैं उसको कम दिखा रहा हूँ, सीधी सी बात है। तो concerns discrepancies in recorded versus actual amount spent, requires explanation for the difference. फिर अनएक्सप्लेन्ड एक्सपेंडिचर, अब अनएक्सप्लेन्ड एक्सपेंडिचर क्या हो गया ये कि money spent without satisfactory explanation of source treated as income, कि मैंने पैसा खर्च तो कर दिया, मैंने एक करोड़ रुपए खर्च कर दिया, अब सरकार पूछे कि भाई ये एक करोड़ रुपए तुम्हारे पास खर्च करने के लिए आया कहां से, मैं उसको एक्सप्लेन कर पा रहा हूं, वेरी गुड, नहीं एक्सप्लेन कर पा रहा हूं तो उस एक करोड़ रुपए को इनकम मान लिया जाएगा। Applies to expenditures not explained or inadequately explained, unexplained expenditure not deductible in any income category. ठीक है, ये भी हो गया। आओ जो हम, अच्छा ये जो सेक्शन 69 डी है इसको आप लोग जाने दे सकते हो, ये बेसिकली बिल्स ऑफ एक्सचेंज या प्रोमिसरी नोट की तरह से एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता था, हुंडी, ठीक है, उसके लिए किया जाता था, लेकिन अब इसकी उतनी कोई प्रैक्टिकल रेलेवेंस है नहीं। आप लोगों के एग्जाम में जो क्वेश्चंस आएंगे वो मोस्टली इन सेक्शन से रिलेटेड आएंगे, या तो कैश क्रेडिट हो गया या तो अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट्स हो गया वगैरह वगैरह। इन सेक्शन नंबर्स को याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ इस सेक्शन को याद रखने की जरूरत है, 115 बीबीई। वैसे ये वाला सेक्शन भी याद नहीं रखोगे तो चलेगा, लेकिन इसका जो कंटेंट है वो याद रखने की जरूरत है। अभी आपको एक बेसिकली आइडिया लग गया है कि हमारे पास कितने टाइप के अनएक्सप्लेन्ड सोर्सेज ऑफ इनकम या अनएक्सप्लेन्ड सोर्सेज ऑफ एक्सपेंडिचर या अनएक्सप्लेन्ड सोर्सेज ऑफ इन्वेस्टमेंट्स हो सकते हैं, जिसको हमारी इनकम में ऐड किया जा सकता है, हमारी इनकम माना जा सकता है, राइट। तो जो मैं आपको बता रहा था कि इन इनकम्स को हायर रेट पर टैक्स किया जाता है, तो वो हायर रेट है क्या? वो हायर रेट है 60% plus 25% surcharge plus 4% health and education cess, तो ये आपका 78% आ जाता है, ठीक है। और इस इनकम के अगेंस्ट ना तो कोई एग्जेम्पशन अलाउ होगा, ना तो कोई अलाउंस अलाउ होगी, ना तो कोई इनका, ना तो इनके अगेंस्ट कोई सेट ऑफ अलाउ होगा, राइट, ये बात है। एग्रीगेशन ऑफ इनकम हमारा कंप्लीट हो जाता है। हम बात करेंगे set off and carry forward of losses के बारे में, ठीक है। अब ओल्ड स्कीम और न्यू स्कीम में ये जो set off and carry forward है ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं। अब इसके लिए मैंने आप लोगों को एक दो चीजें बताई थी। एक चीज मैंने बताई थी कि हमें इस चैप्टर में सिर्फ वो वाले लॉसेस चाहिए जो पहले अपने ही हेड के अंदर बाकी किसी सोर्स से सेट ऑफ हो जाए, यानी इंटर सोर्स लॉसेस। उसके बाद अगर कोई लॉस बच जाए तो वो अपने ही साल के अंदर दूसरे हेड से एडजस्ट हो जाए, यानी इंटर हेड एडजस्टमेंट्स। और उसके बाद भी अगर थोड़ा बहुत लॉस बच जाए तो वो कैरी फॉरवर्ड हो जाए, ठीक है। तो इन तीनों कैटेगरीज में हम लोग बात करते हैं। इसको भी याद रखने का सिंपल तरीका मैंने आप लोगों को बताया था। All you have to do is just simply go head wise, ठीक है। हेड वाइज चलो, सबसे पहले इंटर सोर्स, फिर इंटर हेड, फिर आपका कैरी फॉरवर्ड, ठीक है। अब इसमें भी हेड वाइज चलो, कभी कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। सबसे पहला हेड कौन सा है? Income from salaries. क्या इनकम फ्रॉम सैलरीज के अंदर कोई भी लॉस हो सकता है? कभी भी सैलरी में आपको लॉस हो सकता है? सैलरी में लॉस पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो सैलरी के लॉस के सेट ऑफ की तो बात ही नहीं आती। हाउस प्रॉपर्टी के लॉस को देखो, हम लोगों ने कितने सारे क्वेश्चंस किए हैं हाउस प्रॉपर्टी में, जहां पर आपके पास मल्टीपल हाउस प्रॉपर्टीज होती थी, किसी एक में लॉस होता था, दूसरे में प्रॉफिट होता था, उन दोनों को आप सेट ऑफ कर देते थे। तो क्या inter source set off of losses of house properties में कभी भी कोई प्रॉब्लम आई है? कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। House property done. उसके बाद आ जाओ आप पीजीबीपी में। अब पीजीबीपी में आप आराम से, तीसरा हेड तो पीजीबीपी हो गया, पीजीबीपी में भी आप किसी भी बिजनेस हेड का जो, किसी भी बिजनेस का जो लॉस है वो किसी दूसरे बिजनेस के प्रॉफिट के अगेंस्ट सेट ऑफ कर सकते हो, एक्सेप्ट फॉर थ्री केसेस। एक अच्छा है, दो बुरे हैं, ठीक है। एक अच्छा कौन सा है? 35 एडी वाला, वो 14 बिजनेसेस, ठीक है, वो अच्छे बिजनेसेस हैं। तो ये 35 एडी वाले बिजनेसेस के जो लॉसेस होंगे वो 35 एडी वाले बिजनेसेस के प्रॉफिट्स के अगेंस्ट ही सेट ऑफ होंगे। और दो खराब वाले कौन से हैं? एक तो स्पेकुलेशन बिजनेस हो गया और दूसरा घोड़ों पर सट्टा लगाने वाला हो गया, ठीक है। तो बिजनेस के हेड के अंदर ये तीन एक्सेप्शंस आ गए। 35 एडी का लॉस 35 एडी के अगेंस्ट सेट ऑफ होगा, owning and maintaining race horses का loss owning and maintaining race horses के अगेंस्ट सेट ऑफ होगा, और स्पेकुलेशन बिजनेस का लॉस स्पेकुलेशन बिजनेस के इनकम के अगेंस्ट सेट ऑफ होगा, ठीक है। ये वाला डन। चौथा हेड कौन सा है आपका? चौथा हेड है आपका कैपिटल गेन्स। अब कैपिटल गेन्स में क्या हुआ? कैपिटल गेन्स के अंदर आपका जो लॉन्ग टर्म लॉस है वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं हो सकता, लेकिन short term capital loss long term capital, long term capital gain के अगेंस्ट सेट ऑफ किया जा सकता है। पांचवा हेड आपका कौन सा है? Income from other sources. क्या कभी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में लॉस आ सकता है? नहीं। अगर आप ऐसे पांचों हेड वाइज करोगे ना तो आपको कभी कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, हम हमेशा ये चीजें याद रहेंगी, राइट। इंटर सोर्स लॉसेज में और तो कुछ बचा नहीं, इंटर सोर्स लॉसेज में कुछ और बचा नहीं। उसके बाद आ जाओ आप इंटर हेड में, ठीक है। सैलरी हेड के बारे में बात करो, क्या सैलरी हेड में लॉस हो सकता है? नहीं, तो उसके लॉस को सेट ऑफ करने की जरूरत का बात ही नहीं होती। हाउस प्रॉपर्टी का लॉस, क्या हाउस प्रॉपर्टी में लॉस होता है? हाँ, हाउस प्रॉपर्टी का लॉस अगर हाउस प्रॉपर्टी के किसी प्रॉफिट के अगेंस्ट सेट ऑफ होने लायक नहीं है ठीक है, मतलब हाउस प्रॉपर्टी, कोई दूसरी हाउस प्रॉपर्टी हमारे पास है ही नहीं जिसके अंदर इतना प्रॉफिट है कि वो किसी और हाउस प्रॉपर्टी के लॉस को अपने अंदर सेट ऑफ कर सकता है। तो क्या हाउस प्रॉपर्टी का लॉस किसी दूसरे हेड के अंदर हम एडजस्ट कर सकते हैं? यस कर सकते हैं, 2 लाख तक का कर सकते हैं, ठीक है, only up to 2 lakh rupees. तो 2 लाख रुपीस तक का हाउस प्रॉपर्टी का लॉस हम किसी भी और हेड की इनकम के अगेंस्ट एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। फिर पीजीबीपी के बारे में बात आई थी, तो पीजीबीपी में मैंने आप लोगों को ओमकारा का एग्जाम्पल दिया था कि ठीक है, ओमकारा में मैंने आपको पूरी स्टोरी बताई थी और उसका एक डायलॉग था कि जो लड़की अपने बाप को ठग सकती है वो किसी और की सगी क्या होगी, राइट। तो यहां पर वही मैंने आपको बताया था कि पीजीबीपी में वो जो 3 लॉसेज हैं जो अपने ही सोर्स के अंदर, अपने ही हेड के अंदर किसी और सोर्स से सेट ऑफ नहीं हो रहे, तो वो किसी और हेड के क्या सगे होंगे, राइट। तो ये जो 35 एडी वाला लॉस है ये किसी और हेड के अगेंस्ट नहीं सेट ऑफ होगा, ये जो स्पेकुलेशन बिजनेस वाला लॉस है ये किसी और हेड के अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं होगा, ये जो owning and maintaining race horses वाला लॉस है ये किसी और हेड के अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं होगा, ठीक है। ये तो हो गई पीजीबीपी की। और मजे की बात सुनो, पीजीबीपी का लॉस सैलरी के अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं हो सकता है, ठीक है। नहीं तो ऐसे तो बड़ा आसान हो जाएगा ना, आप लॉजिकली सोचो, मैंने कोई जॉब ज्वाइन की, मैं नया मैं नया नया चार्टर्ड अकाउंटेंट बना, मैंने जॉब ज्वाइन की और मैंने कहा मैं फ्रीलांसिंग में अपना एक बिजनेस भी सेटअप कर रहा हूँ, ठीक है। अपनी पूरी की पूरी सैलरी मैंने लगा दी अपने बिजनेस में और मैंने कहा मेरा तो बिजनेस से बहुत ज्यादा लॉस है और सैलरी के अगेंस्ट उसका मैंने एडजस्टमेंट ले लिया, तो सरकार को तो टैक्स ही नहीं मिलेगा, ठीक है। तो बिजनेस का जो लॉस है वो सैलरी हेड की इनकम के अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं किया जा सकता है, राइट। फिर बात करते हैं हम लोग कैपिटल गेन्स के बारे में। तो अब कैपिटल गेन्स वाला जो लॉस है वो किसी भी और हेड के अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं किया जा सकता है, ठीक है। कैपिटल गेन का जो लॉस है वो सिर्फ और सिर्फ कैपिटल गेन्स के अगेंस्ट, कैपिटल गेन्स के प्रॉफिट्स के अगेंस्ट ही सेट ऑफ किया जाएगा, राइट। तो इंटर सोर्स हो गया, इंटर हेड हो गया। बात करते हैं कैरी फॉरवर्ड के बारे में। तो नॉर्मली आप ये याद रखो कि नॉर्मली आपको 8 साल तक के लिए कैरी फॉरवर्ड करने की परमिशन मिलती है, ठीक है। मतलब अगर आपका हाउस प्रॉपर्टी का लॉस है which is to be carried forward, तो आप उसको 8 साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो एंड सो ऑन, राइट। अब इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं। क्या पीजीबीपी के अंदर जो हमारे 3 एक्सेप्शंस थे, एक 35 एडी था, तो 35 एडी तो अच्छे वाले बिजनेसेस है, तो सरकार कहती है इसका आप लॉस कैरी फॉरवर्ड करो for an indefinite period of time, इसमें हम आपके ऊपर कोई रेस्ट्रिक्शन लगा ही नहीं रहे, ठीक है। तो 35 एडी वाले बिजनेसेस आप सेटअप करो, इसका कोई भी लॉस है आप उसको इनडेफिनेट पीरियड तक सेटअप सेट ऑफ करते रहो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Loss of loss from owning and maintaining race horses, और दूसरी चीज क्या थी, स्पेकुलेशन बिजनेस, ये तो दोनों खराब चीज है, तो सरकार कहती है इसका लॉस आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो सिर्फ 4 साल तक, बाकी सब में 8 साल, बात खत्म, ठीक है। ओल्ड स्कीम वाला set off and carry forward आपका खत्म हो गया, राइट। चलो एक बात और, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट, कि एक बार अगर आपका लॉस कैरी फॉरवर्ड हो गया, ठीक है, सपोज मेरा इस साल हाउस प्रॉपर्टी का 23-24 में हाउस प्रॉपर्टी में लॉस आया and I have carried it forward to the previous year 24-25, तो प्रीवियस ईयर 24-25 में मैं उस वाले लॉस को सिर्फ उस साल के हाउस प्रॉपर्टी ही इनकम के अगेंस्ट सेट ऑफ कर पाऊंगा, ठीक है। मतलब एक बार जब कोई लॉस कैरी फॉरवर्ड हो गया तो आगे आने वाले सालों में वो सिर्फ अपने ही हेड के किसी भी सोर्स के अगेंस्ट सेट ऑफ किया जा सकता है, ठीक है। इंटर हेड एडजस्टमेंट फिर अलाउड नहीं है और कैरीड फॉरवर्ड लॉसेस, ठीक है। अब हम डिफॉल्ट स्कीम में बात करते हैं। डिफॉल्ट स्कीम में क्या हो गया, inter source inter head carry forward.
तीनों सेम चीज है, ठीक है। इंटर सोर्स में आओ, देखो सबसे पहले क्या सैलरी में लॉस हो सकता है? नहीं। क्या हाउस प्रॉपर्टी में लॉस हो सकता है? हाँ। हाउस प्रॉपर्टी का लॉस दूसरे सोर्सेज से अलाउड है? हाँ। बिजनेस इनकम में आओ, बिजनेस इनकम में आओ, ठीक है। बिजनेस इनकम में पीजीबीपी में हमारे पास ओल्ड स्कीम में तीन एक्सेप्शंस होते थे, ठीक है। 35 AD, loss from owning and maintaining race horses और स्पेकुलेशन बिजनेस। न्यू स्कीम में 35 एडी के लॉसेस को आप कैरी फॉरवर्ड या सेट ऑफ नहीं कर सकते हो, ठीक है। न्यू स्कीम में 35 एडी के बिजनेसेस का जो लॉस होता है उसका आपको कोई सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड नहीं मिलता है, right. Not inter source, not inter head, nor carry forward, right. तो 35 एडी का अगर आपको लॉस क्लेम करना है तो आपको ओल्ड स्कीम में ही जाना चाहिए, राइट। ये तो हो गई एक प्रैक्टिकल टिप। अब आ जाओ इधर, हम लोग वापस आते हैं। तो पीजीबीपी के अंदर दो ही लॉसेस के एक्सेप्शंस रह गए अब, एक तो स्पेकुलेशन बिजनेस और एक आपका owning and maintaining race horses. तो ये दोनों लॉसेस इन्हीं सोर्सेस के इनकम्स के अगेंस्ट सेट ऑफ हो सकते हैं, ठीक है। ये दोनों इन्हीं सोर्सेस के इनकम्स के अगेंस्ट सेट ऑफ हो सकते हैं। ओनिंग घोड़ों वाला जो लॉस है वो घोड़ों वाली इनकम के अगेंस्ट ही सेट ऑफ होगा and so on, right. Capital gains का एग्जैक्टली सेम है। Short term capital loss can be adjusted against long term capital gain, लेकिन long term capital loss can not be adjusted against short term capital gain, ठीक है। ये हो गई इंटर सोर्स की बात। इंटर हेड के बारे में बात करते हैं। सैलरी हेड में तो लॉस आ ही नहीं सकता, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाउस प्रॉपर्टी में लॉस आता है। ओल्ड स्कीम में ऐसा था कि आप हाउस प्रॉपर्टी का लॉस 2 लाख रुपए तक किसी भी और हेड के अगेंस्ट सेट ऑफ कर सकते हो। न्यू स्कीम में ऐसा नहीं है। तो न्यू स्कीम में अगर हाउस प्रॉपर्टी में आपको लॉस होता है और कोई दूसरा सोर्स नहीं है प्रॉफिट का हाउस प्रॉपर्टी के हेड के अंदर, तो you will have to compulsorily carry forward the house property वाला लॉस, ठीक है। पीजीबीपी वाले लॉस में तो नॉर्मल जो लॉस है वो तो आप, जो पीजीबीपी का लॉस है वो सैलरीज के अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं हो सकता, उसके बारे में हम लोगों ने बात की। स्पेकुलेटिव बिजनेस और loss from owning and maintaining race horses, ये आपका आ, किसी और हेड के अगेंस्ट हो ही नहीं सकता। ये वही वाली बात हो गई, जो अपने ही हेड के अंदर किसी दूसरे सोर्स से नहीं सेट ऑफ हो सकता वो किसी दूसरे हेड से क्या ही सेट ऑफ होगा। And same, same is a thing with capital gain also, कि कैपिटल गेन के भी जो लॉस है वो किसी और हेड के अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं किए जा सकते हैं। Carry forward exactly same as old scheme except for one thing, 35 AD, 35 AD यहां पर कैरी फॉरवर्ड करने को मिलता ही नहीं है, तो इनडेफिनिट पीरियड के लिए कैरी फॉरवर्ड करने का कोई सेंस ही नहीं बनता। बाकी सारी चीजें 8 साल, owning and maintaining race horses 4 साल और स्पेकुलेशन बिजनेस 4 साल। डन हो गई बात। एंड यहां पर भी वही बात है कि एक बार अगर आपका लॉस कैरी फॉरवर्ड हो गया तो अगले साल वो उसी हेड के अगेंस्ट सेट ऑफ होगा, ठीक है, किसी दूसरे हेड के अगेंस्ट नहीं। अब देखो इधर, Following brought forward losses या depreciation is not allowed to be set off while computing total income under default tax regime, ठीक है। तो brought forward loss from self occupied house property, ठीक है, सेल्फ ऑक्यूपाइड हाउस प्रॉपर्टी का जो लॉस है उसको आप डिफॉल्ट स्कीम के अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं कर सकते हो। Brought forward business loss of specified business, specified business under section 35 AD, इसका भी आप कैरी फॉरवर्ड करके लॉस सेट ऑफ वगैरह नहीं कर सकते। Brought forward business loss on account of deduction under section 35।
और 35 टू ए ए, मतलब ये कौन से हो गए, साइंटिफिक रिसर्च, ठीक है। तो साइंटिफिक रिसर्च की वजह से अगर आपको कोई लॉस हो रहा है तो उसको आप कैरी फॉरवर्ड करके सेट ऑफ वगैरह नहीं कर सकते हो। Unabsorbed depreciation attributable to additional depreciation again under section 32(1)(2A, तो जो एडिशनल डेप्रिसिएशन होता है इसका भी आपको कैरी फॉरवर्ड सेट ऑफ वगैरह न्यू स्कीम में नहीं मिलता है। क्लियर हो गई बात। इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आओ देखो। लॉसेस नॉट सेट ऑफ और कैरी फॉरवर्ड, ठीक है। तो types of losses that can not be adjusted against other income और कैरीड, uh, कैरीड टू फ्यूचर ईयर्स कौन कौन से हो गए, loss from gambling, betting, card games etcetera, loss from an exempt source, ठीक है। तो ये आपका ओल्ड स्कीम न्यू स्कीम दोनों है, ये जो अदर पॉइंट्स है ये ओल्ड स्कीम न्यू स्कीम दोनों में है, ठीक है। तो आपका अगर कोई गैम्बलिंग, बेटिंग, मतलब इस टाइप की जो कैजुअल इनकम है उससे अगर आपको कोई भी लॉस हो रहा है तो ना तो उसका आपको कोई सेट ऑफ मिलेगा, ना तो उसको आपको कैरी फॉरवर्ड करने को मिलेगा। और दूसरी चीज, अगर आपकी कोई इनकम एग्जेम्प्ट होती है, जैसे मैं अगर किसी पार्टनरशिप में पार्टनर हूं तो उस पार्टनरशिप के प्रॉफिट का जो भी मुझे शेयर मिलेगा वो मेरे हाथ में एग्जेम्प्ट होगा। क्यों? क्योंकि उस पर पार्टनरशिप, अ, टैक्स देती है। तो अगर उस पार्टनरशिप से मुझे लॉस होगा तो जो मेरा शेयर ऑफ लॉस होगा उसका भी कैरी फॉरवर्ड वगैरह कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है, एग्जेम्प्ट सोर्स ऑफ इनकम है। ऑर्डर ऑफ सेट ऑफ क्या होगा? तो सबसे पहले आप सेट ऑफ करते हो करंट ईयर का डेप्रिसिएशन या capital expenditure on scientific research and current year expenditure on family planning to the extent allowed, old scheme में, ठीक है। न्यू स्कीम में तो आपका ये, अ, अ, न्यू स्कीम में तो साइंटिफिक, अ, नहीं, हाँ न्यू स्कीम में भी साइंटिफिक एक्सपेंडिचर अलाउड है, ठीक है, ये दोनों स्कीम्स का है, ये दोनों स्कीम्स का है, ठीक है। Brought forward loss from business profession, या उसके बाद करोगे तो सबसे पहले करंट ईयर का डेप्रिसिएशन या capital expenditure on scientific research and, uh, family planning, ठीक है। उसके बाद brought forward loss, brought forward business loss, फिर unabsorbed depreciation, unabsorbed capital expenditure on scientific research, फिर unabsorbed expenditure on family planning, पिछले वाले। तो इस सीक्वेंस में आपको सेट ऑफ एंड लॉसेस करना है। लॉसेस का अगर आपको कैरी फॉरवर्ड करना है, अगर आपको, अगर आप चाहते हो कि लॉसेस को आप कैरी फॉरवर्ड करके सेट ऑफ कर पाओ तो आपको रिटर्न फाइल करना पड़ेगा, ठीक है। तो सेक्शन 80 कहता है कि 139(3 में, 139(3, 139(3 हम लोग, अ, अ, पर, अ, हम लोग नेक्स्ट टू नेक्स्ट क्लासेस में पढ़ेंगे, नेक्स्ट टू नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट क्लास में तो हमारे डिडक्शंस है और उसके अगली क्लास में हम लोग रिटर्न फाइलिंग के बारे में बात करेंगे। तब मैं वहां पर आप लोगों को बताऊंगा कि रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट 139(1 में मेंशन्ड है, ठीक है, कि जिन लोगों का ऑडिट नहीं होना होता उनको रिटर्न फाइल करनी है बाई थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई 24, और जिनका ऑडिट होना होता है उनको, अ, रिटर्न फाइल करना है बाई थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2024, ठीक है। ये तो रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट्स हो गई। सरकार कहती है कि अगर आप अपना रिटर्न लॉस में फाइल करना चाहते हो तो आप लॉस रिटर्न भी फाइल कर सकते हो अंडर सेक्शन 139(3, ठीक है। तो लॉस का रिटर्न आप फाइल कर सकते हो अंडर सेक्शन 139(3, लेकिन लॉस का रिटर्न आपको टाइमली फाइल करना पड़ेगा। टाइम, uh, टाइम लिमिट्स क्या है? वही 139(1 वाली। For non audit assessees thirty first of July, for audit assessees thirty first of October. Section 80 कहता है कि अगर आपको लॉसेस को कैरी फॉरवर्ड करना है तो आपको लॉस रिटर्न फाइल करना ही पड़ेगा और लॉस रिटर्न भी आपको फाइल करना पड़ेगा up to the due dates mentioned under section 139(1। यानी सिंपल भाषा में अगर बोलूं तो लॉसेस को अगर आपको कैरी फॉरवर्ड करके सेट ऑफ करना है तो you have to file your returns either before thirty first of July और before thirty first of October as the case may be. ठीक है, लेकिन अब इसके भी दो एक्सेप्शंस हैं। इसके दो एक्सेप्शंस हैं कि लॉस फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी और अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन, ये आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो even if you haven't filed the return of income. ठीक है, even if you haven't filed the return of income आप इसको फिर भी कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। That's it. Okay, let's get started. Deductions from gross total income. आओ सबसे पहले बात करते हैं। यहां पर हम लोगों को बेसिकली तीन चीजें पढ़नी है। एक एग्जेम्पशंस अंडर सेक्शन 10, एक deductions under section, uh, under chapter 6A, और तीसरा section ten double A, deduction under section ten double A. ठीक है, तो what is the difference between exemption and a deduction? Exemption का मतलब होता है एक ऐसी चीज जो आपकी इनकम में काउंट ही नहीं होती है। ठीक है, फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चरल इनकम। तो एग्रीकल्चरल इनकम को हम अपनी आपकी इनकम में काउंट ही नहीं करते हैं। वो पार्शियल इंटीग्रेशन वाली बात अलग है कि आपकी इनकम टैक्स निकालते समय एक बार हम लोग उसको इंटीग्रेट कर लेते हैं, लेकिन जब हम कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम कर रहे होते हैं तो एग्रीकल्चरल इनकम हमारी हमेशा साइड में रहती है। सिर्फ business portion of the agricultural income, जो भी आपकी एग्रीकल्चरल इनकम होती है उसमें सिर्फ बिजनेस वाला पोर्शन ही हम लोग अपने डिस्कशन में इंक्लूड करके चलते हैं। ठीक है, तो एग्जेम्पशन हो गया वो चीजें जो आपके इनकम में इंक्लूड ही नहीं होती हैं। चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस कौन से होते हैं? चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस होते हैं जो ग्रॉस टोटल इनकम के बाद आप माइनस करते हो। ठीक है, तो आपने क्या किया, पांचों हेड्स का आपने इनकम कंप्यूट की, पांचों हेड्स की इनकम को कंप्यूट करने के बाद आपने क्लबिंग की, क्लबिंग करने के बाद आपने देखा कि कोई लॉसेज आपके सेट ऑफ वगैरह तो नहीं हो रहे, और उसके बाद आपके पास जो अराइव होती है वो होती है ग्रॉस टोटल इनकम, राइट। अब इस ग्रॉस टोटल इनकम में से आपको चैप्टर सिक्स ए के कुछ डिडक्शंस अलाउ होते हैं कि ग्रॉस टोटल इनकम है, इसमें से आप ये ये सारी चीजें माइनस कर लो और फिर आपकी आती है टोटल टैक्सेबल इनकम, राइट। एक और चीज होती है सेक्शन टेन डबल ए, तो ये उन यूनिट्स के लिए होती है जो कि एस ई जेड में होती है। ठीक है, तो एस ई जेड में अगर कोई यूनिट है जो मैन्युफैक्चरिंग कर रही है और वो कुछ एक्सपोर्ट करती है और एक्सपोर्ट करने से कुछ प्रॉफिट कमाती है, तो उस प्रॉफिट का थोड़ा सा डिडक्शन मिल जाता है अंडर सेक्शन टेन डबल ए। ठीक है, तो टेन डबल ए और चैप्टर सिक्स ए, ये दो चीजें जो है इनको डिडक्शंस बोलते हैं, और जो सेक्शन टेन है वो आपका एग्जेम्पशंस हो जाता है, वो आपकी इनकम में इंक्लूड ही नहीं किया जाता है। <clears throat> ठीक है, हम लोगों को deductions from gross total income में से ये दोनों चीजें पढ़नी है, बेसिकली दो डिडक्शंस, चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस और टेन डबल ए के डिडक्शंस। ठीक है, आओ सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने एक एक सेक्शन से। ठीक है, तो हमारा सबसे पहला सेक्शन जो है वो है सेक्शन एटी सी, अगर आप कुछ स्पेसिफाइड एसेट्स में इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको 80C में डिडक्शन मिलता है डेढ़ लाख रुपए तक का, ठीक है। आपको 80C में डिडक्शन मिलता है डेढ़ लाख रुपए का, लेकिन 80C का डिडक्शन आपको सिर्फ ओल्ड स्कीम में मिलता है, न्यू स्कीम में 80C का डिडक्शन नहीं मिलता। तो इसमें कई सारे मोड्स हैं, जो इंपॉर्टेंट मोड्स हैं वही मैंने यहां पर रखे हुए हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट मोड है लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम, ठीक है, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम। तो लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम के लिए अगर आप पैसा पे करते हो तो 80C में आपको उसका डिडक्शन मिलता है। और हमने इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज वाले चैप्टर में यह भी बात की थी कि लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी की मैच्योरिटी पर जो भी पैसा मिलता है वो आपकी इनकम में कंप्लीटली एग्जेम्प्ट हो जाता है अंडर सेक्शन 10 10D, ठीक है। उसकी कंडीशंस क्या है? अगर फर्स्ट अप्रैल 2003 के पहले, अगर फर्स्ट अप्रैल, अरे आ जाओ भाई, हाँ, अगर फर्स्ट अप्रैल 2003 के पहले आपने पॉलिसी इशू की, ठीक है, तो आपका प्रीमियम कितना डिडक्शन अलाउड होगा? Up to 20% of the of the capital sum assured, ठीक है। मतलब आपने अगर कैपिटल सम अश्योर किया सपोज 2 लाख रुपए का, तो चालीस हजार रुपए तक का प्रीमियम आपका डिडक्शन में अलाउड हो जाएगा, ठीक है। 20% ऑफ 2 लाख रुपए कितना हो गया? फोर्टी थाउजेंड रुपीज हो गया। तो फोर्टी थाउजेंड रुपीज तक का डिडक्शन आपको अलाउ हो जाएगा। अगर आपने प्रीमियम सपोज फिफ्टी थाउजेंड रुपीज पे किया तो आपको डिडक्शन फोर्टी थाउजेंड का ही मिलेगा और जो बचा हुआ टेन थाउजेंड है उसका आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। लेकिन ऐसी पॉलिसी से जब भी पैसा मैच्योर होगा तो वो कंप्लीटली एग्जेम्प्ट हो जाएगा अंडर सेक्शन टेन टेन डी। ये सिर्फ उन पॉलिसीज के बारे में बात हो रही है जो फर्स्ट अप्रैल 2003 से पहले इशू हुई है। From first April 2003 till thirty first March 2012। तो यहां पर अब टेन टेन डी का एग्जेम्पशन तभी मिलेगा अगर आपकी जो प्रीमियम पेड है वो 20% of the capital sum assured है, ठीक है। तो जो डिडक्शन की कंडीशन थी वही कंडीशन यहां पर भी डाल दी गई है टेन टेन डी वाली। अगर पॉलिसी फर्स्ट अप्रैल 2012 के बाद इशू की गई है, ठीक है, अगर पॉलिसी फर्स्ट अप्रैल 2012 के बाद इशू की गई है तो आपको डिडक्शन मिलेगा under section 80C up to 10% of the capital sum assured for premium up to 10% of the capital sum assured, और टेन टेन डी का एग्जेम्पशन भी तभी मिलेगा अगर प्रीमियम पेड 10% को एक्सीड नहीं कर रहा है तो, राइट। लेकिन फर्स्ट अप्रैल 2013 से डिसेबल्ड लोगों के लिए इसकी लिमिट बढ़ाकर 15% कर दी गई। मतलब अगर फर्स्ट अप्रैल 2013 के बाद आप पॉलिसी लेते हो for someone suffering with disability under section 80U और 80DDB, तो उसको डिडक्शन मिलेगा for the premium up to 15% of the actual capital sum assured, और 15% तक का अगर आपका प्रीमियम है तो आपको टेन टेन डी का एग्जेम्पशन भी मिल जाता है। नॉर्मल लोगों के लिए जो डिसेबल्ड नहीं है उन लोगों के लिए टेन, टेन परसेंट का ही प्रीमियम होगा, तभी उसको डिडक्शन और एग्जेम्पशन मिलेगा, ठीक है।
फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद से ये चीज यहां पर आ गई है कि आपको प्रीमियम का डिडक्शन मिलेगा <clears throat> जब प्रीमियम होगा 10% of the actual capital sum assured, ये हमें पता ही है। लेकिन टेन टेन डी का एग्जेम्पशन तभी मिलेगा अगर प्रीमियम पेड 5 लाख को क्रॉस नहीं कर रहा है कभी भी। इस पर हम लोगों ने डिटेल्ड डिस्कशन किया हुआ है from, uh, under the, um, in the chapter income from other sources, ठीक है, क्योंकि इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में था कि जितना लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी की मैच्योरिटी पर आपको पैसा मिलता है, अगर वो पैसा टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट नहीं है तो कहां टैक्सेबल होगा? इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा। तो टैक्सेबिलिटी के क्या रूल्स आए हैं उस पर पूरा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक, अ, गाइडेंस नोट इश्यू किया हुआ है और मैंने आपको बताया था कि उस गाइडेंस नोट से डायरेक्टली उठकर सवाल आपके एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। तो ये वाली जो चीज है टेन टेन डी में कितना एग्जेम्प्ट होगा, कितना नहीं एग्जेम्प्ट होगा, क्या-क्या कंडीशंस हैं, ये सारी की सारी चीजें डिटेल में हम लोगों ने डिस्कशन की है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज वाले चैप्टर में, तो उसको आप लोग वहां से देख सकते हो, ठीक। अगर आप PPF, SPF, RPF, approved superannuation fund में इन्वेस्ट करते हो तो भी आपको डिडक्शन मिल जाता है। अगर आप हाउसिंग लोन लेते हो, ठीक है, आपने कहीं से अपने मकान बनाने के लिए लोन लिया, उस हाउसिंग लोन का प्रिंसिपल रीपेमेंट करते हो, देखो इंटरेस्ट का डिडक्शन आपको सेक्शन 24 बी में मिलता है under section, uh, income from house property, under the head income from house property, ठीक है, लेकिन प्रिंसिपल रीपेमेंट का भी डिडक्शन आपको मिलेगा अंडर सेक्शन 80C, ठीक है। और 80C के जितने भी मोड्स हैं ओवरऑल लिमिट यहां की 1.5 लाख रुपए की है। फिर tuition fee to any Indian university, college, school for full time education of any 2 children. तो अगर आपने अपने किसी बच्चे के लिए स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी की फी पे की, कौन सी फी? ट्यूशन फी, तो 2 बच्चों की ट्यूशन फी का आपको डिडक्शन मिलेगा under section 80C। Term deposit for a fixed period of not less than 5 years with a scheduled bank. Term deposit अगर आपने किया उसका आपको डिडक्शन मिलेगा, 5 साल का लॉक इन है। Subscription to a notified bond of NABARD, इस पर भी। 5 year post office time deposit, senior citizen saving scheme account etcetera, contribution by the central government employee to additional account of NPS, ठीक है। तो नेशनल पेंशन स्कीम एक चीज होती है। नेशनल पेंशन स्कीम में दो प्रकार के अकाउंट्स होते हैं, टीयर 1 अकाउंट और टीयर 2 अकाउंट। टीयर 1 अकाउंट में जितना भी पैसा आप इन्वेस्ट करते हो उसका डिडक्शन 80CCD में मिलता है, और टीयर 2 में आप जितना भी पैसा इन्वेस्ट करते हो, जमा करते हो, उसका डिडक्शन आपको 80C में मिल जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है। वैसे टोटल 23 मोड्स हैं 80C में, लेकिन ये कुछ 9 मोड्स हैं, यही इंपॉर्टेंट है, इन्हीं से लगातार एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक सुकन्या समृद्धि भी है, लेकिन वो काफी याद रहता है तो इसलिए इसमें लिखने की जरूरत थी नहीं, ठीक है। नेक्स्ट सेक्शन हमारे पास आता है सेक्शन एटी ट्रिपल सी। ये कहता है कि अगर आपने किसी पेंशन फंड में कंट्रीब्यूशन किया तो आपको 1.5 लाख रुपए तक का उस पर डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है और क्वेश्चन में आपको दिखाई दे, एग्जाम के क्वेश्चन में अगर कहीं आपको दिखाई दे deposit in
deposit in LIC pension fund, LIC pension fund, तो एलआईसी पेंशन फंड का रिडक्शन आप हमेशा एटी ट्रिपल सी में ही लोगे, ठीक है। एलआईसी पेंशन फंड का डिडक्शन आप हमेशा एटी ट्रिपल सी में ही लोगे, एटी सी में नहीं लोगे। एटी सी में बोला गया भाई पेंशन फंड होगा तो डिडक्शन मिलेगा, लेकिन एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है उसमें एलआईसी पेंशन फंड लिखा हुआ होता है और आईसीएआई इसका डिडक्शन हमेशा एटी ट्रिपल सी में देता है, तो इसका डिडक्शन आपको भी एटी ट्रिपल सी में ही लेना है, ठीक है। आओ एटीसीसीडी के बारे में बात करते हैं। अब एटीसीसीडी के अंदर तीन सेक्शंस में रिडक्शन मिलता है। एटीसीसीडी है क्या? अगर आपने नेशनल पेंशन स्कीम में पैसा इन्वेस्ट किया तो आपको एटीसीसीडी का रिडक्शन मिलता है। नेशनल पेंशन स्कीम क्या होती है कि कोई भी इंप्लॉय अपनी सैलरी का थोड़ा सा पोर्शन इसमें डाल सकता है, जब तक वो रिटायर होगा तब तक उसके पास एक ह्यूज कॉर्पस जमा हो जाएगा। रिटायरमेंट के बाद वो इसमें से थोड़ा सा पैसा लमसम निकाल सकता है और बचा हुआ पैसा उसको मंथली पेंशन के रूप में मिलता रहेगा, ठीक है। ये स्कीम सबसे पहले गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए इंट्रोड्यूस की गई थी जब गवर्नमेंट ने पेंशन को बंद कर दिया था, और उसके बाद इस चीज को एक्सपैंड कर दिया था for normal employees as well as for self employed people as well, ठीक है। अब यहां पर डिडक्शन मिलता है अंडर थ्री सेक्शंस, एटीसीसीडी 1, एटीसीसीडी 1B और एटीसीसीडी 2, ठीक है। तो एप्लीकेबिलिटी क्या हो गई? Central government employees post first January 2024 and others and self employed, यहां पर भी all individuals contributing to NPS, ठीक है। और एटीसीसीडी 2 का रिडक्शन मिलता है एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन पे। एम्प्लॉयर अगर आपका कंट्रीब्यूट कर रहा है तो उसके कंट्रीब्यूशन का रिडक्शन एटीसीसीडी 2 में मिलता है। खुद के कंट्रीब्यूशन का रिडक्शन मिलता है एटीसीसीडी 1 में और एटीसीसीडी 1B में, और एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन का रिडक्शन मिलता है एटीसीसीडी 2 में, ठीक है। तो स्कीम वीम ठीक है, वो आप देख लेना। डिडक्शन लिमिट देखो, डिडक्शन लिमिट देखो, अगर आप एम्प्लॉई हो, अगर आप एम्प्लॉई हो तो एटीसीसीडी 1 की क्या लिमिट है? 10% ऑफ सैलरी, ठीक है। अगर आप एम्प्लॉई नहीं हो तो 20% of gross total income, self employed हो तो 20% ऑफ ग्रॉस टोटल इनकम, ये लिमिट्स हैं एटीसीसीडी 1 की। लेकिन आपको पता है एक सेक्शन होता है एटीसीसीई, एटीसीसीई कहता है कि एटीसी, एटीसीसीसी और एटीसीसीडी 1 इन तीनों का डिडक्शन मिलाकर 1.5 लाख से ज्यादा नहीं हो सकता, ठीक है। एटीसीसीई कहता है कि ये तीन सेक्शंस हैं, इन तीनों सेक्शंस का रिडक्शन मिलाकर 1.5 लाख से ज्यादा नहीं हो सकता। कौन से तीन सेक्शंस? एटीसी, एटी ट्रिपल सी और एटीसीसीडी 1, ठीक है। एटीसीसीडी 1 भी एटीसीसीई की लिमिट के अंदर नहीं आता और एटीसीसीडी 2 भी एटीसीसीई की लिमिट में नहीं आता है। तो यहां पर देखो एटीसीसीडी 1 में लिखा हुआ है maximum one lakh fifty thousand rupees under section ATCCE. I hope आप लोग इन Notes को, जो Notes बनाने का तरीका है आप लोग उसको अप्रिशिएट करोगे। कलर्ड Notes हैं, टैबुलर फॉर्म में सारी की सारी समरी आप लोगों को दी हुई है, एकदम लास्ट मिनट रिवीजन के लिए अच्छा खासा आपका हो सकता है, ठीक है।
एडिशनल 50,000 आपको मिलेगा यहां पर ये जो 80CCD 1B है, 80CCD 1B में जो आपको रिडक्शन मिलता है तो इसमें एडिशनल 50,000 का रिडक्शन मिलता है 80CCE की लिमिट के ऊपर, ठीक है। तो अब एग्जाम में जब प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं और आपने कंट्रीब्यूट किया हुआ होता है 80CCD वाले में, एनपीएस में कंट्रीब्यूट किया हुआ है, तो हम आंख बंद करके सबसे पहले 50,000 का रिडक्शन 80CCD 1B में ले लेते हैं और बचा हुआ जो होता है उसका रिडक्शन हम लोग 80CCD 1 में लेते हैं, ठीक है। अच्छा, सेक्शन 80CCD 2 में क्या होता है, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयर है तो 14% ऑफ द सैलरी का रिडक्शन मिलेगा आपको, लेकिन पहले ये 80CCD 2 वाला कंट्रीब्यूशन आपकी सैलरी में ऐड होगा, ठीक है। तो जितना भी आपका एम्प्लॉयर आपके लिए एनपीएस में कंट्रीब्यूट करेगा वो कंट्रीब्यूशन पहले आपकी सैलरी में ऐड होगा और उसके बाद ग्रॉस टोटल इनकम में से माइनस होगा, ठीक है। और फिर 10% of the salary for others, तो बाकी लोगों के लिए 10% ऑफ द सैलरी का रिडक्शन मिल जाता है एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन, <clears throat> ठीक है। 80CCD 1 का डिडक्शन आपको मिलेगा ओल्ड स्कीम में, 80CCD 1 का डिडक्शन आपको मिलेगा ओल्ड स्कीम में, 80CCD 1B का डिडक्शन आपको मिलेगा ओल्ड स्कीम में, लेकिन 80CCD 2 का डिडक्शन ओल्ड एंड न्यू दोनों में आपको मिल जाएगा, ठीक है। 80CCE की लिमिट कहां अप्लाई करती है? 80CCD 1 की में अप्लाई करती है, 80CCD 1B में अप्लाई नहीं करती, 80CCD 2 में भी अप्लाई नहीं करती है। जब आप पैसा विथड्रॉ करोगे तो वो पैसा टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने विथड्रॉ किया या पॉलिसी से ऑप्ट आउट कर लिया या आपने कोई एन्युटी परचेज कर ली, ठीक है, तो ये पैसा आपका टैक्सेबल हो जाएगा। अब एग्जेम्पशन कितना मिलेगा? अगर आपने क्लोज की पॉलिसी को या ऑप्ट आउट किया तो 60% आपका टैक्स फ्री हो जाता है अंडर सेक्शन 12A, ठीक है। तो 60% टैक्स फ्री हो जाएगा, 40% ही टैक्सेबल हो जाएगा। और अगर पार्शियल विथड्रॉ किया तो 25% आपका टैक्स फ्री हो जाएगा और बाकी 75% आपका टैक्सेबल हो जाएगा। तो 25% आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, बाकी आपका टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक। उसके बाद 80, 80CCE तो कुछ भी नहीं है कि 80C, 80CCC और 80CCD1 इन तीनों का मिलाकर 1.5 लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए, सिंपल। उसके बाद ये देखो <clears throat> एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस हुआ है, अग्निपथ स्कीम 80CCH, ठीक है। तो अब जिस तरह से 80CCD था, ये एनपीएस वाला था, उसी तरह से यहां पर भी है 80CCH1 और 80CCH2। एप्लीकेबल क्या है? एप्लीकेबिलिटी है individual Agniveers enrolled in Agnipath scheme. तो ये बेसिकली जो हमारे देश का यूथ है उसको आर्मी में भेजने के लिए प्रोत्साहन, प्रोत्साहन, प्रोत्साहन देने के लिए ये वाली स्कीम लाई गई है, मोटिवेट करने के लिए कि जो यूथ है वो आर्मी में जाए, राइट। तो अब आर्मी में जाने के लिए अग्निवीर, अग्निपथ स्कीम बनाई गई है और इसमें क्या होता है, जो भी इसमें एनरोल्ड होते हैं तो वो अपना कंट्रीब्यूशन करते हैं और उनका एम्प्लॉयर यानी गवर्नमेंट वो भी कंट्रीब्यूट करती है। तो जो गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करती है उसका भी डिडक्शन मिलता है 80CCH2 में, और जो खुद का कंट्रीब्यूशन होता है उसका डिडक्शन मिलता है 80CCH1 में, ठीक है।
तो ये यही हो गया आपका कंट्रीब्यूशन। एग्जेम्पशन टेन ट्वेल्व सी में पेमेंट्स टू अग्निवीर और their nominees from Agnipath corpus fund, ठीक है। तो जो भी आपको जब भी मैच्योरिटी पर मिलेगा या जो भी नॉमिनीज को मिलेगा या आपको खुद को मिलेगा <coughs> वो पैसा कंप्लीटली एग्जेम्प्ट होता है, वो पैसा कंप्लीटली एग्जेम्प्ट होता है। कंट्रीब्यूशन कितना, thirty percent of Agniveer package by the individual. तो eighty C C H one में आपको कितना रिडक्शन मिलेगा, जो भी आपका अग्निवीर पैकेज है उसका तीस परसेंट आपको डोने, उसका तीस परसेंट तक का कंट्रीब्यूशन का आपको रिडक्शन मिल जाएगा। और इतना ही पैसा अगर गवर्नमेंट जो आपका एम्प्लॉयर है वो कंट्रीब्यूट करेगा तो उसका रिडक्शन आपको eighty C C H two में मिल जाएगा, ठीक है। डिडक्शन अवेलेबिलिटी, अच्छा ये आपको मिलेगा ओल्ड स्कीम में ही, ठीक है। खुद के कंट्रीब्यूशन का रिडक्शन आपको सिर्फ ओल्ड स्कीम में मिलेगा, राइट। ये आपको अ, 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 ये जो है eighty C C H two वाला, ये ओल्ड और न्यू दोनों में मिल जाएगा, ठीक है, ये ओल्ड और न्यू दोनों में मिल जाएगा। तो डिडक्शन अवेलेबिलिटी क्या है, deduction for contributions to Agniveer corpus fund if opted out of the default scheme. यहां पर क्या है, eighty C C H two में deduction for government's contribution included in salary but deductible, ठीक है। तो क्या होगा, जो सैलरी में आपको मिला, जो गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन हुआ आपके अग्निवीर कॉर्पस फंड में, पहले वो आपकी सैलरी में ऐड होगा और उसके बाद उसका रिडक्शन मिलेगा, ठीक है। फंड से जो भी आपको पैसा मिलेगा वो फुल्ली एग्जेम्प्ट होगा। Eighty C C H one का रिडक्शन आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा, ये आपको ओल्ड एंड न्यू दोनों में मिल जाएगा। Exemption applies regardless of tax regime, ठीक है। तो ये जो मैच्योरिटी पर या जो विथड्रॉल पर पैसा होता है वो कंप्लीटली एग्जेम्प्ट रहेगा, चाहे ओल्ड स्कीम हो चाहे न्यू स्कीम हो। Quantum of deduction, amount deposited in Agniveer Corpus Fund on or after 1st November 24, full amount of government contribution, full amount received, ये आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली ये जो eighty C C H वाला आया है, अग्निपथ स्कीम वाला, इसमें क्या है कि जो अग्निवीर्स होते हैं वो अपना तीस percent of the Agniveer package का कंट्रीब्यूशन करेंगे तो उनको eighty C C H one में रिडक्शन मिलेगा, ठीक है। ज्यादा भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं लेकिन डिडक्शन मिलेगा only up to thirty percent of Agniveer package. Employer जितना भी कंट्रीब्यूट करेगा उसको उसका रिडक्शन मिलेगा, पर पहले वो आपकी सैलरी में ऐड होगा, बाद में उसका रिडक्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट एटीडी है मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम वाला, ठीक है, एटीडी है मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम वाला। तो अगर आप self spouse and dependent children के लिए, अगर आप सेल्फ स्पाउस और डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए हेल्थ इंश्योरेंस लेते हो तो पच्चीस हजार रुपए तक का आपको रिडक्शन मिलता है। अगर कोई भी सीनियर सिटीजन है आपके या आपके स्पाउस में से वगैरह वगैरह, तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का आपको रिडक्शन मिल जाता है। <coughs> अगर आप एच यू एफ हो तो एनी फैमिली मेंबर आपका वो हो जाता है, उसके लिए आपको रिडक्शन मिल जाएगा। अगर आप सी जी एच एस या नोटिफाइड स्कीम में इन्वेस्ट करते हो तो भी आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का रिडक्शन मिलता है। अगर कोई भी सीनियर सिटीजन है तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का रिडक्शन हो जाता है। जब आप पेरेंट्स के लिए हेल्थ इंश्योरेंस लेते हो, जब आप पेरेंट्स के लिए हेल्थ इंश्योरेंस लेते हो तो आपको एडिशनल ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का रिडक्शन मिलता है, लेकिन अगर पेरेंट्स सीनियर सिटीजन हैं तो आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक का रिडक्शन मिल जाता है। अगर कोई सीनियर सिटीजन ऐसा है जिसको जिसके पास हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं है, तो उन सीनियर सिटीजन के लिए अगर आप मेडिकल एक्सपेंडिचर इनकर कर रहे हो तो उसके लिए भी आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का रिडक्शन मिल जाएगा।
ठीक है, अगर आपके दोनों पेरेंट्स हैं तो दोनों पेरेंट्स का रिडक्शन पचास हजार से ऊपर नहीं हो सकता। अगर आप प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप कर रहे हो तो सिर्फ इसका पेमेंट आप कैश में कर सकते हो और इसका आपको पांच हजार रुपए का रिडक्शन मिलेगा। लेकिन ये जो पांच हजार रुपए है ये इस पच्चीस हजार और ये मतलब अपने लिए पच्चीस पचास वाली लिमिट के अंदर ही आता है, मतलब this is not over and above twenty five thousand और फिफ्टी थाउजेंड लिमिट। ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का आपको रिडक्शन मिलेगा और अगर आप सीनियर सिटीजन हो तो आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का रिडक्शन मिलेगा। Medical health preventive health checkup के लिए अगर आप दे रहे हो तो आपको फाइव थाउजेंड रुपीज तक का ही रिडक्शन मिलेगा, but this five thousand rupees is included in the twenty five thousand and fifty thousand limit. ठीक है, this is not over and above. कोई भी हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम अगर आप पे करोगे तो that has to be paid by any mode other than cash. Cash में पे करोगे तो उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा, लेकिन प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप का जो अगर आप पेमेंट कर रहे हो वो कैश में भी करोगे तो भी आपको उसका रिडक्शन मिल जाएगा। <clears throat> ठीक, एटीडीडी इज डिपेंडेंट डिसेबल्ड। ठीक है, एटीडीडी इज डिपेंडेंट डिसेबल्ड। अच्छा, बाय द वे ये सारे के सारे सेक्शंस का रिडक्शन आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। एटीडी में भी आपको जो रिडक्शन मिलेगा वो ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। ठीक है, एटीडी में भी आपको जो रिडक्शन मिलेगा वो ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। ओके, एटीडीडी डिपेंडेंट डिसेबल्ड, यहां पर आपको रिडक्शन मिलेगा ओल्ड स्कीम में। ठीक है, एलिजिबल uh, क्या है, resident of India both individuals and HUFs. Qualifying payment क्या है, जब आप किसी डिपेंडेंट डिसेबल्ड के लिए, किसी एक डिसेबल्ड बंदे के लिए जो कि आप पर डिपेंडेंट है, उसकी कोई मेडिकल केयर वगैरह कर रहे हो, ठीक है, उसकी मेडिकल केयर वगैरह कर रहे हो तो उसका आपको रिडक्शन मिल जाएगा, उसका आपको रिडक्शन मिलेगा। सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज मिलेगा फ्लैट डिडक्शन फॉर डिसेबिलिटी, और अगर सिवियर डिसेबिलिटी है तो one lakh twenty five thousand rupees का रिडक्शन मिलेगा। ठीक है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का फ्लैट डिडक्शन मिलेगा नॉर्मल डिसेबिलिटी पर, और अगर सिवियर डिसेबिलिटी है तो one lakh twenty five thousand rupees का रिडक्शन मिलेगा। I hope this is clear. ठीक है, कंडीशन, हाँ, तो फिर एक सर्टिफिकेट तो चाहिए होगा। डिपेंडेंट का मतलब क्या है, इंडिविजुअल के लिए स्पाउस, चिल्ड्रन, पेरेंट्स, ब्रदर और सिस्टर। ठीक है, स्पाउस, चिल्ड्रन, पेरेंट्स, ब्रदर और सिस्टर, तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी होंगी। ठीक है, ये हर सेक्शन के लिए थोड़ा बहुत अलग अलग है, तो this you need to remember. ठीक, then we have एटीडीडीबी। एटीडीडीबी क्या कहता है? एटीडीडीबी ये कहता है कि अगर आप <clears throat> अगर आप पेमेंट कर रहे हो, अगर आप पेमेंट कर रहे हो डिसेबिलिटी के लिए, ठीक है, ये भी बेसिकली वही डिसेबिलिटी वाली ही चीज है कि डिसेबिलिटी के लिए आ, कोई कोई ऐसा बंदा है जिसकी डिसेबिलिटी के लिए आप नर्सिंग वगैरह कर रहे हो, मेडिकल केयर वगैरह कर रहे हो, तो फिर आपको उसका रिडक्शन मिलेगा एटीडीडीबी। तो for self and dependent spouse, children, parents, brothers, sisters who are wholly or mainly dependent on the individual for support and maintenance.
Actual sum paid और 40,000 rupees whichever is less, 1 lakh rupees for senior citizens minus any amount received from the insurance और reimbursed by the employer. HUF के लिए ये हो जाता है any member of the HUF, और यहाँ पर क्वांटम ऑफ डिडक्शन क्या है, या तो 40,000 रुपए या तो 1 लाख रुपए माइनस जितना भी पैसा आपको एम्प्लॉयर से या इंश्योरर से मिला है, ठीक है। ये रिडक्शन भी आपको तभी मिलेगा जब आपने ओल्ड स्कीम के लिए ऑप्ट किया है, न्यू स्कीम में इसका रिडक्शन आपको नहीं मिलता, ठीक है। तो 80DD क्या हो गया, डिपेंडेंट डिसेबल्ड, वहां पर फ्लैट 75,000 रुपीस का रिडक्शन मिलता है, और अगर डिसेबिलिटी सिवियर है तो 125 का रिडक्शन मिलता है। 80DD में, 80DD में सीनियर सिटीजन से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। 80DD सिंपली बात करता है डिपेंडेंट डिसेबल्ड के बारे में, तो वहां पर फोकस किया गया है डिसेबिलिटी के ऊपर, ठीक है। यहां 80DDB में फोकस किया गया है प्रिस्क्राइब्ड डिजीज की केयर पर। तो अगर कोई आपका डिपेंडेंट है, अगर कोई आपका डिपेंडेंट है और वो प्रिस्क्राइब्ड डिजीज से सफर कर रहा है और उसके लिए आप खर्चा कर रहे हो, तो जितना खर्चा आप करोगे उसका आपको रिडक्शन मिलेगा अप टू 40,000 रुपीज, और अगर सीनियर सिटीजन्स के लिए किया तो अप टू 1 लाख रुपीज का खर्चा मिलेगा। लेकिन अगर इंश्योरेंस कंपनी से या एम्प्लॉयर से कुछ रीइंबर्स हो गया तो वो माइनस हो जाएगा, ठीक। फिर एटीई हायर एजुकेशन के लिए अगर आपने लोन लिया, उस लोन पर जब आप इंटरेस्ट पे करोगे उसका रिडक्शन आपको एटीई में मिलेगा, ठीक है। ध्यान रखना जो एटीसी में किया था वो था tuition fee paid for children, ठीक है। ट्यूशन फी था इंडिया में, अगर आप किसी भी स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में पे कर रहे हो अपने बच्चों के लिए तो ट्यूशन फी का रिडक्शन एटीसी में मिलेगा। यहां आप अपने लिए, बीवी के लिए, बच्चों के लिए, किसी के लिए भी हायर एजुकेशन के लिए लोन ले सकते हो और उस लोन पर जो आप इंटरेस्ट पे करोगे उसका रिडक्शन एटीई में मिलेगा, ठीक। इंडिविजुअल, स्पाउस और चिल्ड्रन या जिसके लिए आप लीगल गार्डियन हो वो, ठीक है। इंटरेस्ट पेमेंट आपको मिलेगा इनिशियल असेसमेंट ईयर के लिए और फिर सात assessment year initially immediately succeeding the initial assessment year, या जब तक आपका लोन नहीं पे हो जाता। तो यहां पर कोई लिमिट नहीं है, जितने का भी इंटरेस्ट है आपको पूरे इंटरेस्ट का रिडक्शन मिल जाएगा, लेकिन सिर्फ ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। नेक्स्ट, अगर आपने मकान पर मकान, अ, मकान खरीदने के लिए लोन लिया है, अगर आपने मकान खरीदने के लिए लोन लिया है तो उस पर जो भी आप इंटरेस्ट पे करते हो उसका रिडक्शन आपको मिलता है एटीईई में, ठीक है। 24B में तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी से मिल जाता है, उसी हेड के अंदर मिल जाता है। एटीईई में आपको ग्रॉस टोटल इनकम से कुछ एडिशनल डिडक्शन भी मिलता है, ठीक है। इंडिविजुअल्स को मिलता है इंटरेस्ट ऑन लोन का reduction up to 50,000 rupees for interest on loan, लेकिन इसकी कंडीशंस है। कंडीशन क्या है? लोन सैंक्शन होना चाहिए प्रीवियस ईयर 16-17 में, लोन का अमाउंट 35 लाख या उससे कम होना चाहिए, हाउस की वैल्यू 50 लाख या उससे कम होनी चाहिए, और असेसी के पास कोई और हाउस नहीं होना चाहिए on the date of sanction of loan, ठीक है। ये भी आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। नेक्स्ट आपके पास आता है एटीईईए। ये भी हाउस प्रॉपर्टी के एक्विजिशन पर जब आप लोन लेते हो तो उस पर जो भी आप इंटरेस्ट पे करते हो उसका रिडक्शन यहां पर आपको मिल जाता है।
एलिजिबल असेसी यहाँ पर इंडिविजुअल है, interest payable on loan for purchase of house property, यहाँ की लिमिट है डेढ़ लाख रुपए। आओ इसकी कंडीशंस देखते हैं, इसमें भी चार कंडीशंस हैं। यहां लोन आपका सैंक्शन होना चाहिए फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 19 टिल थर्टी फर्स्ट मार्च 22। तो एटीईईए में क्या है, फर्स्ट अप्रैल 19 से इकतीस मार्च 22 के बीच में लोन सैंक्शन होना चाहिए। मकान की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 45 लाख या उससे कम होनी चाहिए। मकान की जो वैल्यू है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है 45 लाख या उससे कम होनी चाहिए। और जिस दिन लोन सैंक्शन हुआ उस दिन कोई और मकान इसके पास नहीं होना चाहिए और एटीईई में इसको कोई डिडक्शन नहीं मिलना चाहिए। ठीक है, एटीईई में इसको कोई और डिडक्शन नहीं मिलना चाहिए, ये भी आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। फिर आता है आपका एटीईईबी। अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदते हो, अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदते हो, इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदने के लिए आप लोन लेते हो, उस लोन पर जो भी आप इंटरेस्ट पे करोगे उसका रिडक्शन आपको एटीईईबी में मिलेगा। ठीक है, एटीईईबी में मिलेगा। डेढ़ लाख की इसकी लिमिट है। लोन सैंक्शन होना चाहिए फर्स्ट अप्रैल 19 से इकतीस मार्च 23 के बीच में, और यह भी आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। फिर हम आते हैं एटीजी पर। जब आप डोनेशंस करते हो तो आपको एटीजी में रिडक्शन मिलता है। ठीक है, अब इसमें चार कैटेगरीज होती हैं, 100% without any qualifying limit, 50% without any qualifying limit, 100% subject to qualifying limit and 50% subject to qualifying limit. ठीक है, तो यहां पर पहले इन कैटेगरीज में कौन-कौन सी चीजें हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो जो कैटेगरी वन है hundred percent, hundred percent without any qualifying limit, तो इसमें prime minister's national relief fund आता है, national children's fund, Swachh Bharat Kosh, national defence fund, PMKS fund वगैरह। ठीक है, तो ये आपका hundred percent without qualifying limit में आ गया। यहां 50% without any qualifying limit prime minister's drought relief fund आ जाता है। यहां पर दो चीजें आती हैं, फैमिली प्लानिंग वाला और ओलंपिक्स वाला, 100% सब्जेक्ट टू क्वालिफाइंग लिमिट। और यहां पर क्या आता है, ये मैंने आपको कैसे याद कराया था, मैंने आपको याद कराया था कोई भी चैरिटेबल एक्टिविटी करो, ठीक है, कोई भी चैरिटेबल एक्टिविटी करो तो 50% without, uh, 50% subject to qualifying limit. अब पूछा जाता है भाई चैरिटेबल एक्टिविटी क्या करें, चैरिटेबल एक्टिविटी क्या करें, ठीक है, कोई भी चैरिटेबल एक्टिविटी करो आपको <coughs> आपको रिडक्शन मिलेगा 50% सब्जेक्ट टू क्वालिफाइंग लिमिट। तो पूछा जाएगा भाई चैरिटेबल एक्टिविटी क्या करें, तो देखो यहां पर फैमिली प्लानिंग की बात तो हो ही गई थी, तो फैमिली प्लानिंग के अलावा कोई बात कर लो, ठीक है, फैमिली प्लानिंग के अलावा क्या बात करें, क्या बात करें, अरे माइनॉरिटी के लिए घर बनवा दो, माइनॉरिटी के लिए घर बनवा दो, ठीक है, तो माइनॉरिटी वाला और घर बनवाने वाला, और माइनॉरिटी के लिए घर बनवा के क्या करें, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे बनवा दो, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे बनवा दो, ठीक है। तो ये पांच चीजें जो आपको ऐसे याद हो सकती हैं। यहां पर जो कैटेगरी थ्री है इसमें तो दो चीजें हैं, क्या, एक तो फैमिली प्लानिंग, दूसरा स्पोर्ट्स, ठीक है, फैमिली प्लानिंग दूसरा स्पोर्ट्स। फिर ये वाली जो चौथी चीज है इसमें पांच कैटेगरीज हैं, कोई भी चैरिटेबल एक्टिविटी, कोई भी चैरिटेबल एक्टिविटी मतलब क्या, फैमिली प्लानिंग तो हो गई ना, फैमिली प्लानिंग के अलावा, अरे भाई फैमिली प्लानिंग के अलावा क्या, मकान बनवा दो भाई, किसके लिए मकान बनवा दूं, माइनर्स के लिए मकान बनवा दो, अच्छा और क्या करवा दो, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे रिपेयर करवा दो, सिंपल, ठीक है।
क्वालिफाइंग लिमिट का मतलब होता है 10% of adjusted total income, 10% of adjusted total income. और एडजस्टेड टोटल इनकम होती है gross total income minus all the deductions except 80G minus capital gains, ठीक है। एडजस्टेड टोटल इनकम होती है gross total income minus deductions except 80G, short term capital gain under section triple one A and long term capital gains. तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स में आपके सारे के सारे आ गए, <coughs> शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आपका स्पेसिफिकली ट्रिपल वन ए वाला आ गया जो शेयर्स वाला होता है। ये आपकी एडजस्टेड टोटल इनकम है। इसका 10% क्वालिफाइंग लिमिट आ गई, इसका 10% क्वालिफाइंग लिमिट आ गई। अब देखो डिडक्शन कैसे अलाउ होता है, अब देखो डिडक्शन कैसे अलाउ होता है। उसके लिए मैंने यहां पर एक एग्जांपल दिया हुआ है कि मान लो आप कैटेगरी 4 में हो, 50% सब्जेक्ट टू क्वालिफाइंग लिमिट, आपने एक्चुअल डोनेशन किया 1 लाख रुपए का और आपकी क्वालिफाइंग लिमिट आई 80,000 रुपए की, आपकी क्वालिफाइंग लिमिट आई 80,000 रुपए। आपका मन क्या करेगा? आपका मन करेगा कि अरे 50% सब्जेक्ट टू क्वालिफाइंग लिमिट, तो डोनेशन का 50% ले लो 50,000, मुझे तो 50,000 का डिडक्शन मिल जाना चाहिए। आपके मन में ऐसा आएगा, आपके मन में ऐसा आएगा कि 50%, ठीक है, 50,000 का डिडक्शन मिल जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि 50,000 80,000 से तो कम है। ऐसा आपके मन में आएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। होता कैसे है कि आपको देखना होगा the amount of actual donation या qualifying limit whichever is lower. तो लोअर क्या आया? लोअर आया 80,000। अब इसका 50% आपको करना होगा और इसका 50% आएगा 40,000, इसका आपको डिडक्शन मिलेगा, ठीक है। तो 50% सब्जेक्ट टू क्वालिफाइंग लिमिट का मतलब है कि जो डोनेशन या qualifying limit whichever is lower, जो लोअर है उसका 50%, ठीक है। Don't do 50% of the donation और qualifying limit whichever is lower. Feel ये आती है लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। तो पहले आप 100% वाला एडजस्ट करोगे, बाद में 50% वाला एडजस्ट करोगे। 2000 से ऊपर अगर आपने कैश में पेमेंट किया तो कोई आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। 2000 रुपए का भी डिडक्शन नहीं मिलेगा। मान लो आपने 5000 रुपए डोनेशन किया कैश में, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आपको 2000 का डिडक्शन मिल जाएगा, पूरा 5000 डिसअलाउड हो जाएगा, <clears throat> ठीक है। और इंडिविजुअल्स, एचयूएफ्स, एओपीज, बीओआईज को तभी डिडक्शन मिलेगा अगर आप ऑप्ट आउट करोगे, मतलब आप ओल्ड स्कीम में जाओगे तभी। एटीजीजी मैंने आपको बताया था घर घर, ठीक है, एटीजीजी मैंने आपको बताया था घर घर। जिन लोगों को एचआरए नहीं मिलता है उन लोगों को मकान के रेंट पर एटीजीजी में ग्रॉस टोटल इनकम से डिडक्शन मिल जाता है। तो कौन है eligible? Individual not in receipt of house rent allowance. Eligible payment क्या है? Rent paid for residential accommodation. क्या है? Least of the following is exempt, ठीक है। वहां हम लोग क्या करते थे? वहां हम लोग तीन चीजें करते थे लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग में। एचआरए में हम लोग तीन चीजें क्या क्या करते थे? हम लोग सबसे पहले तो करते थे एक्चुअल रेंट पेड, ठीक है, सॉरी एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड। हम लोग वहां पर करते थे एचआरए में एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड, ठीक है। अब यहां पर तो एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड है ही नहीं कुछ। दूसरी चीज वहां पर हम लोग करते थे rent paid minus 10% of the salary, और तीसरी चीज करते थे 40 या 50% of the salary depending upon the city in which you are located, ठीक है।
यहां क्या है, जो एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड है, यहां पर तो एचआरए रिसीव्ड ही नहीं है, उसकी जगह आप कर दो फाइव थाउजेंड रुपीज पर मंथ, यानी सिक्सटी थाउजेंड रुपीज, ठीक है। दूसरी चीज क्या आ गई, rent paid minus ten percent of the salary था, यहां आ गया rent paid minus ten percent of the total income. तीसरी चीज क्या थी, फोर्टी या fifty percent of the salary, यहां पर वो आ गया twenty five percent of the total income, ठीक है। बस सिंपल हो गई बात, ओल्ड स्कीम में ही इसका रिडक्शन आपको मिलेगा। नेक्स्ट आता है एटीजीजीए। तो जो बंदे बिजनेस में नहीं है वो अगर साइंटिफिक रिसर्च के लिए या रूरल डेवलपमेंट के लिए कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं, उनको रिडक्शन कहां से मिलेगा? साइंटिफिक रिसर्च के लिए अगर आप बिजनेसमैन हो और तब आप कंट्रीब्यूट करते हो तो सेक्शन 35 में आपको उसका रिडक्शन मिल जाता है। लेकिन अगर आप बिजनेसमैन नहीं हो, अगर आप बिजनेसमैन नहीं हो, सैलरीड हो, ठीक है, तो फिर आपको रिडक्शन कैसे मिलेगा? तो आपको रिडक्शन मिलेगा एटीजीजीए में, ठीक। तो any assessee not having income chargeable under the head profits and gains from business और profession, donation for scientific research and rural, uh, rural development, कितना मिलता है? एक्चुअल डोनेशन, लेकिन अगर 2000 से ऊपर है, no deduction, uh, shall be allowed for donation in excess of 2000 rupees if paid in cash, ठीक है। और ये भी आपको ओल्ड स्कीम में ही डिडक्शन इसका मिलता है। फिर हम बात करते हैं एटीजीजीबी के बारे में। पॉलिटिकल पार्टीज को कंट्रीब्यूट अगर करना है तो, लेकिन एटीजीजीबी सिर्फ कंपनीज के लिए है, <clears throat> ठीक है, और वो भी ऐसी कंपनीज जो कि न्यू स्कीम में नहीं है। ये कंपनीज का न्यू स्कीम वाले सेक्शंस हैं, एक सौ पंद्रह बी डबल ए, एक सौ पंद्रह बी ए बी, ये कंपनी के न्यू स्कीम वाले सेक्शंस हैं जो आप लोग CA फाइनल में पढ़ोगे, ठीक है, ये आप लोग CA फाइनल में पढ़ोगे, इंटर में ये नहीं है, ठीक। तो कोई भी ऐसी कंपनी जो ओल्ड स्कीम के लिए ऑप्ट कर रही है, वो अगर पॉलिटिकल पार्टीज को कंट्रीब्यूट करती है तो उसका रिडक्शन इसको एटीजीजीबी में मिलता है। जितना भी कंट्रीब्यूट करे वो चलेगा, कैश में कंट्रीब्यूशन नहीं होना चाहिए। एटीजीजीसी कंपनीज के अलावा आपके मेरे जैसे लोग अगर हमें पॉलिटिकल पार्टीज में कंट्रीब्यूशन करना है तो उसका रिडक्शन हम लोगों को मिलेगा एटीजीजीसी में, कितना भी कंट्रीब्यूट करें रिडक्शन हम लोगों को मिल जाएगा। ये थे deductions in respect of certain payments, ठीक है, ये था deduction in respect of certain payments. Chapter six एक में जितने भी डिडक्शंस हैं उनको चार कैटेगरीज में क्लासिफाई किया गया है। चार categories, deduction in respect of certain payments, deduction in respect of certain incomes, deduction in respect of other incomes और अदर डिडक्शंस, ठीक है। यहां हम लोगों ने कर लिया 80C से लेकर 80GGC, ठीक है। यहां हम तीन सेक्शंस करेंगे, 80JJAA, 80RRB और 80QQB, 80QQB। यहां हम दो सेक्शंस करते हैं, 80TTA और 80TTB, और यहां हम एक सेक्शन करते हैं 80U। यहां पर हम एक सेक्शन करते हैं 80U। Deductions in respect of certain payments हमारा कंप्लीट हो चुका है। Deductions in respect of certain incomes, यानी ये जो तीन सेक्शंस हैं 80JJAA, 80RRB और 80QQB, यहां पर डिडक्शन तभी आपको मिलेगा अगर आप अपना return of income due date पे या उससे पहले पहले फाइल करोगे, ठीक है। तो इसके लिए एकदम लॉ है 80AC, एक सेक्शन है 80AC, और 80AC कहता है कि इन तीन सेक्शंस का रिडक्शन आपको तभी मिलेगा, इन तीन सेक्शंस का रिडक्शन आपको तभी मिलेगा अगर आप अपना return of income due date या उससे पहले पहले फाइल करोगे। <clears throat> ठीक है, अगर आप अपना return of income due date या उससे पहले पहले फाइल करोगे, राइट। ये हो गया, ओके। तो as per section 80AC, furnishing return of income on or before due date is mandatory for claiming deduction in respect of certain income. These sections are there in our, the sections that are there in our syllabus. वैसे तो पूरी लिस्ट है 80IA से लेकर बहुत लंबी लिस्ट है, हमारे syllabus में तीन ही सेक्शंस हैं, 80JJAA, QQB और RRB। आओ 80JJAA के बारे में बात करते हैं। 80JJA का इंट्रोडक्शन किया गया था टू प्रमोट एम्प्लॉयमेंट, ठीक है। तो एम्प्लॉयमेंट के लिए यहां पर कंपनीज को बोला जाता है कि आप अगर ऑडिट में फॉल करते हो, ठीक है, आप अगर ऑडिट वाली रिक्वायरमेंट में फॉल करते हो, ऑडिट वाली रिक्वायरमेंट में कौन कंपनीज फॉल करती हैं, जिनका टर्नओवर या तो 1 करोड़ से ऊपर है या तो 10 करोड़ से ऊपर है। 10 करोड़ के लिए स्पेसिफाइड लिमिट्स थी <coughs> कि आपकी टोटल, आपकी जो रिसीट्स हैं, टोटल रिसीट्स का 5% से कम कैश में होना चाहिए, टोटल पेमेंट्स का 5% से कम कैश में होना चाहिए, तो ऑडिट की लिमिट बढ़ाकर 10 करोड़ कर दी गई थी। एनीवे, अगर आप ऑडिट वाले कंपनी हो, अगर आप ऑडिट वाले कंपनी हो, not necessarily company, audit वाले इंडिविजुअल भी अगर आप हो और आपकी ग्रॉस टोटल इनकम में बिजनेस आ रहे हैं, मतलब आप बिजनेसमैन हो, आप बिजनेसमैन हो, तो एम्प्लॉइज को एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट का 30% का आपको रिडक्शन मिल जाएगा। अब एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट का मतलब क्या है, साल भर के अंदर आपने अगर कोई नए एम्प्लॉइज हायर किए, साल भर के अंदर अगर आपने कोई नए एम्प्लॉइज हायर किए तो वो आपके एडिशनल एम्प्लॉइज हो गए, उनको आप सैलरी पे कर रहे हो, उनको सैलरी जो आप पे कर रहे हो उसका पीएनएल में 2 सैलरीज करके तो डिडक्शन आप लोगे ही लोगे, उस पर कोई मनाही नहीं है, लेकिन जितनी भी सैलरी आप पे कर रहे हो उसका 30% का आपको ओवर एंड अबव हम डिडक्शन देंगे अंडर सेक्शन 80 डबल जे डबल ए, ठीक है। और ये 3 साल तक मिलेगा, ये डिडक्शन 3 साल तक मिलेगा। तो deduction is available for 3 assessment years including the year relevant to the previous year in which the new employees are hired. Eligibility की कंडीशंस क्या है? सिंपल है, नया एम्प्लॉय होना चाहिए। नया एम्प्लॉय कब हम लोग बोलेंगे? जब number of employees at the beginning of the year और number of employees at the end of the year में चेंज है, ठीक है। अगर आपने 10 एम्प्लॉइज को हायर किया और साथ ही साथ 10 एम्प्लॉइज को निकाल दिया तो आपको रिडक्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको नया एम्प्लॉय रखना पड़ेगा, पुराने एम्प्लॉइज के ऊपर आपको नया एम्प्लॉय रखना पड़ेगा, तभी आपको 80 डबल जे डबल ए का रिडक्शन मिलेगा। तो the business should not be created by splitting up an existing business or through reconstruction of an existing business. The taxpayer should not acquire the business through a transfer from another person or a result of business organization. An accountant's report with specific details must be submitted before September 30 of the assessment year. ठीक है, ये आपका कंडीशंस हो गई। अब एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट मतलब एडिशनल एम्प्लॉइज को जो भी आप पैसा दे रहे हो वो। Specified, specific electronic means include account, pay cheque, bank draft वगैरह वगैरह। कैश में नहीं देना चाहिए, अदर देन कैश आपको पेमेंट करना चाहिए। एडिशनल एम्प्लॉय का मतलब क्या है? एडिशनल एम्प्लॉय का मतलब है someone hired during the previous year increasing the total number of employees, ठीक है। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं। अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी 25,000 रुपए महीने से ज्यादा है तो आपको 80 डबल जे डबल ए का डिडक्शन नहीं मिलेगा।
अगर किसी एम्प्लॉय, कोई एम्प्लॉय ऐसा है जिसके पेंशन फंड के कॉन्ट्रीब्यूशंस पूरी की पूरी सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है, तो eighty double J double A का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। अगर कोई ऐसा एम्प्लॉय है जो कि आरपीएफ में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, eighty double J double A का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अगर कोई एम्प्लॉय ऐसा है जो 240 डेज से कम के लिए आपने हायर किया हुआ है, तो eighty double J double A का बेनिफिट नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, अगर ये फुटवेयर या मैन्युफैक्चरिंग ऑफ अपैरल या फुटवेयर या लेदर प्रोडक्ट्स के लिए तो 240 दिन की जगह 150 है, मतलब 150 के ऊपर, 240 से कम हुआ, 240 से कम दिन के लिए एम्प्लॉयड है लेकिन 150 के ऊपर है, तो फिर आपको रिडक्शन मिल जाएगा। मान लो कोई एम्प्लॉय आपका फरवरी या मार्च में एम्प्लॉय हुआ, मान लो आपने कोई एम्प्लॉय जनवरी फरवरी मार्च में एम्प्लॉय किया, तो साल खत्म होने तक 240 दिन पूरे ही नहीं हुए, 240 दिन पूरे होने से पहले ही साल खत्म हो गया, तो आपको अगले साल से 3 साल तक उसका रिडक्शन मिल जाएगा। ठीक है, मतलब अगर मान लीजिए आपने 23-24 में, let's say आपने फरवरी 2024 में नया एम्प्लॉय हायर किया, तो 31 मार्च 2024 तक 240 दिन तो पूरे हुए नहीं, तो मान लिया जाएगा कि ये एम्प्लॉय चौब-, ये एम्प्लॉय 24-25 में हायर किया गया और 24-25, 25-26 और 26-27 में इसका डिडक्शन मिल जाएगा अगर ये एम्प्लॉय आपके पास रहा पूरे साल के लिए तो। <coughs> ठीक है, same is the case with 150 days as well. Emoluments, payments to an employee excluding contributions to pension वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है, इसका रिडक्शन आपको मिलेगा ओल्ड में भी और न्यू स्कीम में भी, ओल्ड स्कीम न्यू स्कीम दोनों में आपको इसका रिडक्शन मिल जाएगा। फिर बात करते हैं रॉयल्टी इनकम, जो ऑथर्स को रॉयल्टी इनकम मिलती है उसका रिडक्शन एटी क्यू क्यू बी में मिलता है। ठीक है, एलिजिबल एसएससी हो गया resident individual being an author, eligible income क्या हो गई, royalty income etcetera of authors of certain books other than text books. तो consideration for assignment of grant और any of his interest in the copyright of any book being a work of literary artistic scientific nature वगैरह वगैरह। देखो मुद्दे की बात, 3 लाख रुपए तक का डिडक्शन मिलता है, लेकिन वो अगर आपको ओवरसीज से रॉयल्टी मिल रही है तो फिर आपको उस पैसे को इंडिया में लाना पड़ेगा। Due date of return filing से पहले पहले आपको उस पैसे को इंडिया में लाना पड़ेगा, तभी आपको उसका रिडक्शन मिलेगा। जो सेल ऑफ बुक्स पर रॉयल्टी है वो रॉयल्टी की वैल्यू 15% से ज्यादा नहीं हो सकती। ठीक है, सेल ऑफ बुक्स की जो वैल्यू है वो सेल ऑफ बुक्स पर जो रॉयल्टी मिलेगी वो सेल वैल्यू के, सेल वैल्यू के 15% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब अगर आपको कोई कंपनी 18% की रॉयल्टी दे रही है तो आप 15% के हिसाब से ही कैलकुलेट करोगे और तभी आपको उसका रिडक्शन मिलेगा अप टू 3 लाख रुपीस। ठीक है, बस ये आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा, ये आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। फिर एट्टी आरआरबी, एट्टी आरआरबी होता है जब आपको, अ, पेटेंट्स के लिए रॉयल्टी मिलती है, जब आपको पेटेंट्स के लिए रॉयल्टी मिलती है। ठीक है, तो royalty on patents, any income by way of royalty on patents registered on और after 1 April 2003, whole of such income और 3 lakh rupees whichever is less. Simple, ये भी आपको ओल्ड स्कीम में मिल जाता है। <clears throat> ठीक, उसके बाद आप इधर आओ, 80TTA, अच्छा ये तीन सेक्शंस आपके हो गए, deductions in respect of certain incomes, ये तीन हो गए आपके। अब हम तीसरी कैटेगरी में आ रहे हैं, deduction in respect of other incomes. Other incomes में दो सेक्शंस, 80TTA और 80TTB। 80TTA non senior citizens के लिए टेन थाउजेंड रुपीज तक का डिडक्शन मिलता है, जितना भी आप सेविंग्स बैंक अकाउंट से इंटरेस्ट अर्न करते हो उस पर। 80TTB senior citizens के लिए है, savings bank account, fixed deposits, कहीं से भी आपको इंटरेस्ट मिले पचास हजार रुपए तक का डिडक्शन का, पचास हजार रुपए तक का आपको डिडक्शन मिल जाता है। 80TTA और 80TTB का डिडक्शन आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलता है, ठीक है। 80TTA और 80TTB दोनों का डिडक्शन आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। 80U क्या है? डिसेबल्ड लोग, फ्लैट सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का डिडक्शन मिलता है। अगर डिसेबिलिटी सिवियर है तो one lakh twenty five thousand rupees का डिडक्शन मिलेगा, ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। और मेडिकल सर्टिफिकेट आपको एक चाहिए होगा ये दिखाने के लिए कि हाँ आप एक्चुअली वो डिसेबिलिटी सफर कर रहे हो। चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस कंप्लीट हो गए, टेन डबल ए के डिडक्शंस पर हम लोग आ जाते हैं, ठीक है। तो टेन डबल ए के डिडक्शंस किसको मिलते हैं? किसी भी एसएससी को जो एसईजेड में अपनी एक अंडरटेकिंग निकालता है, उसमें कुछ मैन्युफैक्चर करता है चीजें या प्रोड्यूस करता है और उसको एक्सपोर्ट करता है, और एक्सपोर्ट करने से उसको प्रॉफिट मिलता है, ठीक है, एक्सपोर्ट करने से प्रॉफिट मिलता है। तो ये जितना भी पैसा मिला उसको छह महीने के अंदर अंदर उसको इंडिया में लाना होगा, कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज में उसको लाना होगा, और फोर्टी फोर ए बी में वो ऑडिट वगैरह होगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट से उसको रिपोर्ट चाहिए होगी, रिटर्न ऑफ इनकम उसको टाइमली फाइल करना होगा, ठीक है। ये यूनिट सेटअप होनी चाहिए बिटवीन फर्स्ट अप्रैल 2005 टू फर्स्ट अप्रैल 2021, ठीक है। फर्स्ट अप्रैल 2005 से लेकर फर्स्ट अप्रैल 2021, पहले ये फर्स्ट अप्रैल, पहले ये एक, इकतीस मार्च 2020 तक की ही थी, पंद्रह साल की स्कीम थी ये, ठीक है। पहले पंद्रह साल की स्कीम थी, फिर वो कोविड वगैरह आया था, ठीक है, तो फिर इसके लिए एक साल बढ़ा दिया गया था। तो फर्स्ट अप्रैल 2005 से फर्स्ट अप्रैल 2021 के पहले अगर आपने वो की, अगर आपने अपनी कोई एसईजेड में कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेट की, तो आपको एक्सपोर्ट प्रॉफिट्स का रिडक्शन मिलेगा। डिडक्शन कितना मिलेगा? पहले पांच साल hundred percent of the export profits, अगले पांच साल fifty percent of the export profits, और अगले पांच साल fifty percent of the export profit subject to transfer of SE, subject to transfer to SEZ reinvestment reserve account, ठीक है। इसका रिडक्शन आपको ओल्ड स्कीम में ही मिलेगा। एक्सपोर्ट प्रॉफिट कैसे आता है? पूरी एसईजेड की यूनिट का प्रॉफिट ले लो into export turnover upon total turnover, proportionate आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद लास्ट में हमारे पास आते हैं एग्जेम्पशंस अंडर सेक्शन 10, ठीक है। तो ये एग्जेम्पशंस अंडर सेक्शन 10, इनको आप लोग पढ़ सकते हो, उसमें कुछ मेरे बताने का एज सच नहीं है, ठीक है। पहले नवंबर 23 तक बहुत सारे सेक्शंस होते थे, अब सिर्फ 6 सेक्शंस आपके पास रह गए, ठीक है। आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में दिए हुए हैं, बट मेरे हिसाब से ज्यादा अप्रोप्रिएट पोजीशन इसकी डिडक्शंस के बाद ही थी, ठीक है। तो एग्जेम्पशंस अंडर सेक्शन 10, इसको आप लोग अपने आप से पढ़ सकते हो। 10.4.2, अगर आपके एनआरई अकाउंट में कोई भी इंटरेस्ट आता है, अगर आपके एनआरई अकाउंट, आपका नॉन रेजिडेंट एक्सटर्नल अकाउंट है, उसमें कुछ पैसा पड़ा हुआ है, वहां पर कोई भी आपका इंटरेस्ट आता है, उस इंटरेस्ट को एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा, आपकी इनकम में इंक्लूड नहीं किया जाएगा।
Ten ten BC, compensation received or receivable from the central government, state government, local authority by an individual or legal heir on account of any disaster. Disaster हो गया तो इसका रिडक्शन आपको मिल जाएगा। Ten sixteen, this is very important, scholarship पर अगर आपको पैसा मिलता है कहीं से भी, किसी भी टाइप की अगर आपको स्कॉलरशिप मिलती है, कंप्लीटली एग्जेम्प्ट हो जाता है। टेन सेवनटीन, अगर डेली अलाउंस मिलता है, कॉन्स्टिट्यूएंसी अलाउंस मिलता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को, वो कंप्लीटली एग्जेम्प्ट हो जाता है। टेन सेवनटीन ए, टेन सेवनटीन ए ये क्या है? Payment whether in cash or in kind in pursuance of an award institu-, uh, instituted in public interest by the government or awarded by the government for, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट वगैरह है नहीं। और उसके बाद ये टेन टेन ए, इसको भी आप लोग अपने आप से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो एल आई सी ऑफ इंडिया से अगर कम्यूटेड पेंशन आपको मिलती है तो वो भी आपकी इनकम में इंक्लूड नहीं होता। कम-, कम्यूटेड पेंशन, इसके बारे में हम लोगों ने सैलरीज हेड में बात की ही हुई है, ठीक है। तो कम्यूटेड पेंशन का रिडक्शन आपको टेन टेन ए में मिल जाता है, राइट। तो ये वाली चीज मतलब सैलरीज हेड में इंपॉर्टेंट है, अलग से कुछ एग्जेम्पशन टाइप की चीज यहां पर नहीं आएगी। वो आपको मालूम ही है कि कम्यूटेड पेंशन जो है वो एग्जेम्प्ट हो जाती है, ठीक है। गवर्नमेंट वालों के लिए कंप्लीटली एग्जेम्प्ट हो जाती है, नॉन गवर्नमेंट वालों के लिए कुछ होता है वो, ठीक है, जो अलग-अलग कंडीशंस है। दैट्स इट। इसी के साथ हमारा डिडक्शंस वाला चैप्टर यहां पर कंप्लीट हो गया। वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना आपको सेशन कैसा लगा। थैंक यू, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।